वेल गुड इविनिंग तो आल अफ यू कैसे दोस्तों आप सभी लोग आयोप आप बहुत अच्छे होगे येस और नौ तो चलिए कल मैंने एक छोटा सा वीडियो जो है टैन वीट्स का आपको बताया कि यह आपका एक्जाम के पहले का प्लान कैसे होना चाहिए तो आपने वो प्लान फोलो किया होगा और आज जो जो चाप्टर्स मैंने आपको कहते हैं जैसे प्लेस आप सप्ला आई टी सी और अधर चाप्टर्स जो मैंने आपको कहते हैं आपने वो चाप्टर्स कंप्लीट कर लिए होगे वार्निंग स्लोट में किये की नहीं किये येस और नौ बताईए फटाफट आपने वो चाप्टरस कंप्लीट किये है जो आज का आपको शुडूल दिया था वार्निंग स्लोट का मैंने येस सार वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड येस आगर कोई ये वीडियो फर्स टाइम देख रहा है तो मैं ये बता दू कि यहाँ पे येस आज वो मेरे से कनेक्ट होगा तो कल मैंने वीडियो डाला हुआ है जिसमें आपका तीन दीन का अच्छे से प्लान बता है कि आपको जीएस टिक कैसे पढ़ना है ठीक है तो अब आज की बार है कि हम सुपर थर्टी क्वेशन जो है जो सारे चप्टर्स के इंपोर्टन क्वेशन से उसकी सारी इंपोर्टन एजस्में पर मैंने मास्टर क्वेशन बनाए और यह सुपर थर्टी मास्टर क्वेशन आज हमारा डिसकेशन होगा तो दोस्तों हो सकता है कि यह जो सुपर थर्टी आपका क्वेशन डिसकेशन है यह आपने आलरी देख लिया हो क्योंकि यह मैंने जो है यह यह पर 20 देज पहले डाल आज यह यही वीडियो जो है अब एक सिटिंग में one streaming में आपको complete करना है yess or no तो जो दोस्तो जो अगर master questions कर लो तो आप हर chapter के important adjustments जो है वो सारे important adjustments go through हो जाएगी आप और ये जो आने वाले 7 hours में हम पूरे chapters revise करेंगे साथ साथ में सारे important adjustments जो aspects है उसको भी touch करेंगे और पूरी तरह से यहाँ पे syllabus cover करने कोशिश करेंगे और अगर आप मेरे साथ यहाँ करते हो तो आपको super confidence आ जाएगा मैं आपको यह कहना चाहूगा कि yes यहाँ पे इस super 30 questions में मैंने सारी amendments भी cover कर ली है तो amendments भी आपकी हो जाएगी तभी भी even though हमारे super 30 questions में आपकी amendments कर हो रही है पर amendments की separate sheets मैंने आपको दी है वो आपने अच्छे से पढ़ लेना है description में मैंने all-in-one link दिया हुआ है जिसमें आपको सारी notes मिल जाएगी super 30 questions की amendments की summary amendments की MCQ की वगरे यह सारी notes आपको मिल जाएगी और यह जो है एक ही जगा आपको जो required notes है वो आपने डाउनलोड कर लेना है और अच्छे से कर लेना है yes or no तो अब देखो यहाँ पे बेटा plan मैंने कल के वीडियो में दे दिया है कि आपको किस तरह से plan करना है GST का उसकी link perfect plan अभी यह इस वीडियो के description में मैंने दी है तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जो super 30 questions already मैंने आपको यहाँ पे 20 days before provide किये थे वोई super 30 questions का discussion अब आगे continue रहेगा जो आपको 7 hours within one sitting complete करना है हो सकता है कुछ बच्चों ने वो वीडियो जो है already देख लिया है अगर देख भी लिया होगा तभी अब जो है फटा-फट आपको यहाँ पे उसको revise कर ले रहे है तो इसके आगे हम जो है उस जो recorded वीडियो है उसका discussion स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे यह super 30 master questions जो है इसमें सारे chapters को cover करने की कोशिश करेंगे Yes or No? Are you ready? चलिए हाँ फिर से बता दू कि अगर आपका plan GST का कैसा होना चाहिए आपको इसके वारे में जानकारी चाहिए तो मैंने description में जो कल मैंने वीडियो दिया था वो वीडियो की link दी है आपने यहाँ पे देख लेना है चलिए तो स्टार्ट करते हमारे recorded session super 30 है और आपको अब मेरे साथ फटा फट रिवाइस कर लेना है Yes बेटा recorded session है super 30 है क्योंकि मैंने पहले से बहुत अच्छे से record किये हुए और आपने शायद देख लिया होगा तो अच्छे से record किये हुए उसको हम continue करेंगे चल डन तो सबसे पहले हम यहाँ पे chapter cover करेंगे अच्छे सप्ला अटा है GST लेटा यह चप्टर तो आपको नीम में भी याद आयेगा 7172 उसके बाद मैं with consideration without consideration 718 718 B यह चप्टर तो जान मुझ कि पहले ले रहा हो क्योंकि एक बार हमारी link लग जाए फिर मैं इसके बाद invoice return पहले बहु ले लूगा क्योंकि जहां तुम छोड़ देते हो वहां से institute स्टार्ट करती है इसलिए कभी भी पढ़ाई करते हो और ऐसा लगा कि यारी छोड़ देते है फिर सबर्जन में हीच important है ठीक है तो हम वह topics को पहले cover कर लेंगे ITC हुआ main main topics को हम पहले cover कर लेंगे and then फिर बागे की topics हम आपके complete करेंगे ठीक है supply just यह chapter आपके लिए easy chapter है तो थो हम link भी लगा लेते है आप GST के connection में आ जाओगे and then okay we will continue the other topics चलिए So दोस्तों यहाँ पर question number one यह master question बनाया है सबसे पहले आपको एक है दू इतने बड़ questions exam में नहीं आई है master questions बनाने को object यह है कि इसमें एक ही questions में सारी important adjustments cover हो जाए कई कोई chapter में मैंने 2 questions लिया हो गया तो यह मां समझना कि इतना बड़ा question आएगा time पे मुझे इतनी सारी adjustments कैसे याद आएगी कैसे मैं लिख पाऊगा नहीं है यहाँ पे master questions में यही object है कि सारी adjustment हम touch कर ले सारी adjustment को समझ ले और एक अच्छा revision आपका हो जाए और यह questions real आपको बहुत help करेंगे day before examination क्योंकि questionnaire पढ़ना होता नहीं है आपको frankly speaking ठीक है तो मैं आपको पुरा guide करके जाओगा कि आपको यह question के साथ क्या लिख कर देखना है कौन से questions लिख कर देखना है बस उतना कर लो मैं आपको assurance देता हो कि आप अच्छा score कर पाऊगे GST में और इस बार taxation में तो चलिए यहाँ हमने question number one लिया है और इस question में most of the aspects को कवर करने की कोशिश करनी है पर्ला question Mr. Vijay, registered air conditioner dealer in Janakpuri need four air conditions for his newly constructed house in Sabdarj and Cleo therefore he transfer four air conditioner on which ITC already been availed by him from his stock for the same purpose first examine whether same activity amount to supply under section 7 यह practice बहुत जरूरी है क्योंकि आपको बताता हूँ जब आप exam में जाते हो तो exam में ऐसे पी chapter wise तो questions आते नहीं है या concept wise तो questions आते नहीं है और उसमें तो इतना बड़ा challenge होता है कि आप income tax भी पढ़के जा रहे हो और GST question देखने के बाद यहीं समझ में नहीं आता है कि income tax के इसाब से लिखू आ GST के इसाब से लिखू ठीक है तो यह practice आपको बहुत help करेगी क्योंकि मैंने पहला यह adjustment ले लिया यहाँ पे without consideration without consideration वाला questions को कैसे read करना questions को कैसे पढ़ना मैं आपको समझाने की कुशिश करता हूँ सबसे पहले तो four air conditioning units है on which ITC already taken और वह अपने घर पे लिखे जा रहा है यहाँ पे अगर हम बात करे पहले इसकी तो आपको section 7-1-C schedule 1 para 1 schedule 1 para 1 क्या कहता है sir exam में यह para 1 schedule 1 section 7-1-C क्या यह सब लिखना चाहिए याद आया तो लिखो ने तो बिंदा सैंसर लिखो नहीं याद आया okay मैं आपको कह रहा हूँ कि जितनी positivity हर moment पे आप collect कर सकते हो इस last one month में उतनी collect करो negativity में बिलकुल मंचाना और यह याद नहीं आया मेरे marks कट जाएगे activities if they are carried out without consideration then also treated as supplier one of the activity is permanent transfer of business asset on which ITC has been taken समझ मैं तो नहीं याद आया रहा है पर तुम्हें इतना बढ़िया लिखाना कि पढ़ने वाले को मज़ा है is it clear तो अब यहाँ पे आपने ITC लिए हो रहा है और आपके stock का part है permanent transfer of business asset है business asset में आपकी capital assets as well as current asset जिसमें stock भी कवर होता है ठेक है तो यहाँ पे क्या यह supply बोला जाएगा यह supply बोला जाएगा क्योंकि इसके उपर क्या लिया गया है ITC दुसरा further जनकपुरी resident Ajay approached Mr. Vijay he sold an air conditioner to Mr. Vijay for Rs. 5000 Ajay has bought the same air conditioning six months before एक मनेट हाँ एक जनकपुरी resident था Ajay और उसने Vijay को यहाँ पे 5,000 रुपे में air conditioning sale किया गया for his residence ठीक है तो अब दिखो यहाँ पे second Ajay में यहाँ पे Vijay को sale किया और कितने रुपेज में sale किया 5000 5000 में sale किया तो यह supply for consideration क्या इसके पर भी GST आएगा yes अगर आप अगर आपको पढ़ना है इसके बाद अगर आपको पढ़ना है तो मेरे questionnaires के स्रीफ RTP के questions या examination questions पढ़ो that's all उसके अलाव और कुछ भी पढ़ने के जरुआत नहीं वह भी अगर आपको पढ़ना होगा तो अगर यह super 30 questions आपको सच में आपको confidence इतना boost कर देगा कि आप अच्छा score करने का plan इसमें कर सकते हो ठीक है उसके बाद में next अगर हम किसी बात करे Mr. Vijay is planning to transfer some goods to his branch registered in West Bengal उसके branch को कुछ goods वो transfer करना अचाता है registered in West Bengal without any consideration so that goods can be sold from branch he believes that transaction that will be undertaken by him would not qualify as a supply and no consideration is involved Mr. Vijay कहां कहां है Delhi कहां बुसरा वो branch को transfer करने वाला है और वो कहां किया है without consideration that sell goods can be sold from the branch he believes that transaction that will be undertaken by him would not qualify as a supply अब चलो एक बहुत important adjustment supply में है और वो है stock transfer stock transfer पे GST लगाया गया है stock transfer के लिए आपको reference क्या चाहिए आपको reference answer मेंने सबके लिए हमसे भी हाँ discuss करें maximum questions cover करने की कोशिश करेंगे और सारे important aspects को हम touch करेंगे ठीक है presentation कैसे करना चाहिए क्या करना चाहिए मैंने सब answers आपको दिये हुए अगर आप stock transfer में आपकी दो points cover होने चाहिए कौंसे दो points cover होने चाहिए पहला cover होना चाहिए डीडीप डीडीप मतलब 20% अगर ये stage पर सोचे होगे कि directly लिख दो ये stop transfer liable to GST it would be treated as supply दो तिन लाइन नहीं marks नहीं आएगे even the answer सही है पर पूरे marks नहीं आएगे आप थोड़ा उसको properly explain करो 2 points में explain करो रहसे मैंने आपकी practice अब DDP में जो West Bengal में branch है वो registered है या नहीं है हमें नहीं बता लेकिन आपको मैंने DDP में दो concept पढ़ात है एक registered branch से आपने दुसरे registered branch को supply किया तो for each branch would be treated as DDP और 25,4 था और 25,5 था और 25,5 था कि अगर आप registered हो और another state में another state में आपका unregistered भी होगा तो भी वो DDP माना जाएगा तो अब West Bengal की branch registered है या नहीं हमको नहीं दिया पर it's a DDP तो sir exam में answer कह लिखे exam में answer आप दूना point लिख लो पहला वाला दूनो registered है और दूसरा वाला एक registered हो गे unregister है in another state then it would be treated as DDP तो यह case में क्योंकि अगर यह only this case study आई तो 2-3 mark का आपको ठेक है तो अब यह case में आपने लिखे पहले DDP लिख दिया फिर DDP नहीं के बस second आपको क्या लिखना है यह supply है या नहीं तो अब इसके लिए reference आता है para 2 of schedule 1 I repeat the word क्या para 2 of schedule 1 okay तो यह para 2 of the schedule 1 कहता है कि if you supply any goods or services to related person or deemed distinct person in the course of business without consideration उसके अंदर underline ठीक है थे without consideration then it would be treated as supplier तो एकसे किस में क्या यह supply माना जाएगा conclusion conclusion यह आएगा कि it would be treated as supplier चलिये अभी 1st हो गया 2nd हो गया 3rd हो गया 4th प्या आता है On the occasion of Diwali Mr. Vijay distribute gift hamper to his employee मारा टी तो फैन लागे लासा पैनल संत्र है Mr. Vijay has appointed Sorry On the occasion of Diwali Mr. Vijay distributed gift hamper to his employee worth rupees क्या 3 lakhs employee word है मतलब single employee Yes or no 3 lakhs Does it qualify as a supplier Would your answer different if gift of 42,000 has been given to an employee यह भी एक बहुत अच्छी adjustment है supply chapter में जिसके पर continuous question पुछती है देखो अगर आप free supply करते हो अभी तर जितने भी questions पूछे उसमें से 2-3 बार यह adjustment पूछी है friend को free दे दिया शादी में gift दिया ठीक है या अगर आप past examination question देते हो तो बहुत सी बात लिया उन्होंने शादी में gift दिया friend को gift दिया and ITC is not taken I repeat दोड क्या ITC is not taken तो देखो free supply पे एक point fix करना उसके पर GST नहीं आता है free supply पे GST नहीं आता है unless you are taken ITC अगर ITC लिए आओगा तो schedule 1 में वह supply माना जाए और government object क्लियर है कि ITC लिया है मतलब तुम business के लिए use करने वाले थै और तुमने ITC लेके gift दिया मतलब business के लिए तो use के लिए इसले उसको supply बुला गया अब यह case में employee वाला clause है employee वाले clause में schedule 1 का para 1 apply नहीं होता है employee वाले clause में more specific clause schedule 2 apply sorry para 2 apply होता है because employer और employee related person माने जाते हैं अरे यह समझा है जब भी conflict हो para 1, para 2, para 3 में तो more specific para will prevail over general para तो ऐसे case में अगर give दिया हो तो आप para 1 नहीं लगाँगे इसके case में कौन से लगाँगे para 2 लगाँगे para 2 is more specific because employee is treated as related person हाँ अब para 2 में एक proviso है यह important adjustment है इसको आपने बिल्कुश टच करना चाहिए एक proviso है और वो proviso यह कहती है कि अगर आपने employee को give दिया I repeat give दिया up to rupees 50,000 up to rupees 50,000 in a financial year तो 50,000 पे तक supply नहीं माना जाएगा और GST नहीं आएग ठीक है तो आपको legal provision में आपको यह proviso लिखनी पढ़ेगे पहला point लिखना पढ़ेगा अच्छा लगेगा Okay, employer and employee are kya related person दूसरा point आप लिखो कि as per proviso याद आया तो नहीं तो आप ऐसे लिख सकते हो कि if employer gives gift to the employee up to rupees 50,000 in a financial year then that would not be treated as supplier conclusion in given case a gift of rupees 3 lakhs is given by employer to employee which exceeds 50,000 hence it would be treated as supplier अब इसमें ख्यार रखना कि आप जब भी लिखो तब एक word बारगा ना चाहिए without consideration उसके उपर marks रहेगे ठीक है without consideration उसके उपर marks रहेगे तो ऐसे case में यहाँ पर 3 lakhs मित आएगा पर अगर यह gift की value 42,000 हो तो नहीं आएगा ठीक है क्राइट्रिया for treating that element supply are not ठीक है वो basic deduction नहीं है मतलब मेरा कहना क्या है कि अगर आपकी value 3 lakhs है तो total 3 lakhs पे GST आएगा 3 lakhs minus 50,000 नहीं होगे I hope you understood यह एक important point हमने touch के लिया point number 4 में उसके बाद में 5th number Mr. Vijay has appointed Mr. Jay to procure goods based on specification given by him Vijay ने Jay को appoint किया to procure the goods उसके बियाब पे procure करे goods को ठीक है बियाब पे procure करे बियाब पे procure करे उस तो click होना चीह है buyer agent वाला हाँ और यह selling agent है buying agent अब यह procure कर रहा है तो यह selling agent है या buying agent है buying agent है यह buying agent है as the same kind of goods are not available in the area of Mr. Vijay Mr. Jay buys the specified goods on his behalf from Mrs. XYZ Ltd for this activity invoice is issued in the name of principle in the name of principle यह बहुत important criteria invoice is के नाम का है principle के नाम का है टीक है whether it would be treated as supplier under GST would your answer differ if invoice is issued in the name of an agent Mr. Jay अब यहाँ पर इक परठी करके concept था परठी option प्रिंसिपर टू एजन की बीच में सप्लाय होगा, जो स्टॉक ट्रांसफर होगा, उस पर GST आएगा परा 3 के इसाब से, लेकिन इस पर CBIC क्लारिफिकेशन है, तो आपने लिखना कैसे छही है, सबसे पहले लिगल प्रोविजन परा 3, बूसरा आपने, एस पर CBIC क्लारिफिक तो हमारे गेवन केस में, क्या इन्वर्स एजन के नाम का है या प्रिंसिपल के नाम का है, प्रिंसिपल के नाम का है, एन्स अप्लाय बिट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्विट्वि पूछा कि अगर यह इंवर्स एजेंट का होता है तो एजेंट का होता है तो इसमें एक aspect फिल से अच्छे से पढ़की जाना लिख लो साइड में आपको गर पे और साथ साथ में कौन से जीजे करनी है और questionnaire की कौन से जीजे करनी है questionnaire में मैंने एक question लिया ऐधर value of supply में लिया होगा या supply में लिया होगा Dell Credery Agent का किसका? Dell Credery Agent का कुछ पढ़ा याद आ रहा है? Okay, DCA, Dell Credery Agent का तो वो question आपको अच्छे से पढ़के जाना है उस question में valuation का principle यूज किया है मैं वो Dell Credery Agent वाला मुझे याद दिला ना जब मैं value of supply chapter पढ़ा होगा तो उसके साथ मैं connect कर दोगा specially the adjustment of interest, charge by Dell Credery Agent ठीक है तो उस पर हम बात करेंगे और वो Dell Credery Agent वाला अभी तक उन्होंने एक बार RTP में पूछा, एक बार exam में पूछा, फिर से वो problem पढ़के जाना Dell Credery Agent वाला वापा सरपेट हो सकता है ठीक है चली, next यहाँ पे 6th नमबर, Mr. Vijay received an interior decoration service for his residence from Mr. Rich's of Sydney एक मिनट, कौन से service लिया? interior decorator service for his residence, खुद के residence के लिया from Mr. Rich's of Sydney, Australia The amount paid for the service is 5000 in Australian dollars, पहले मैं import service के बारे में एक बार adjustment अच्छे समिल लो, तहला point, में ता सभी बिलोगे, पहला point रोजा माला एको, हाँ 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 है, तहला याँ है, first point याँ पहले यह बता दू आपको Import service for consideration, I repeat, import service for consideration, तो वो supply बुला जाएगा, is it clear? Second point, whether or not in the course of business, आने जो बार से service import कर रहा है, वो business के लिए हो या ना Personal purpose के लिए भी होगा, तो भी it would be treated as supply, if for consideration, ठीक है, third very very important point, pre-import service पे GST नहीं आता है, I repeat, I repeat क्या, pre-import service पे GST नहीं आता है, यह import service without consideration, ठीक है, आप internet service पे, Okay, जहां तक है, cloud service यूज़ कर रहे हो, प्री है, YouTube प्री है, आपके लिए तो प्री है, आपके लिए तो प्री है, yes or no, Okay, social media, Instagram, totally प्री है, ठीक है, तो free import service पे GST नहीं आता है, यह बिल्कुल fix करो, और मैं साथ बहो, unless, I repeat क्या, unless, related party, या own establishment in the course of business, in the course of business, अगर import service में consideration होग ही आएगा, फिर वो business के लिए हो, या ना, उसके लिए एक exemption है, पर वो inter-level पर applicable नहीं हो, final level पर applicable है, कि अगर कोई individual import करता है, otherwise than for business, तो exemption है, but it is treated as supply, so what is the difference between supply and exemption, supply मतलब उसके ओपर levy है, but government has given क्या, temporary exemption, ठीक है, तो पहले case में, अगर मैंने consideration दिया है, Australian dollar में दिया है, that interior decoration service, क्योंने मैंने residence के लिया हो, the consideration is given, whether it is a supply, yes or no, whether or not in the course of business, वो supply माना जाहेगा, ठीक है, import service का, दूसरा point यहां पर वोने क्या पूछे है, what would be your answer, if Mr. Vijay received interior recreation service for his residence, from his brother, Mr. Barron, residing in Sydney, Australia, only dependent on him, further Mr. Vijay did not pay any consideration, एक मिन, now related में एक definition तो आपने learn कर लेना, मैं जो भी के रहे हैं सारे important point लिख लेना, क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है, क्या questionnaire से पढ़ना है, इस सारे important aspects आपने पढ़ते हैं, ठीक है, तो एक आपने family की definition learn करके जाना, related में, क्योंसे definition, family, family में, family related person मानी जाएगी, और without consideration, transaction between family, okay, GST आएगा, in the course of business, in the course of business, done, अब family की definition में क्या लिखा हुआ है, कि spouse and children, वो dependent हो या ना, वो related मानी जाएगी, I hope you understood, okay, लेकिन जहां तक देखा जाए, brother, sister, parents, यह related तभी माने जाएगे, जब वो only dependent, is it clear, तो क्या यहाँ पर जो brother हो क्या वो only dependent है, दिया हो उनने, okay, क्या दिया है कि only dependent on him, तो only dependent on him, तो यहाँ पर वो related माना जाएगा, और related को without consideration, तो अगर आमने तरह 4th option 1 के हिसाब से service import की, और किसे import की, रिलेटर से import की, in the course of business हो गाएगा, I repeat, in the course of business हो गाएगा, तो यहाँ GST आएगा, अब दिको यहाँ छोटी सी critical adjustment, मैंने सच में पूरी कोशिश की है, मैं पिसले 10 दिल से इसके उपर work कर रहा हूँ, यहाँ पे, यह session, यहाँ पे, मैंने DTSC fix की थी कि मेरा complete होने के बाद यह पहला session आपके साथ, okay, super 30 का, तो यहाँ पे, मैं आपको के रहे, शोटी सी adjustment पर आप mistake कर दोगे, अब आपने कहा देखा कि brother dependent है, related है, import service है, आज JST आएगा, नहीं भाई सब, okay, यहाँ पे, in the course of business होना चीए, even though brother is dependent, related, without consideration, पर उनने in the course of business लिया है या residence के लिया है, residence के लिया है, residence के लिया है, वो supply नहीं बोला जाए, है, very important point, I hope you understood, okay, तो residence के लिया तो supply नहीं बोला जाएगा, okay, तो आपको यह लिखना पड़े गा है, even though brother is related, only dependent, okay, but the service is used not in the course of business, okay, तो ऐसे situation में वो supply नहीं बोला जाएगा, now next, will your answer change if our case Mr. Vijay has taken an interior decoration service with regard to his business premises and not for his residence, other business के लिए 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 तो फिर, then it will be treated as supplier, next question, now Mr. Vijay also showed a plot of land in Sabdarganj and Clow after leveling, laying down a drainage line, water lines and electricity lines, अब तोड़ा यह point को समझ रहाएगा, यह schedule 3 में, अगर आपको याद होगा, तो एक memory technique पेने class वे आपको पढ़ाई दी schedule 3 की, employer employee का जवरा होगा, कुछ याद आरा आपको, employer employee का जगरा होगा, दोनों court में गए, MP MLA की शिफार इस लिए, पता चला जगरा, line and building का था, जो lottery betting gambling में जेती गए थी, कुछ याद आरा, तो अगर आपको यह point से आदा रहे होगे तो, शायद कोई मेरे class का नहीं होगा तो मैं बता दो उनको, कि service provided by employee to employer, in the course of employment, or in relation to employment, दूसरा, court की कोई भी fees, I repeat, court की कोई भी fees, वो supply नहीं बुला जाएगा, as per schedule 3, तिसरा, MP MLA constitutional post supply नहीं बुला जाएगा, मैंने यह भी पढ़ाता है कि court का result आने के पहले चल बसे, मतलब funeral, burial, crematorium पे जो services है, services पे उस पर GST नहीं आएगा, क्या रखना, services पर GST नहीं आएगा, funeral पे, अगर कोई funeral पे goods यूज किया जा रहा है तो GST आ सकता है, okay, तो कपन का कपना उस पर GST आ सकता है, समझ में आ रहा है किया, benefit कि इसको भी आएगा, services, funeral, burial, crematorium, okay, तो वहाँ पे वो supply नहीं बुला जाएगा, उसके बाद में हाँ, एक important point है, sale of क्या land and building, sale of land and building, except, कोई बता सकता है, except, sale of construction of land and building, intended for sale, वह यादा है, before completion, after completion, उसको एक word है, intended for sale, before completion, कुछ यादा है, तो एक एक situation में, उन्होंने land sale की, एक CBIC clarification था, इसलिए मैंने यह point ले लिया, और मुझे लगता है, इसके ओपर question पूछा जा सकता है, CBIC clarification यह था, कि बहुत से बाद जो है, लोग agriculture land ले ले लेते हैं, NA करवाते हैं, NA करवाने का plotting करते हैं, plotting करते हैं तो उसको develop करते हैं, उसमें drainage line लाते हैं, electricity लाते हैं, labeling करते है land का, तो बीच में एक बहुत बहुत confusion था कि, अगर आपने land को develop करके plotting किया और बेचा, तो क्या वो, sale of land बुला जाएगा, या develop land करके GST आएगा, तो इस पर CBIC clarification आगया, और उन्हें यह कहा कि, इवन दो आपने land sale किया, जिसमें drainage line लाई, electricity लाई, सब कुछ लाई तो भी, वो ultimately contract sale of land लाई, और sale of land का होने के विजए से, उसके ओपर GST नहीं आएगा, तो यह एक important point था, next 8 number, Mr. Vijay also provide bus service, mail coupon, telephone at residence, use vehicle for official and personal use, uniform, shoes to his employee, explain the implication of GST under this, in this case if, यह बहुत अची attachment है, इसके ओपर exam में question आ सकता है, if these perquisites are provided as per the contract, enter between employer and employee, and second, the perquisites are provided willingly by employer, for better performance of employee without any agreement, सबसे पहले तो मैं इसका reference लेना चाहोगा, इसमें दो references आएगा, एक reference आएगा, schedule 1 का, आपको यागा, schedule 1 का gift दिया employer ने employee को, up to 50,000, employer ने employee को, give दिया, और वो gift कितना, up to rupees 50,000, up to rupees 50,000, ठीक है, और दूसरा था schedule 3 का, okay schedule 3 का reference, service by employee to क्या employer, employee to employer, उसमें ले यह employer, और यह employee है, और employee ने employer को जो service दिया, जिसके guess में क्या मिल रहा है, salary, wages, तो उसके ओपर yes 3 नहीं आएगा, yes 3 नहीं आएगा, a word है, जो भी कुछ मिला, in the course of employment, I repeat the word, in the course of employment, और क्या, in relation to employment, और in relation to employment में perquisites मिला, I repeat the word क्या, perquisites मिला, in relation to employment, in the course of employment, तो क्या उस पर GST आएगा, तो इस पर CBI से ने clarification दिया, और यह question CBI से clarification पर, CBI से clarification यह था कि, अगर जो perquisites मिले, और employer ने, I repeat क्या, employer ने employee को perquisites दिये, अगर इसका employment contact दो, and under contract that perquisites is given, then it would not be treated as supply, but if perquisites given as a gift, I repeat the word, as a gift, and not under the contract, then it is a gift, perquisites कौन किसको दे रहा है, employer employee को दे रहा है, अगर वो in the course of employment है तो क्या लग जाएगा schedule 3, schedule 3, para 1, और वो case में, schedule 3 and para 1, वो case में supplier नहीं बोला जाएगा, क्योंकि in the course of M, पर वो gift होगा, तो schedule 1 लग जाएगा, schedule 1, para 2 लग जाएगा, और schedule 1, para 2 के इसाब साब जाएगा gift की value, perquisites की value 50,000 से जाला होगी तो उसके पर GST आ जाएगा, question क्या पूछा गया, question क्या पूछा गया है, कि जो यह सारे perquisites दी है, क्या perquisites दिया, employee को bus service दिया, employee को mail coupon service दिया, employee को telephone address दिया, दुनिया बर की services हमने employee को दिया, as a क्या perquisites, we explain the implication of GST, अगर these perquisites are provided, as per the contract enter between क्या, employer and employee, और दुसरा perquisites are willingly provided, अगर as per contract होगा, तो it is not a supplier, लेकिन अगर willingly provide क्या होगा, तो gift है, value 50,000 के उपर होगा, तो उसके उपर GST आएगा, I hope you understood, समझ में आ रहा है आपको, अगर आप यह सारे points देखते हो, तो हम सारे important aspects को cover कर रहें इसमें, यहने, बहुसी बार क्या होता है जब आप पढ़ते हो, पढ़ते होगा कैसा लगता है कि आप आप समंदर पढ़ लिया, पूछा इतना सा, exam के question, कभी किस इन test series कोई दे रहा है, अभी यह pyramid try किया है गया, तो जब तुम exam देने जाते हो और test देने जाते हो तो ऐसा लगते हो पढ़ा समंदर, और पूछा इतना ही, तो यह अब last month का आपका पढ़ने का approach होना चाहिए, अगर आप यह approach से जा रहे हो पढ़ने के कि भई आपने book ले लिया, परस page, second page, third page, चालो हो गया, इतना time मिली, आपका approach होना चाहिए, पढ़ आप questionnaire लिया, book लिया, important adjustment, यह questionnaire के, अगर आपने first time questionnaire पढ़के उसके उपर highlight किया होगा कि यह important है, यह जितना जाबत से ज्यादा approach यूज़ करोगे उतना आपको help होगा, और within time आपका पूरा syllabus खतम होगा, नहीं तो पूरा syllabus खतम करना मुश्किल है, और मैंने यह super 30 questions में यह कोशिश की है, कि आपका maximum syllabus मैं इसमें cover करो, ठीक है, सारे important aspects को cover करो, चलिए, तो अब यह यह बाला point हमने cover किया, next, along with the above, Mr. Vijay also provides service of building online money gaming to his customers, अच्छा, एक amendment थी आपको याद है actionable claim, अब actionable claim के जगा वेड़ आगया है क्या, specified actionable, वह भी मैंने cover कर लिए, specified actionable, specified actionable claim की definition learn करके जाना है, लिख लो, specified actionable claim की definition learn करके जाना है, ठीक है, specified actionable claim में lottering, betting, gambling तो आए गई, उसमें कैसे नो भी cover कर लिया है, online money gaming भी cover कर लिया है, और horse racing भी cover कर लिया है, ठीक है, तो 6 items अब specified actionable claim में cover कर लिया है, अब schedule 3 क्या कहता है, पहले तो मैं आपको कह दू कि actionable claim यह जो है, यह goods है, I repeat actionable claim is goods, कोई ज़रहत ने goods की definition रट्टा मानने की, कोई ज़रहत ने, उसका इत्मा ही point important आपकी ज़रहत लिया, कि actionable claim is goods, not a service, तो actionable claim जो है, यह पे goods है, but, schedule 3 कहता है, कि actionable claim not treated as supply, other than specified actionable claim, मतलब? Even though it's a goods, but not treated as supply, other than specified actionable claim, मतलब? अब actionable claim को पहले क्या था? अगर कोई इसके पहले के बैश में हो गया, तो उसने क्या पढ़ा था? actionable claim not treated as supply, except lottery, waiting and gambling. अब lottery, waiting and gambling वह रागा दिया है, और वहाँ पे क्या लिखा है? Specialty by actionable claim, मतलब? 6 actionable claim को छोड़कर, 6 actionable claim को छोड़कर, बाकी actionable claim पे GST नहीं आएगा. Which are 6 actionable claims? lottery, waiting, lottery, casino, casino, online money claiming, and और स्वाइगा. ये 6 actionable claim supply, बोला जाएगा. GST आएगा. I hope you understood. तो ऐसे case में, तो ये बताब waiting actionable claim GST आएगा, supply बोला जाएगा, ये specified actionable claim में आता है, और online money giving. ये भी specified actionable claim में आता है. Then, उसके बाद में next. 10. Mr. Vijay has made interest rate supply of air conditioner to customer in क्या Delhi. क्या किया उसने? Intrast rate supply. Threat is separately charged in the invoice. Threat separately charged in the invoice for delivery of goods at customer doorstep. value of goods, जिसके GST, 26% value of freight, charge charge separately in the invoice GST 5%. तो ये case में, आपको ये बताना है कि अगर मैंने freight अलग से charge किया, मैंने माल बेचा, माल में goods बेचा, और goods के साथ साथ मैंने उसको क्या charge किया? Freight charges लगा है. ये ये composite supply है. तो freight or insurance with sale of goods is a naturally bundle in ordinary course of business. तो आपको क्या लग करके जाना है? लिख लो. अगर आपने notebook लाई होगी तो ये पिर यहाँ पर अगर तो आपको दो definition लग करके जाना है. कौंसी दो definition? लग करलना, रटना हाथा composite supply and mixed supply composite supply and mixed supply रटना हाथा ये दो definitions ये दो definition में composite or mixed supply अब ये दो definition में composite supply की definition okay two or more taxable supplies, I repeat two or more taxable supplies supplied in conjunction with one another in ordinary course of business which is naturally bundle naturally bundle one of the supply is principle supply तो ये points आपका आना चाहिए composite supply की case में तो ये जो आपका answer आना चाहिए कि ये जो freight है, it's a composite supply इसले पुरे फुरे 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 रेट में जाएगा 6% या 5% वो 6% each मतलब total 12% 6% each मतलब total 12% तो यहां पर 12% में classify होगा next 11th number, in order to enhance the sale and to clear the stock of old model of air conditioner Mr. Vijay made a combo offer to customer if a customer purchased air conditioner along with stabilizer the same offer as a combo price 20,000 as against original price 30,000 air conditioner 22,000 and stabilizer 8,000 if these are purchased separately अगर separately stabilizer किसा है, हम क्या purchase करते है AC तो अलग अलग प्राइस है पर दुने साथ में लेते हो तो क्या combo offer में 20,000 during the year Mr. Vijay has made interstate supply 10 number of combo product rate of air conditioner GST 6% or stabilizer कितना 9% determine whether our activity for another अभर मतलब सारी activity supply में आएगी या नहीं आएगी अगर आप देखते हो तो stabilizer के साथ अगर आप AC देरो तो क्या यह mix supply है यह mix supply है अगर mix supply होगा तो किस में जाएगा highest rate में जाएगा मैंने यहाँ दो लाइं में लिखा है पर में चाहतो कि exam में आप mix supply की definition भी लिखो what do you mean by mix supply two or more independent supply I repeat the word two or more what is the difference between composite and mix supply composite supply में two or more taxable supply और यहाँ पे two or more independent supply supplied in conjunction with one another which is not a composite supply and not naturally built तो फिर यह definition होई अगर mix supply होगा तो क्या लिया जाता है IS rate चलिए तो यह जो है हमारा question 1 साही important adjustment aspects मैंने cover कर लिए अब इन addition to this आपको पढ़ना है तो बस मेरे questionnaire के RTP के questions I repeat क्या RTP questions इस बार के RTP मत छोड़ना मैंने discussion डाल दिया हुआ है तो पहले आपको इस बार के RTP करना है मेरे questionnaire के RTP के questions और examination questions इतना ही करो अगर extra आपको additional करना है तो otherwise आपको इतना भी कर लिया तो भी more than enough इसके अलागा कौन कौन से questions पर writing practice करना है मैं आपको बता दूगा yes or no चलिए तो यहां हमारा पहला chapter 1 होता है और पहला chapter यहां पे supply कुछ याद आ रहा है yes or no चलिए दूश्रा कुन से लिना है आप बता दूगा IDC लिना है RC में लेलू दूश्रे चप्तर में हम आते है और दूश्रे चप्तर लेलो RCM and क्या Ethereum इस चप्तर में इन्होंने अभी एक extra concept आड किये और वह कौन से issue के आपने वह मेरा वीडियो देख लिया है transition from old to new सबने देखा है जिसमें कौन से चप्तर आड के बता हू check करता हू kliosops apply 3DS TCS Accounts Records और क्या issue आड के आड किया है Electrical Commerce Operator Notes नहीं मिले आयके अविलिबल 10-10 reverse charge and issue इसमें issue पर शोटास का question और मैं आपको भी बता देता हू छोटे से question में Omnibus वाला question वह पूस सकते Omnibus वाला याद है word तो याद होगा ठीक है क्या है छोड़ो क्या था sir वह याद नहीं word याद है Omnibus ठीक है word तो याद होगा मैं आपको वह समझा देता हू Omnibus वाला ठीक है तो उसका attention मतलो यह जो है chapter मैंने chart में दिया है या फिर हमने जो charge बना है exam के एक मैंने एक घंटे पहले exam के एक घंटे पहले ऐसा पढ़के जाना गरम गरम दिमाग में रहना थी समझ में आया कि भी लिक के चीप बनाके माँ जाना ना लाए और आया yes, recipient is body cooperative partnership आपके रहे हैं पर्सन आरे है ना कभी कभी recipient बना सेंटिटी कभी recipient registered person तो यह समझते हैं एक recipient को समय आया कि नहीं तो अब इसमें आपके यह चाप्टर का nature है इसले डरो मत बस यह चाप्टर अपने आपको यह बोलना अभी तो पंड़ा आओ तले भी पढ़ोगा और exam के एक घंटे तले भी पढ़ोगा तो चाप्टर का nature ही ऐसा है सबज मैं तो अब यहां पर reverse charge reverse charge में मैं आपको explain करूगा आपको याद है तो अच्छी बात नहीं आया तो बिल्कुल डर्ना मत और यह पढ़ा था अब तो याद आया नहीं अब क्या करूग दिखो अरे moment पर अभी ऐसा होगा कि anxiety, guilt, negativity, tension, stress अरे आया ना हर moment हर moment रहा देख रहा है इसके और यह इसको भी कैसे हम handle कर में बता होगा हम आकरी में बात करें इस related, लेकिन बस मैं इतना ही कहोगा कि उस anxiety को जो चीज़े negative है उसको positive करना आपके हाथ में भई नहीं आद आया ना ठीक है, मैं exam के पहले गंटे पहले इसको रखता हूँ क्यूंकि आप क्या करोगे नहीं आद आ रहा है इतना tension बढ़ा होगे कि जो याद आ रहा है भूल भूल जो याद आ रहा है भूल भूल जा होगे हम इस पर बात करेंगा आखरी में RCMP नहीं याद आया दो बरूमत मैं याद दिला दूगा और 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 आखके पास opportunity के exam के एक दिर घंटे पहले इसको फटावर पढ़ लेना इस अपर का nature यह ऐसा है यहां पर मैंने जो question बनाया हुआ है question number 2 अब देको यह क्या करता है ओम जायव जग्दीश हाँ वो 3 partners इनक्या यह सारे questions का आप कई दिखे कि नहीं मैंने बनाया है इसके बाद अगर कोपी करता है तो समझ जान मेरी है तो partnership firm who are engaged in the manufacturing of partnership firm engaged in the manufacturing of textile and trading of government registered under GST from the following information determine a person, आपको सीब इतना determine करना है, a person liable to pay GST इन बोड supplier and disciplines are located in India अब देखो, RCM के questions straight forward अगर 2017 से लेकि अभी तक मैं ले लूँ जब से GST आया तो इंटर में RCM पे questions अभी तक straight forward दो ही बार रहा है कि बही, specify कौन liable होगा RCM पे बेगा numerical questions हैं, जो मैंने questionnaires में लिए computation में generally RCM की adjustment जो आती है तुम्हारे पहले जो 8 mark का 10 mark का question होता है उसमें एक adjustment आ जाती है RCM की और उसमें आपका identify करना पड़ता है कि यह forward charge में है या reverse charge में समझ में है क्या तो RCM chapter में बस इतना ही समझना की अगर question पूछेंगे, straight forward तो मुझे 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 लगती है, लेकि तो आपका जो बड़ा portion होता है numerical questions उसमें एकादी adjustments किसके होगी RCM जैसे अब इस बाग की अगर RTP देखोगे तो DSA Direct Selling Agent वह आपको decide करना है कि यह forward charge में है या reverse charge तो फूरे RCM में सिब DSA कूछ है तो RCM प्रेक्टर से जादा frequent revision यतना revision करोगे parameter से आद रगो कि liability कहा आती है और कहा नहीं आती है तो पहला Mr. Ohm who is a partner in Ohm textile supplies, silk yarn and raw cotton to ABC who is registered under GST मैं आपको यह goods का नहीं पुछे के पर बता देता हूँ RCM 93 के दो type के होता है एक goods का होता है और एक service का होता है मैंने मेरे notes में goods के RCM कुछ दिये थे अगर आपको याद होगा तो Cashew Nuts होगे रहे कुछ याद आ रहा है goods के RCM दिये थे जिसमें Cashew Nuts था बिडिवाइपर रिल्यूस था और उसमें sell yarn भी होता है ठीक है तो जिसमें reference के लिए ले रहा हूँ क्या हो है कि अभी institute ने final level पे goods के RCM apply कर दिये पर inter level पे clarity नहीं दिया है पर महीं पुछेंगे clarity नहीं है तो last time के notification applicable होगा पर inter level पे नहीं पुछेंगे एक इंजसे एक adjustment मैंने ले ले कि या सिर्क yarn होगा तो ये RCM में आता है अगर purchase करने वाला कौन होगा रिजिस्टर पर पर पहली adjustment को इतनी important नहीं है ठीक है बुछवा यहां पर own text to a product sponsorship service कौन sponsorship service दे रहे है Sponsorship service to Mr. Manish Malotra और क्या sponsorship service Sponsorship service में मेरे साथ अभी revise कर ले या आया है लिए मेरे साथ रिवाइस कर लो Sponsorship service में supplier of service is any person supplier of service is any person और लेने वाला Body corporate या partnership firm in a taxable Body corporate और partnership firm including LLP including LLP in a taxable territory ऐसा ऐसा होगा तो reverse नहीं तो forward सभी में है क्या है ऐसा होगा तो reverse नहीं तो forward यह exemption होगा था exemption RCM के साथ बहुत से exemption भी mix है अगर मैं आपको बता दू जैसे legal service Legal service आप देखते हो तो legal service में वह है Legal service by an advocate to business entity reverse है But, exemption देखते हो तो business entity का aggregate जो service लेने वाल है उसका aggregate आप प्रस्रिंग financial year में threshold से नीचे होगा तो exemption भी है आप समझ रहे ना हर्सियम के साथ थोड़े exemptions जा जाए वह देख लेना और कि government sector में exemption है वह भी आपने देखना है तो दोस्तों यहाँ पर लेने वाला कौन है और कोन है लेने वाला ओम जाए जदिश partnership पार्ण sorry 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 यह supplier पही नहीं परसब्य लेने वाला यहाँ परण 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 यहाँ लेने वाला Mr. Manish जो है यहाँ पर इंडी जो ले आजा RCM कर दो तो पार्ण परण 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 तो reverse है परण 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 चाहिए सभी जगा exemption मतलगा लेना ओके थो आप से हम पढ़ते वर्ड मैं आपको बता तो exemption कहां कहाते government sector में आते yes or no exemption आएगा किसमें? government में आएगा GTA में आएगा GTA unregistered को देता है जो notified category में नहीं सभी जगा exemption नहीं आते है GTA में आता है दूसरा government में आता है तिसरा legal legal service में exemption आता है I hope you understood तो बाकी ऐसा ऐसा रात तो RCM नहीं तो forward तो आपने class होने के बाद पहली चीज कर लेना नहीं तो बहुत confident होता है यह exemption में है यह RCM में है आपने एक लिज मना देना है कि कौन से RCM में exemption है GTM में है तो अंडरिस्टर्ट जो notified category में नहीं आता है उसके बाद में government उसके बाद में legal service वो 4-5 exemption को छोड़के बाकी ऐसा ऐसा होया तो reverse नहीं तो that's all I hope you understood तो अब यह पर sponsorship service तो यह reverse जाएगा और forward जाएगा forward जाएगा supply tax देगा okay, तो textile company supply tax देगा second, in textile उने appointed senior advocate एक मिनट किसको appointed किया? Senior advocate Miss Priya for representation of a legal matter would you answer deeper, उन textile appoint local advocate Mr. Sagar, वो further appoint Miss Priya for representation, दोनो point को समिछ आ पहला, पहला, इन textile यह वो business entity है registered है नहीं है वो छोड़ो क्या वो business entity है yes or no, जो कई पर जाएगा registered person, कई पर जाएगा business, तो अगर legal service देखेंगे तो legal service के लिए word है business entity legal service पहली बाग, वो legal service हो नीचे legal service supplied by advocate, senior advocate or form of advocate form of advocate to business entity be careful, business entity may be individual doing business business entity may be proprietor doing business समझना है क्या okay, तो business entity होगी तो वो situation में यहाँ पर reverse size आएगा business की definition क्या है, कोई गरण नहीं learn करने की अब सब बिजनस की definition थी क्या GST में वो 9 points थे आपको याद है गया gender love special अभी आपको यह बहुत clear समझना चीए कि कहाँ time देना है और कहा time नहीं देना है अभी वो business के definition के पढ़ा हुआ है कि वो learn करते है तो मैं कहोगा भाई साब फिर तो मुश्किल अब यह कैसे समझेगा आपको कि कहा time देना है कहाँ नहीं सच कहो क्या regular book बाजू में रखतो फिर सरफ पढ़े गया चाट से एक flow बना लो go through करो और सबसे ज्यादा questionnaires questionnaires के adjustments और आपको परते-परती समझ जाएगा यह important यह important यह कर लेते अगर आप यह movement पे सिर्फ GST नहीं सारे subjects regular book में पढ़े रहे हैं और आप यह deciding नहीं कर पाए कि क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए तो मुश्किल है ठीक है low questionnaires जो भी आपने खुद की notes बनाई होगी वो बेस खुद की charts बनाए होगे या मेरे chart book वो बेस questionnaires की important adjustments बस उस पर ही चला ठीक है तो ही आपका syllabus बहुत अच्छे से cover ठीक है इसमें बार-बार side में एक feeling कहो या emotion कहो कि मैं सही तो कर रहा हो ना इतनी adjustment कर रहा हो अगर मैंने जो छो दिया में उसका या गया तो फिर मैं एक्जाम में क्या करूँगा फिर एक side में और फिर नहीं नहीं वो कर लेते और सबसे जारे problem आपको क्या होता कि आप जो कर रहे हो जो पढ़ रहे हो और दूसरे subject का कुछ आ गया और पढ़ा हुआ वो याद नहीं आया तो तू तो दिया तू तो वहीं कियो समझ में आया क्या मैं फिर से आगो कहता जो subject के लिए जो time दिया है उसमें दूसरा subject entertained नहीं कर दो उसमें दो बाते हो सकती है याद आया तो confidence super boost हो जाएगा नहीं आगा तो कोई हालग में entertained नहीं कर और आपकी friends आएगे आपसे confidence लेने वो चाहता है कि आपको ना आया क्योंकि आपको नहीं आया उसका confidence पर जाता है मैं study हूँ वो उसका रादियो पर जाता है मैं study हूँ तो इसको भी नहीं आ रहा है मैं मेरे पर याँ वे एक incidents आपके बताना चाहा होगा मैं पड़ा था final के exam गया अब एक friend को question उसको समझ में आ गया वो मेरे पास है Michelle ये कैस है FM था मैं ये लौ समझे बहुची नहीं तो मेरा interpretation बढ़ा FM था मैंने देखा मैं पढ़ा हुआ था फिर वो थोई दवाज भी बता रहा लेक इसको ऐसा करते ये इसको ऐसे adjustment और ये ऐसा adjustment है और ये easy है मैंने का या जब पहले जो गालिया मारी लिए मैंने जब तेरे को पता था तो मेरे पास आके मेरे को पूछ रहा है मतलब मतलब ऐसा हुआ कि खुद का confidence लेके जा रहा है मेरे को बरा दिया है मैं दीन बरा परेशान तो भाई साब कितना भी कितना भी बहुत selfish हो जाना कितना भी close जिसके लिए तुम जान देने को भी अभी जान देना पर इसमें कितना भी close नहीं अभी तो आपका time अगर बहुत close friend होगा ना तो अपनी पड़ा इसमें उसको पड़ाने भी जाएगा बहुत close friend होगा तो जान देने को रेड़ी हो ना तो यह तो पुछ भी ने मैंने यसे बहुत से cases देखे है कि इसा जान देने वाली के case में भी जान देने हो रहे गया जो जान देने वाला रहे माओ रहे गया और इसपर जान दिया था तो अब पाजब भी हो गया होगा आगर चले भी गया हो इतरा प्रेट को पापर बैठा हुआ लए तो सल्पी शुटे ना पड़ी, ठीक है, वो जान होग रहे है, वो ठीक है, वो ठीक है, वो देदेगे ना पर, ठीक है, तो यहां वापस आजा हमारे डिस्कृशन पर, चलिए, लिगल मैटर पे, तो पहली बात तो पिक्स्टल ने मिस पर यहां पर, इसका लिगल सर्विस लि क्या गया, बिजनेस एंट्री ने लिया, तो यहां क्या लग जाएगा, अभी बर्शा, यहां लग जाएगा, नेट्स, वुडियर एंसर डिफर, इप ओन टेक्स्टल अपॉइंट अपॉइंट करना है, उसकी टेक्सबिलिटी नहीं देखनी है, इसने किसको अपॉइंट क साधर को अपॉइंट को, अगर अगर अपॉइंट को, समझना है क्या, तभी यह केस में क्या लगेगा, रिवर्शार्च है, दोनों केस में रिवर्शार्च, अप लिकेबल होगा, डान, मैंने अंसर दिये, वह आप रहीं कर सकते हैं, मैं स्रिव आपके साथ डिसक्स मेरा ऑब्जेक्ट बस इस बैरेथान में यह है, कि सारे इन इंपोर्टन अस्पेक्स को हम कवर करें, और उसका प्रेजेंटेशन कैसे होना चाहिए, उसके उपर डिसक्शन करें, इस एट क्लिया, चलिए, नेक्स, आपको बेनीट हो रहा है ना, येस और नो, ना, नेक्स, अब मैं आपको बताओ, simple होगे, renting of motor vehicle मतलब आपने कही जाने के लिए car rent पे लिया, आपने कही जाने के लिए bus rent पे लिया, company ने अपने employee के लिए bus rent पे लिया, car rent पे लिया, that is the simple meaning of renting of motor vehicle, अब renting of motor vehicle, अब रेंटिंग अब motor vehicle पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस में difference है, ये difference हो सकता है, चोटा सा question ब आपके control में नहीं है, vehicle सामने वाले के control में है, आप सिप as a passenger जा रहे हो, समझ महा रहा है, as a passenger आप बस में जा रहे हो, जिसमें ticket charges दे रहे हो, अच्छा जब आप बस में जा रहे हो, तो क्या bus आपके हिसाब से चलेगी या आपको बस के हिसाब से चलना पड़ेगा, आपको जिसमें आपके पास कोई भी control और custody नहीं है, जिसमें आपके पास कोई भी control और custody नहीं है, जिसमें आप service ले रहे हो, from one place to another place, on specified route, जिसको हम कहते है passenger transport service, river charge passenger transport service में नहीं है, river charge renting of motor vehicle, अब renting of motor vehicle मतलब क्या, तो renting of motor vehicle मतलब आपने car rent पे लेली, अब आपके direction के साब से आपको जाना है, समय में आ रहा है, आपको 10 ज़गा रुकना है, वो driver आपके इसाब से काम करेगा, that is called as renting of motor vehicle, क्योंकि custody control of that motor vehicle, वो आपके पास है, is it clear, तो renting of motor vehicle में, ये बहुत बहुत बलग कि उस बहुत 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 कि उस बहुत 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 ब पास का, तुमारे जो भी यहां पे, पॉइंट से, जहां पे आपको पॉइंट से, वहां पास है, एम्पलय उतर जाएगा, और एक होता है, बस से हायर कर लेना, एक होता है, क्या, का हायर कर लेना, under the air control, तो इसमें CVC का क्लारिटिकेशन आया, कि passenger ट्रांस्पोर्स अभी इ I hope you understood तो है एक एक है रेंटिंग आप मोटर वेहिकल अब रिवर्ट चार्ज में टोटल सिक्स फट्रेंटिंग आप मोटर वेहिकल में पहला, मेरे फ़र भीवाइस कर लो पहला, नेचर क्या हो माझी है रेंटिंग आप मोटर वेहिकल, दूसरा that motor vehicle designed to carry passengers अरुपे, designed to carry passengers तिसरा factor कहा है Cost of fuel is included अरुपे, Cost of fuel is included अरुपे उसके बाद में Supplier में 12% अफ्शन नहीं है सप्लियर में 12% अफ्शन, कौन्स अफ्शन 5% उसके बाद में Supplier को अफ्शन अचिए, Any person other than bodyguard Any person other than bodyguard और linear अफ्था bodyguard लेड़ वाला बाड़गोर, यह यह शेर फक्तर है, खेटर होता है, टेरीवर्स, नहीं तो फॉल, इसमें का एक भी फेक्टर, और के नहीं फॉल पी लूदा है, तो क्या लग़ेगा? पॉल नहीं अच्टर, खेटर, पॉल फेक्टर, और मुझा बता है, दिए नहीं वाला प थे बोड औरुपरेट है। क्या कॉक्टोफरेट है? यस और नो? क्या 5 % वह 12 % डी अप्शन ले रहे है और 5 % डी अप्शन ले रहे हैं? तो क्या सारी कंडिशन फुल्फिल हरी है? तो सारी कंडिशन फुल्फिल हरी है। इसका GST कौन देगा? किसने शर्वीश, और लेने वाला कौन है, कौन टेक्सटिरल क्या, कौन टेक्स कोन देगा, लेने वाला कौन होना चीह बहुरी प्रपर, इन टेक्सबल टेरी, तो यह पार्ट्नेश्टिरिफ फर्म है, इसका एंसर के लिए है, मैंने परेट चार्ज में आएगा न? यान मिस्टर पुना वाला देगा न? क्यों मिस्टर पुना वाला देगा? क्योंकि यहने वाला पार्टनरशिप पाम है, लेने वाला को ना चीए, वाल गाड़ के? यहां पर क्लास वाला क्रेंट पर स्टेस घुण गया यहां पर लिमिटेड सर्विस का ITC अलाओड है एस पर नोटिफिकेशन, इम्पोर्टेंट यहां पर उन्होंने करा है, क्योंकि जब फाइनल लेवल पर जाओगे, तो फाइनल लेवल पर एक नोटिफिकेशन आता है, कि यह सर्विस में एक इसलिए कैंड इसार्विस में परिवर चाहज्त, यहाँ लेने वाला कौन है, इसलिए रिवर्स में जाने या इपर्वाड में है इस बार आपको एक अजस्मेंट आ सकती है गौवर्मेंट की रेंटिग या इंयए डिन रेलिवेवे, मैं आपको बता दूँ जाट अगर आपको याद होगा जाए से सुन इनी service provided by government or local authority to business entity इनी service to business entity तो क्या वो river charge में है yes पहला पाट इनी service to business entity क्या वो river charge में yes और इसका tax कौन पे करेगा business entity पे करेगा इसके कुछ exceptions पहला पहला डिपार्टमेंट और पोस्ट, और उसमें एड़ किया है, और इंडियन डिल्वे की सर्विसेश, दूतरा, वेफल एक राग को सर्विस पोर्ट पर दी जा रही है, और तितरा, पैसेंजर टांस्पोर्ट सर्विस, यह तिन फर विसेश ऐसी है, कि जहां इसको आप एसा याद रखोगे, रिंटिंग और इंवर्बल प्रपरटी बाइ गॉर्मेंट और क्या एले, अभी जाने दो, आपको याद आरा नहीं आरा छोड़, अभी लान कर लो मेरे साँ, अभी लान कर लो मेरे साँ, अगर इंडियन डिल्वे होगा, तो फर्वर्ट छाज ही रह गो, इनियन डिल्वे को फर्वर्ट चाल ची, भी लान कर ल्की कर, अघर का लिएा, अधर गोःम्ट हो गया, अगर तो फार्वट चाल लगी, गीजिडिया, अब यह पॉ थार्ण अगик, क्यों तो फिला अगे खे पोई शाड़ हो, आशल चिया गा, और ओंटेक्टारीन और गासी सक्षापक था 1 ? मुझे यह बता हो फी इसे इस इस परिफयर ग्रेंविस kया ? रो फीद्सें को क्यं हो पीछ्यां ? से द्सेलेक्टारीनन और को फीद्सेयर्ट कि यह टर्थ क।स्पलर्म्ट नहीं है ? मतलब government ने renting service किसको दिया तो इसका tax कुन देगा home tax plan देगा na who is the recipient home tax plan तो इसका tax कुन देगा चला answer पढ़ो check कर एक बार क्योंकि देखो, notes मैंने अभी बनाय हुआ है तो छड़ा हुआ जुपट answer में कभी गलती भी हो सकती है एक बार check कर लो कौन है, read करो उसके बाग में 6th number Mr. Jadish who is also independent director of A2Z Private Limited has received sitting fees amounting to Rs. 1 lakh from A2Z Private Limited for attending क्या board meeting very important, इस बार question आने के चांसे से अब थोड़ा यहां पर डारेक्टर से रिलेटर समिछ लो डारेक्टर का अगर income tax में सुनना जान से सभी लोगान सुनो डारेक्टर का अगर income tax में सुरे पहले ही बता दू अगर डारेक्टर कोई रही सर्विस body corporate अपने company को रेता है तो उसका river charge में tax कौन पे करेगा company river charge में tax company पे करेगा done yes or no second point इसमें सी भी ऐसी clarification है कभी डारेक्टर employee भी होता है अगर डारेक्टर employee है तो फिर तो schedule 3 पेरवन लग जाता है और schedule 3 पेरवन जब supply नहीं है तो question of power charge and river charge does not arise does not arise is it clear next point CISA clarification कहता है कि अगर डारेक्टर का tedious income tax act section 192 में deduct हुआ होगा कौन section में 192 में deduct हुआ होगा तो उसको जो remuneration बिलेगा उसके ओपर GST नहीं आएगा लेकिन अगर उसका tedious section 194 जे में या अबर section में कता हुआ होगा तो फिर कुछ remuneration पे GST आएगा और reverse charge में कौन पे करेगी company पे करेगी तो अब इसमें sitting fees दी है sitting fees यह salary नहीं है director को board meeting attain करने के लिए special separate amount दिया जाता है उसको अब क्या कहता है sitting fees yes or no sitting fees is not remuneration in the course of employment तो क्या इसके ओपर GST आएगा yes और reverse charge में कौन tax pay करेगा company company या partnership कौन अरे समझ मैं okay sorry एक मिनट हाँ तो A to Z private limited है ना company pay करेगी yes reverse charge में यहां पर company okay tag देगी अब यहां पर मैं एक चीज़ आपको समझाना चाहोगा और वह बड़ा important है उसके पर question पूछा जा सकता है एक मिनट आपने notebook लाया हुगा है चलो मेरे साथ एक flow बनाऊ और आपको इंग्रीज करता हो नहीं तो नहीं आना चलो जाएगा चलो डायेक्टर केस में दो पार्ट करो तिंग टियरेस्ट उडेक्टिब पास्थ उन तेरिस रेक्टिब अंडर सेक्ष्ण क्या 192 तो क्या है इनगोज़ ओ इन दा कोर्स ओठ उप्प्लिमिंट उग और इनगोज़ आप्म्लियमिंट और इन दा क्या है बटाइट 9GST 9GST अगर सर्विसेश अगर सर्विसेश जो है इसमत दो पार्ट पर प्लारिफिकेशन मुझे असा लगता है इसके पर क्वेश्चन पुछ जा लगता है सर्विसेश अगरसेश इन दो पर सिट आपपी आपपी आपिडर। इन सर्विसेश अगर्डेश अधपुछ आपिडर। services in the capacity of director जिसका TDS section 194 में J deduct law होगा तो क्या यह artyum लग जाएगा और इसमें tax कौन देगा body corporate यह वाला point समझ लो not in the capacity, एक CBIC clarification है बहुसी में director services जो देता है not in the capacity जैसा renting renting of immowable property, ठीक है अब यह पुने में जो हमारा वे स्मार्ट का office है वो मेरे इंग्रीजर की नाम का है और मैंने, मैं I am the director of the company और मैंने अपने company को rent पे दिया और मैं rent लेता हो, अपने company से अरे समझा नहीं समझा मैं अपने company से rent लेता हो मुझे यह बताओ कि वो renting करना या वो in the capacity of director है या वो मेरा private अलग से शर्विस है काई राके में director नहीं भी रहा, तो भी rent तो मिले गई अरे, yes or no तो that is not in the capacity of director, हाँ, sitting fees in the capacity of director, board meeting में बेट रहा in the capacity of director, okay, मुझे कुछ activity company का as a director करने के लिए remuneration मिल रहा, जिसका TDS professional fees मिल रहा, TDS 194 जीए में होगा वहाँ आर्स के में अच्छा, मुझे एक बता दिखना जाता है आपका knowledge मैं as a faculty Vsmart को I am also director, but as a faculty मैं Vsmart को service दे रहा हूँ और मैं Vsmart को as a faculty मेरा fees ले रहा हूँ, तो as a faculty जो मैं अपना fees ले रहा हूँ Vsmart को service, वह मुझे बता as a director in my personal capacity मैं personal capacity कल रहा है, मैं director नहीं भी रहा हूँ तो यह मुझे मिल रहा हूँ तो CBIC ने clarification दिया, जिसमें renting का example दिया और CBIC ने कहा कि अगर को ऐसी service है, जो director ने company को दिया but not in the capacity of director, in his personal capacity तो वो case में reverse charge नहीं आएगा और वो case में क्या लगेगा और और director tax देगा forward charge का एक फायदा है मैं आखरी में बता हूँ reverse charge का एक मुक्सान है अब रिवर्ट charge रहता है, आपको IT से नहीं मिलता है बता हो बता हो बता हो लेकिन forward charge हो तो IT से आखरी में एक मैं डियाग्राम लेकि बता होगा ठीक है शलिए तो ये case में मुझे बता है setting fees reverse charge applicable हो जाएगा यस Now next, own textile अलसो रेंटेड आउट 5 residential unit to rudra technologies as it based firm registered in the state of क्या अरिया for accommodation to क्या employee अब दोखो own textile ने 5 residential unit दिया किसको rudra technologies as it based firm registered in the state of अब मुझे ये बताएगे firm textile ने जो ये दिया है renting of residential dwelling I repeat the word क्या renting of residential dwelling to registered person तो क्या ये river charge में है yes registered person को अगर आपने residential dwelling दिया तो river charge में है नहीं आपने commercial property दिया तो river charge नहीं किसको river charge है residential dwelling I hope you understood तो ऐसे case में renting of residential dwelling to registered person तो वो केस में river charge applicable हो जाएगा तो यहाँ पर क्या ये IT-based company registered person है yes और क्या residential house rent पर दिया है yes towards employee तो क्या river charge में warm textile tax देगा या registered person रुद्रा टेक्नोवजी देगा रुद्रा टेक्नोवजी देगा answer देख लो लिगए correct है या नहीं है transportation of goods by rover की service है from a factory towards showroom and pay a freight of 1 lakh where GST charge at the rate applicable GTA is registered under GST GTA GST में registered था and exercise the option to pay tax under क्या pervert charge what will be your answer if GTA has not exercise the option to pay tax under क्या pervert charge अच्छा मुझे बता GTA के लिए देना option है देखो पूरे river charge में तीन केसिस में forward charge को option आ सकता है एक है GTA दूसरा renting out motor vehicle और तिसरा copyright especially author author forward charge में ले सकता है तो ऐसे केस में अगर हम या देखे तो GTA अगर forward charge में tax दे रहा है और forward charge को option ले रहा है तो उसकी condition क्या है he should be a registered person और वो उसने declaration फाइल करना चाहिए वो registered भी है और वो declaration फाइल करेगा तो forward charge में GST देगा तो वो केस में own textile इसका tax नहीं देगा लेकिन मुझे next बता अगर वो forward charge को option नहीं ले रहा है तो then मुझे बताए GTA service barrier किसने लिया partnership firm में लिया वेगर partnership firm और वो registered भी है तो अगर GTA पॉर्ड भाण नहीं ले रहा है तो क्या लग जाएगा river charge river charge का अगर आपको charge याद होगा तो याट तो river charge में 5% अगर कोई registered person को दिया तो क्या river charge और unregistered में notified category को दिया कोई बता सकता notified category कोन कौन से notified category कोन factory, society, cooperative society, partnership firm, body corporate S.C.T.P. association of person इन लोगे को दिया तो river charge में tax आएगा और unregistered को tax देना पड़ेगा और उनको कमतर सरी registration लेना पड़ेगा I hope you understood हाँ, पर इसके अलावा अगर unregistered person होगा तो वो area में क्या है बेटा, exemption है तो यह जो हो हमने देखा तो यह case में फिर river charge आजाएगा अगर यह forward charge वाला option नहीं ले रहा Next 9 Mr. Jay booked ticket in omnibus from VRA travel private limited through rare bus for traveling from nambai to nashi वो नियर आंसर इफर with Mr. Jay booked ticket from guitar tours through rare bus एक minute Mr. Jay ने ticket booked किया in omnibus from VRA travels private limited to a rare bus for traveling from kya nambai to nashi rare bus kya मैं issue कह सकता हूँ yes, electronic commerce operator चलो एक आपको के difference आपको बता देता हूँ issue के पूरे GST में दे impact है एक impact आता है क्या 95 में और दुसरा आता है section 52 TDS and TCS 52 जो है वो TCS का I repeat किसका वेटा TCS यह भी concept हम देखेंगे तो अब section 95 की अगर हम बात करें I repeat 95 की बात करें तो इसमें only notified services है only notified services है मतलब 95 goods को नहीं लगता है किसको लगता है बिटा only services उसमें चार services notified है अगर चार services में लू तो यहां पर second में परस्ट में उन्होंने पहली service आती है passenger transport service I repeat किया passenger transport service by car, car, motorcycle motor vehicle दुसरा आता है restaurant service और दूर services से साती है यह एक है यहां पर hotel accommodation जो hotel वाले दे रहा है और दूसरा क्या housekeeping housekeeping service सर्विस आती है आपने यह दो बात अलग-अलग की है passenger services में passenger transport services में अब दान से सुनो सहलो OLA और यह जो car operator है यह car operator पहला SEO के थुरू booking ले रहा है तो यह best की booking हो रही है तो 10 best से तो यह case में supplier registered हो यह ना very important supplier registered हो यह ना जो भी booking SEO के थोगी उसका 100% tax कौन देगा SEO के समझ में आए यह TCS भी नहीं यह 100% tax देगा SEO वो TCS में नहीं का देगा अगर आपको याज़गा तो TCS 1% yes or no यहां पे यह TCS भी कर नहीं करेगा यह 100% tax देगा वो case में supplier tax नहीं देगा I hope you understood ठीक है तो यह restaurant service इंडिया के जो भी restaurant Swiggy Foodbanda यह कुछ SEO के थोगा I repeat कौं Swiggy Foodbanda कुछ SEO के थोगा तो जो supply SEO के थोगा उसका tax restaurant वाला नहीं देगा कौन देगा issue देगा यह समझ में आया क्या उसका tax issue देगा तो ऐसे case में दो ऐसी है फिर वो restaurant registered हो यह ना उससे कोई लेना देना नहीं समझ लोगा आपके यह भी restaurant में जे और जो restaurant में बिल देगा उसका tax restaurant वाला देगा और आपने app से आपके स्वीगी के थ्रू भुक किया तो फिर उसका tax restaurant वाला नहीं देगा उसका tax restaurant देगा स्वीगी देगा उसको एक exception है अगर यहां कोई data है और उसको चुला गया मतलब यहां पे उसने दिया यहां का कोई five star restaurant कोई बता कौन है Ramain international five star hotel जहां room range 7500 के उपर जो उसने का नहीं नहीं मैं ऐसे रस्टोरांट से नहीं बुला का मैं Ramain international से बुला काण तो Ramain international के रस्टोरांट से इसने स्वीगी के थ्रू आले थी है जहां room range 7500 से जाब उसको गड दिया गया specified प्रिमाइश इसको बढ़ दिया गया इसको अगर आपने ऐसी रेस्टोरेंट से बुलाया जो जो इस पेसिफाई प्रिमाइसस और जहां रूम रेंट 7500 से जादा है भाई साब गौवर्मेंट केती है इसका टैक्स इस्यो नहीं देगा इसका tax restaurant वाला देगा जो ऐसे specified premises में तो Rama International में जो नीची restaurant है उस restaurant से आपने swiggy का booking किया तो उसका tax swiggy नहीं देगा restaurant वाला देगा I hope you understood और पहले passenger transport service के अगर हम बात करें तो इसका प्रोना ने exception लाया Omnibus अगर Omnibus का booking आपने issue पे through किया तो उसका tax no doubt issue देगा लेकिकर supplier of Omnibus I repeat the word क्या supplier of Omnibus company होगा come on supplier of Omnibus क्या company देगा तो इसकेस में issue नहीं contact देगा company ये दो exception याद रखता Sir Omnibus का example दो Omnibus मतलब अपनी साधी बस जिसमें sitting capacity 12 से जाता है So मैं लो मेरी आज हमने decide किया कि यहाँ पर trip से चलते हैं कही पर बाहर Sir छोड़ो नहीं और कि जब regular class था तभी नहीं लिखे गे तो आप क्या लिखे जा रहे हैं तो जाता कि मैंने कहा तो बस मैंने बुक किया Omnibus बुक किया अब ये जो बंदे की और हमने ये Omnibus जुम से बुक किया रेड़ बस से बुक किया अने direct operator से नहीं किस से issue से बुक किया ये Omnibus issue से बुक किया तो ऐसी situation में यहाँ पर जो है अगर Omnibus का owner company होगी तो tax issue नहीं देगा कौन देगा? Company देगा लेकिन Omnibus का owner अगर company नहीं होगी तो फिर tax कौन देगा? issue Is it clear? ये बस exception नहीं रचना दूसरा ये जो दो होटल accommodation और दूसरा कौन सा? house की भी अबर होटल वाला यहाँ पर unregistered समय चोटी सी lodge है जिसका 10 और threshold से नीचे और वह unregistered है 20 लाक से नीचे 10 और उसका चोटी lodge है और उसकी booking Ola से होती है sorry उसकी booking Ola Hotel से होती है उसकी booking MakeMyTrip से होती है समझना है क्या? तो अगर देखो यह सब 9-5 तर भी बढ़ेगा जब booking किसके तरू होगी? issue के तरू उसके मिना 9-5 लगता ही यह यह समझना है क्या? तो SEO Hotel जो unregistered है और जिसकी booking किसे होगी? issue से होगी तो उसका tax from देगा issue लेकिन जो hotel ने जैसे Lemon Tree है Rama International है और उसका booking MakeMyTrip से होगा तो जो hotel already registered है यह label to registered है और वो issue से book होता है तो यह case में जो मेरा स्टेट में सामना यह case में अगर hotel registered है यह label to registered हो तो उसका booking अगर हमने MakeMyTrip से किया तो उसका tax MakeMyTrip नहीं देगी अपर रहा देगा MakeMyTrip इसका TCS का करेग क्योंकि जहां 9.5 नहीं रखता है तो हाँ TCS लग जागा What is the difference between 9.5 and TCS? तो 9.5 में 100% tax by issue section 52 में only 1% deduction of क्या? TCS I hope you understood तो जहां 9.5 नहीं लगेगा और booking किसके तो है? Issue के तो है RTCS करेटा है समझ मैं हाँ? तो अभी यहां पर Send the housekeeping Hello हाँ चलिए Mr.Jay Book Ticket in Omnibus for VRL Travel Private Limited Through a Red Bus For Travelling from Mumbai to Nashi Would the answer differ if Mr.Jay Book Ticket from Gita Tours through Red Bus एक मिनट और Omnibus बुक किया और Omnibus यहां पर VRL Travel Private Limited से बुक किया एक मिनट Who is the owner of the Omnibus? VRL Private Limited Company है तो Red Bus tax देगा है Company Tax Company Tax है इस पर question आ सकते है इसलिए मैंने स्पैसेटे के लिए है यहां लेकिन अगर हों Company नहीं होती तो फिर Coin Tax देता इसी होता है चली उसके बाद में next and last Mr.Oren Visit Goa for Business Trip Where hotel owner provides accommodation through electronic commerce operator एक मिनट Hotel book किया किसके थूँ book किया इसी हो उसा full trip The hotel owner is not allowed to get registered under the provision of GST एक मिनट hotel accommodation के लिए अभी क्या पड़ा था supplier अगर unregistered हो परेशी होती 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 है और supplier अगर registered है supplier अगर registered होती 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 है तो supplier का unregistered हो hotel owner is not liable to get registered as the provision of section 22 under section 22 1 of CGSTi तो ऐसे case में कौन tax देगा Cool Trip Okay Cool Trip tag देगा क्यों क्योंकि he is not liable to register तो इसका tax क्यों देगा Cool Trip Would you answer before if issue Cool Trip does not have any physical presence in India अगर उनका कोई physical presence इंडिया में नहीं है और कि बहुत से online website है जैसे Airbnb आपको यह पता होगा Airbnb का कोई physical presence इंडिया में नहीं है पर आज जितने भी hotels आप बूप करते हो Airbnb के तुरू तो उनको tax देना पड़ता है उनको representative इंडिया में appoint करना पड़ता है और payment out tax टाक्स तो issue ही देगा और hotel accommodation इस तरह से हमने सारे important aspects यहां पर cover कर लिए अब next question है आजाएं यहां पर next question पर question number 3 इस पर आजाएं अभी एक मैंने 9-4 का आपको यहां reverse charge पड़ता है 9-3 और second क्या बड़ता है 9-4 अब देखो 9-3 के reverse charge में अब थो रहे मैं आपको इसका थोड़ा यह comfort को समझना और इस बाइवां को समझना ठीक है यह point यहां पर मैंने जो regular class पड़ता है बता देता हूं यह supplier है और यह क्या recipient है ठीक है supplier का goods यह service reverse charge में notified है मतलब उसका tax कौन पेकर है recipient example की तवर पे supplier GTA transportation of service by road लेने वाला notified person या registered person यह समझना है क्या दूसरा supplier advocate और लेने वाला business entity तिसरा supplier sponsorship service पे इनी person लेने वाला body corporate या फिर government service लेने वाला business entity समझना है अगर supplier का service notified है तो 9-3 कहता है supplier registered हो या ना अगर प्रिवर चार्ज 9-3 है तो tax receipt अगर फिर tax कौन लेगा फिर supplier registered हो या ना अब देखो next important point समय एड़ोकेट है और एड़ोकेट GST में तो भी जो legal service उसने business entity को दिया तो उसका tax river charge में कौन पे करेगा business entity पे करेगा ठीक है तो जो service river charge में supplier provide कर रहा है तो supplier को उसका ITC नहीं रहता है this is the main drawback of river charge और आपकी output service अगर आपकी output service river charge में है जिसका tax plan दे रहा है recipient तो supplier को इस service में use हो जाल है input और input service का credit नहीं रहता है यह बहुँदा drawback है इसलिए लोग river charge से परवर्ड चार्ड चाहते है लेकिन सब case में परवर्ड चार्ड नहीं है समय है next very important एक concept और explain करोगा अगर supplier का service river charge में है supplier का service अगर river charge में है तो वो situation में tax invoice कैफे बनता है अगर supplier GST में registered है तो tax invoice वो बनाएगा और RCM पर tick करेगा कुछ याद आएगा अगर supplier registered है तो tax वो नहीं दाएगा वो सिप क्या बनाएगा tax invoice और किस पर tick करेगा RCM पर इसके invoice के basis पर कौन tax पर करेगा recipient अगर supplier unregister है supplier अगर unregister है तो पर tax invoice supplier ने कौन बनाएगा recipient जिसे हम self invoice करते है जिसे हम self invoice मुझे बता self invoice कौन से case में बनता है self invoice RCM के case में बनता है जा supplier क्या है unregister है तो पर self invoice recipient बनाएगा तो river charge में supplier को registration compulsory नहीं river charge में recipient को registration compulsory अगर recipient already registered होगा तो अगर रेजिस्टर नहीं होगा तो उससे registration 30 days में लेना पढ़ेगा और section 24 में यह compulsory registration में आता है उसके बाद में यहां पर river charge में recipient tax देगा river charge में tax वो यहां पर क्या recipient वो भी GST में registered है वो भी business कर रहा है तो recipient जब river charge में tax देगा सुनो river charge में tax देगा तो क्या वो उसका ITC use कर सकता है नहीं क्योंकि river charge inward supply पर आता है इसका ITC ले सकता है क्योंकि है तो inward supply क्योंकि sir ITC किसको नहीं मिलते है ITC supplier को नहीं मिलते है समझे नहीं क्या ITC क्या recipient को मिलते है yes तो वो cash legal से pay करेगा और cash legal से pay करने के बाद उसका ITC इसलिए इसलिए numerical questions आप अगर questionnaire के कर रहे होगे तो बहुत सारे questions में ऐसा format आपको देखने मिलता है मतलब कैसा बताता हू समझे लो यह जो recipient है Mr.B Mr.B outlier supply कर रहा है Outlier supply उसका दो लाग रुपे का उसके अपर GST कितना है 36 समझे मैं क्या GST उसके पर 36 है तो उसको दो tax देना है इस मंत में कौन से दो tax देना है एक तो output tax देना है समझा है नहीं समझा एक तो output tax देना है और एक क्या देना है RCM तो एक दो उसको pay करना है तो पहले पर दोना tax लगने वाले जमाद में fit कर लेना output tax as well as RCM पर जो RCM में वो देगा है वो उसका credit दे सकता है यानि वो दीचे tax भी देगा और इसका credit देगा यह समझ में आएगा तो इस तरह से आपका उसका formatting होना चाहिए I hope you understood तो यह formatting के थाए बहुत करना कुछ questions में मैंने यह format यूज किया कि forward tax भी लिया है less ITC और नीचे क्या लिया है RCM ठीक है 9-4 लगते ही just ऑख जब supplier unregistered हो और लेने वाला registered हुत नहीं यहाँ fix है 9-3 ऐसा नहीं 9-3 supplier require registered हो या 9-4 supplier unregistered है और लेने वाला रस्टर है इस situation में अगर supplier unregistered है और वो notified supply खर करर रहा है not sponsored supply कर छर है और लेने वाला notified personality लगता है इसमें मैं आपको याद देना आजातो तीनों notifications आए है और तीनों भी construction sector में promoter के लिए है promoter के लिए है ठीक है तीनों इसमें construction sector में promoter मतलब क्या अगर आपनी यहनि जो construction करने वाला है उनके उपर restriction है क्या restriction है कि उनकी 80% purchase किस से होनी चाहिए registers और इंपूर्ट और इंपूर्ट सर्विस का 80% purchase registered से होनी चाहिए और 20% purchase unregistered से होनी चाहिए समय लोगोई builder यह building मान रहा है तो इनके उप रिस्रिक्शन है क्या restriction है promoter मतलब builder इनके रिस्रिक्शन है कि यह project की 80% purchase registered person से होनी चाहिए जो GST में registered है और B2B में होनी चाहिए 20% कभी खिले लग गये कभी nails लगते है कभी क्या लगये तो छोटी-छोटी purchase वो नॉर्मल स्टेशनरी शॉप से पर्चेस का सकते है समझ में आए क्या पर 20% unregistered से लोग है अब वा क्या कहता है जो आए रिस्टिक्शन डाला है 80% purchase इसमें अगर शॉट हो गया इसमें अगर शॉट हो गया तो जितना शॉट हुआ है 80% को समझ में तुमारी 70% ही रजिस्टर से है तो कितना शॉट हुआ है 10% पर RCM लग जाएग तो 30% पर RCM नहीं यह समलना है क्या यह 10% पर आपको क्या लग जाएगा RCM लग जाएगा तो 80% के लिए इतना short हो रहा है उस पर RCM लगेगा I hope you understood दूसरा अगर cement purchase होता है unregistered से cement purchase होता है unregistered तो total RCM है और capital goods purchase होता है तो total RCM इस पर मैंने question लिया I don't know आएगा कि नहीं आएगा क्योंकि इस बाद आपको 9.4 और 9.5 दोनों section apply किये I repeat 9.4 as well as 9.5 दोनों section apply किये देखो मैं तोला यह समझाने की कोशिश करता हो RCM Goyal Ganga और Promoter Builder Registr under GST started a new project Royal House the total cost of project is 3 a bit for that it purchased following inputs and input services during the financial year 20XX and XY as follows take it अर इसमें input other than remains remain खरीगा exclusive of GST Registr से करीद है 252 का in project के लिए input purchase from unregistered 1,20,000 का Calculator लाया आपना है ले वहाँ पे और input service receive Messer Shubash & Company unregistered 48,000 तो पेटल उसका purchase is कितना हा 4,20,000 चल इसका 80% निकाला जो पेटल पेटल पर्सेस इसका 80% निकाला 3,000,000 36,000 कितना purchase register से होना चीए था Yes or No तो इसका कितना purchase register से है No 52 का है Yes or No इसका minimum purchase इतना register से होना चीए तो उसका कितना है 252 अब 252 है मतले short कितना हुआ दोनों के difference निकाला 84,000 है 84,000 पे reward charge में builder को tax देना पड़ेगा इस अधरी में आएगा Undersection 94 बुछ रहा उसने Cement purchase किया और Cement Unregistered registered और Unregistered से Cement के कैसा input है कि एक रुपय का भी अगर आप Unregistered से purchase करते हो तो क्या लगेगा reverse charge तो यहां पे totally यह जो है दोनों भी किसमी जाएगे reverse charge में rate दिये है तो अगर आप देखते हैं तो देखो अगर आप यहां देखोगे 84,000 दिखा answer में 84,000 में reverse charge लग जाएगा 84,000 कहां से आया 84,000 कहां से आया आप ITC में Import Tax Credit ITC Next chapter आप आप ITC Import Tax Credit Question No. 15 ABC Company Limited registered under GST is engaged in the manufacture of heavy machinery manufacturing it procured the following items for the month of July registered under GST heavy machinery manufacture करते है पहला आपको यह जब भी ऐसे कोई question आया और table दिया गया हो तो यह question और table परते वक लीचे content table का content बाद में पढ़ना पहले ओपर क्या जान करी दिये वह देखना है और problem की नीचे करना क्या है पहले और identify करना है so that फिर table का content परते वक आपको यहां पर mapping करना आसा नी हो जाएगी कि हमें करना क्या है चलिए लीचे क्या दिया है Determined amount of ITC available with ABC Company Limited for the month of July July month के लिए fix करना है ITC कितना मिलेगा by giving necessary explanation for the treatment of various items subjective information given above assume all conditions necessary for availing ITC are क्या perfect चलिए इसे पहला देखते है electrical transformer to be used in a manufacturing process electrical transformer है और manufacturing process में use किया गया अब आपको ITC का जब भी problem solve करो तो एक approach strictly follow करना कितने भी purchases किया in the course of business ITC allowed I repeat, ITC allowed except block credit I repeat, except क्या block credit तो block credit की list learn करके जाना अगर block credit की list learn है तो उसके allala everything whatever you use in the business ITC allowed तो पहले case में, क्या ITC मिलेगा? okay, वो बन करता तो ITC, electrical transformer क्या ITC मिलेगा? yes, transformer है capital goods है ITC allowed तो पहले इसका मिलेगा क्या reason आएगा? okay, goods purchased and used in the business ITC allowed second second use for transport of क्या? motor vehicle motor vehicle की list मैंने क्या पढ़ाय तो? motor vehicle की list में okay, motor vehicle use for passenger and motor vehicle for transportation of goods अगर motor vehicle transportation of goods है तो वाँ block credit नहीं है okay, motor vehicle transportation of goods के लिए होगा यहाँ ITC नहीं मिलेगा लेकिन अगर sitting capacity 13 से जागा है तो वो case में ITC दे दिया जाएगा हाँ, अगर sitting capacity 13 से less है उसके भी exceptions है क्या exceptions है? अगर फॉदर tax and the supply के लिए यूज हो रहा है tax and the transport service के लिए यूज हो रहा है या पर training scores के लिए यूज किया जाएगा तो वो case में वो motor vehicle even though sitting capacity 13 से कम है तो भी उसका ITC दे दिया जाएगा तो हमारा second character truck truck जो रहे तो यह truck को transportation of goods के लिए तो क्या ITC मिल जाएगा इसका भी ITC आपको दे दिया जाएगा Now third raw material to be received in August हम कौन से month का देते है July पहला उस month में invoice आजाना चाहिए जो month में claim कर रहे हो जूसरा goods and services receive हो जाना चाहिए तिसरा यहाँ पर GFTR 2B में वो update हो जाना चाहिए अगर यह तीनों condition fulfill हो जाती है तो आप से month में credit ले सकते हो अगर एक भी चीज लेटर जाती है मतलब invoice next month में आगया goods next month में आगया यह 2B में बाद में update हो तो वो situation में आपको ITC उस month में मिलेगा जिस दिन में वो situation update हो अरे आया ना तो ऐसे case में यह August में आया तो सेम में रिस्यू नहीं हो आप इसका ITC आपको नहीं मिलेगा आंसर साथ साथ में देखती लोग कि अगर mistake मिलती है और हम correction कर लेगे yes or no उसके बाद में next confectionary items these items are supplied free of cost to the customer in customer mit organized by the company customer mit organized किया customer mit में confectionary item use किया block credit में clause b आता है section 17 5b कहता है कि अगर 4 item होगे अगर पूर item आपको याद होगा तो food, bearages, catering services, health services कुछ याद आ रहा है यह learn करके जाना है block rate लिख लो block rate, work to work learn करके जाना है is it clear तो अगर कुछ ऐसे block rate आता है तो आपको ITC नहीं मिलेगा unless unless same category of outward supply हो या आपने composite या mix supply में उसको use किया हो तो ऐसे situation में बेटा जाहाद अगम देखे तो यहां पर तुमने confectionery item यहने food item खरीदे और food item meeting में use किये गए even though use in the course of business पर इसका credit block credit है ITC नहीं मिलेगा क्यों क्योंकि अगर food item खरीद के food bets रहे तो मिलता है यहने अगर कोई यहां पर कीराना shop आला है food item खरीद के based है same category यह पाउट्रोड supply करेगा तो ITC दिया जाएगा यह फिर उसके compositor mix supply में देगा तो उसका ITC दिया जाएगा तो यहां ITC नहीं मिलेगा देखो answer DI की नहीं दिया है DI की नहीं दिया है नहीं दिया है ना चलो हम राइट है आपके उसके बाद में next capital goods invoice missing और one out of five items and GST paid on the same worth $70,000 अब तुको मैंने आपको क्या कहा कि आपको अधर credit लेना चाहिए तो 16-2 की condition है invoice यह debit note यह prescribed document आपके position में होना जरूरी है तो आपके position में उसका invoice नहीं है missing है तो इसका ITC आपको नहीं मिलेगा तो आपको 50,000-70,000 याने कितने का मिलेगा यह आपके 4,000 50,000 का ही ITC आपको दिया जाएगा is it clear then यह block credit है यह section 16-2 की conditions है section 16-2 की conditions है ठीक है उसके बाद में GST paid on health insurance policies general insurance हो यह health insurance हो यह block credit में आता है इसका ITC आपको नहीं मिलता है पर मैंने इसका एक exception पढ़ा था अगर insurance under the statutory provision होगा and it is compression by the statutory law तो फिर इसको ITC दे दिया जाएगा यह case में ITC नहीं मिलेगा दुसरी बाद payment made to contractor for construction of क्या top quarter construction आपको याद होगा works contract for construction of any immobile property any immobile property उसका works contract service का भी credit नहीं मिलता है और construction के लिए अगर आपने कोई भी goods और services करीदा तो इसका भी credit आपको नहीं मिलता है लेकिन अगर आपका planter machinery के लिए होगा planter machinery के लिए होगा तो आपको ITC दे दिया जाएगा तो यह case में जाद अगर planter machinery के लिए नहीं है construction of immobile property है construction of immobile property का जो भी आप service के लिए payment करोगे या goods के लिए payment करोगे उसका ITC आपको नहीं मिलता है तो यहां पे भी ITC नहीं मिलेगा answer एक बर चीक कर लो purchase of bus sitting capacity for transportation of immobile from residence to a company and that company ने best purchase की मतला person transportation के लिए motor vehicle purchase किया और motor vehicle की sitting capacity 13 से जादा अगर 13 से जादा है तो कि इसका ITC मिल जाएगा इसका ITC आपको दे दिया जाएगा उसके बाद में general insurance taken on a car used by executive of the company for official purpose अगर आपको block credit याद होगा तो आपको जो motor vehicle की ITC नहीं मिलते है कौन से motor vehicle की ITC नहीं मिलते है जिसकी sitting capacity 13 से कम है उससे रिलेटर तीन फर्मिसेट के भी ITC आपको नहीं मिलेंगे कौन से रिलेटर तीन फर्मिसेट के ITC आपको नहीं मिलेंगे general insurance, repair maintenance and servicing तो कार का अगर credit नहीं मिलता है अरे याज आ रहा है कि नहीं आ रहा है भई यह मैं अगर super 30 मेरा phone ले रहा हूँ तो यह expected आपसे कि आपने मेरा revision किया होगा या खुद अपना self revision किया होगा नहीं तो फिर बेटा जितना आपको समझ में आता है मेरे discussion में उतना cash कर लो क्योंकि आपने देखा हो कि कि यह जो भागवत वगरब बैठते तो लोग ऐसे सुनने जाते हैं जो सुनना पुन्य मिलेगा ठीक है तो कुछ student यहाँ पर ऐसा होगा जाने दिने आर नहीं भी पढ़ा तो सुन लो पुन्य मिलेगा ठीक है तो accordingly पुन्य ले लो तो यहाँ पर ऐसे case में इसका credit मिलेगा नहीं मिलेगा next input purchase but stolen from a factory 1758 एक block credit है goods lost, destroyed कुछ याद है ना stolen okay stolen होगा तो भी यह block credit है इसका ITC आपको नहीं मिलेगा उसके बाद में input purchase was directly delivered to Mr. Joe a job worker and register supplier ठीक है job worker के लिए directly supply किया तो आपको ITC दिया जाएगा इसमें कोई block credit नहीं है बेखो ITC सारे purchase का दिया जाएगा except क्या block तो इसका भी ITC आपको दिया जाएगा और final में एक section आता है 143 जो clearly कहता है कि job worker को अगर goods supply किया plus section 19 19 आपके syllabus में नहीं है लेकिन job worker से अगर आपने supply किया तो ITC दिया जाता है क्योंकि यह adjustment exam RTP में cover थी और मैं थोड़ा surprised था क्योंकि section 19 आपको syllabus में नहीं है और section 143 भी आपको syllabus में नहीं है तो भी उनने यह adjustment RTP के question में पूछी थी तो मैंने का कि मैं भी लेलू अगर गलती से आ जाए तो हम ready है तो job worker को आप जो supply करते है उसके ITC आपको मिल जाते है उसके बात में इस goods purchase from ASHA limited payment is also made but tax has not been deposited by ASHA limited to the government and also not reported in क्या GST यह बहुत important adjustment है rule 37A लगता है तो आपको सम्झा जेता हूँ अगर सामने वालेवे supplier नहीं GST 37 नहीं लगता है उसने GSTR 1 अपडेट नहीं किया तो section 162 के हिसाब से आपके 2B में नहीं आएगा और अगर आपके 2B में नहीं आएगा तो आपको ITC नहीं मिलेगा even though payment वगर हो अपर आपके 2B में आना ज़री ठीक है तो आपको यहां पर ITC नहीं मिलेगा Capital goods used for making outward supply to क्या SCJ units तो SCJ units को supply करना मतलब zero rate supply होता है यह भी RTP में पूछा है तो SCJ, देखो zero rate date act क्यों होता है अगर आपको याद होगा तो पहली बार पढ़ते हैं तो बहुत से बार zero rated supply है exempted supply, meal rated supply बहुत बहुत में पढ़ा लेकिन मैं आपको सच में कहता हो कि अब इतना selected पढ़ना यह last month में यह अच्छी बात है कि आपको इस बाव election के वज़े से exam में अच्छा गासा gap मिल गया है यहनि अब आपको ऐसा restriction ही एक दिन दो दिन आपको अच्छा गासा यह आपका luck समझो यानि क्या है क्योंकि वह पढ़ने में time मिल जाएगा आपको और time मिलने के वज़े से क्या हो जाएगा कि recent पढ़ना है तो आपको याद करने में भी आसान है तो चलो postpone नहीं भी हुआ तभी positive के तरब द्यान दो कब है अगर आपका supply exempted होगा तो आपका supply exempted होगा तो ITC नहीं मिलता है लेकिन zero rate होगा तो ITC मिलता है तो यह case में क्या होगा बटा ITC मिलेगा वहाँ लिए लिए अच्छा what is the difference between exempted and zero rate exempted मतलब there is no liability to pay tax zero rate मतलब भी no liability to pay tax but it is a export incentive समझ मैं क्या export incentive to zero rate just export incentive होता है मतलब उसके ओपर mobile अगर मैं local बचू तो GST है पर यह इसको export करो I repeat इसको export करो तो government incentive देती है उसको कहा जाता है यह exempt नहीं है अगर यह exempt होता तो फिर मैं local बचू यह export करो वह exempt होता but it's not exempted it's a if exported by zero rate export incentive होता है next the statutory obligation मिलेगा statutory obligation वैसे rent a cab और renting अब motor vehicle block credit में आता है समझा है और वो motor vehicle जिसके credit block है आपने ऐसा motor vehicle रेंट पर लिया जो motor vehicle की credit block है तो फिर उसका renting कभी आपको IT सही नहीं मिलता है अब आपने car rent पे लिए तो car का original credit block है क्योंकि car की sitting capacity 13 से समझा है तो अगर आप bus rent पे लिखते हो तो bus का renting का credit मिलेगा है क्योंकि bus की sitting capacity 13 से जागा है तो original अगर आपने vehicle लिया वो अगर allowed है तो उसका rent भी allowed है पर अगर original ही block है तो उसका rent भी block समझा है क्या तो फिर statutory obligation में क्या ITC मिल जाएगा इसका ITC मिल जाएगा last, procurement of certain goods which were distributed as a part of corporate social responsibility very important अभी का amendment है clause at ad किया गया है अभी CSR activity में CSR activity तो CSR activity में आपने कोई भी goods purchase किया तो यह block credit है इसके ITC आपको नहीं लागी यह decision से मैं ना रालू क्योंकि एक तरफ तुम company act में CSR compulsory कर रहो dialogue compulsory कर रहो अब जब तुम compulsory कर रहे हो तो फिर इधर credit भी block कर रहे हो इधर से भी हमको compulsory करना पर रहा है इधर से उदर भी credit भी block कर दिया जा रहा है यह undue hardship है exam में मत लिखना exam में ऐसा मत लिखना कि goods use for CSR activity ITC not allowed I think it's undue hardship ठीक है यह ना लिखना कि इसका ITC आपको नहीं मिलेगा खलिए अब से best presentation अगर आप remark सामने लिख सको तो जाज़ा अच्छी बात लेकिन कभी कभी क्या होता है valuation के problem में आपको particulars value IGST CGST SGST तुहां total बढ़ जाते है तो फिर particulars के explanation में remark लिख दिया तो भी चलेगा यह note number देके table के नीचे भी आपने notes लिखा तो भी चलेगा और most important part for this inter student में यह पहना चाहूँगा कि जो student remark पे practice नहीं करेगा वो GST में अच्छा score नहीं कर पाएगा GST में तुहारे answer से जादा remark लिखना बहुत ज़ली है और जिसको यह remark लिखना आ गया तो ऐसा समझ लो GST में अच्छा score कर लिए ठीक है और यह GST आपको अच्छा scoring करके दे सकता है और इस बार असे जा सकता है ठीक है चलिए और मैंने यह problem में कोशिश क्या किये स्तारी important adjustment जो अभी तक RTP में exam में पूछी ही है सब लिए यह मैंने बिनाय नहीं है यह पूरा RTPO exam के adjustments है अगर यह आगया तो ऐसा adjustment exam में आती है समझ लो और जो amendment हो आज CSR वो भी कवर कर लिया अगर उसके उपर पूछा आते है आप उसमें clear हो दान चलो यह आपने एक question solve किया second case of a debate question number 16 आजए सभी question number 16 पे यहाँ पे answer the following question independently मतलग कोई correction नहीं है can person take ITC without payment of consideration for supplier along with tax question बहाँ अच्छा है अगर आपने अपने supplier को payment नहीं किया तो क्या आप ITC ले सकते answer is yes but payment 180 days में करना पड़ेगा कुछ यहाँ आया आपको अगर अगर अपने supplier ITC ले सकते हो subject to fulfillment of all other conditions invoice issued, goods issued, updation in GSTR supplier has made the payment to the government कुछ यहाँ आगया ITC हम immediate ले सकते हैं लेकिन within 180 days from the date of invoice a person who has taken the ITC has to pay to his supplier value as well as tax अगर उसने 180 days में pay नहीं किया तो क्या ITC reverse करना पड़ेगा yes with interest और वो regain कर सकता है जब वो payment करेगा और regain के लिए time limit applicable नहीं तो कैसे लिखोगे अगर ऐसा question आया numerical question में यह adjustment आगी अगर जैसे उपर numerical question आया adjustment आगी ITC taken on the input from the supplier to whom the payment is not made तो आप ITC लेना पर उसकी note जरू देना कि payment must be within इस सभज में आने क्या now second if part payment of consideration is made by recipient to the supplier then whether full amount of tax can be adjusted first if not then whether it has to be calculated proportionately अगर आपने supplier को part payment किया तो आपको ITC भी partly ही मिलेगा on proportionate basis याने जितना बाकिये जितना payment बाकिये उतना ITC आपको reverse करना पड़ेगा I hope you understood reverse आपको ही करना पड़ेगा answer मैंने सब के दिया आप review कर सकते हो मैं फिर से कह रहा हो कि मैं यहां पर maximum questions cover करके यह सारी adjustment को touch करना चाहोगा ठीक है not third must pay to supply the value of goods and service along with tax within 180 days from the date of issue of invoice still the exception to this rule very good okay 1-2-2-days के payment आपने supplier को करने चीट इसके तीन exceptions है यह वो तीन exceptions में अगर आपने supplier को 1-2-days में payment नहीं भी किये तो भी आपका predict आपका continuous reverse करने की कोई जरुआत नहीं है कोई बता सकता है यहाँ पे कौँ से let's go around हाँ correct पहला वाला RCM मतलब आपने asset supplier से service ली जिसका tax आपने RCM में पे किया है मतलब आपने GTO से service ली I repeat आपने GTO से service की तो अभी मैंने बता है कि आपको TD करना परते है और इसका credit में मिलता है समझे आपने डारेक्टर से service ली आपने government से service ली आपने lawyer से service ली कुछ याद आया नहीं तो आप उसको pay भी करेगे उसका credit भी लोगे और उस supplier को invoice का payment within 180 days में करने की ऐसी कोई जरुबार नहीं आपका ITC continue रहेगा RCM दूसरा schedule 1K transactions schedule 1K transaction without consideration वाले समय लो यहाँ पे Gujarat branch से मुझे stock transfer हुआ Gujarat branch से मुझे stock transfer हुआ तो वो GST लगा के देगा yes or no और यहाँ में उसका credit लोगा और यहाँ payment करने की जरुबद नहीं क्योंकि यह stock transfer है समय आए payment करने की जरुबद नहीं तो तुम्हे वाले जरुबद नहीं भी किया तो भी तुमको ITC दे दिया तो शूद वन के transactions without consideration और इस वाला बड़ा important है पेमें टू 3rd person पेमें टू 3rd person अगर आपको section 15 याद होगा value of supply तो इस value of supply में section 152 section 15 151, 152, 153 152 में addition addition में A, B, C, D, E कुछ याद आएगा A, P, D, E A, Taxes आपकी value में Taxes add होते कुछ याद आएगा B, 3rd party payment supplier supplier and recipient supplier ने goods खरे लिया supplier ने goods खरे लिया और इसने supplier की भीयाब पे 3rd party को पे किया तो इसने vanity days में पे किया पर supplier को पे लिए supplier के अगर 3rd party को पे किया होगा तो भी चलेगा आपको ITC reverse करने के जरुआ नहीं I hope you understood और तो यह 3 exceptions याद रहेगा आपको इंजाम में यह exception numerical form में MCQ में पूछ सकते है या फिर यह exceptions जो है आपको objective type questions में भी पूछ सकते है Next What is the time limit for taking ITC and reserve therefore क्या time limit आपको सीगे अरे भाई साब यह limit मर भूलो अगर इस financial error में आपने कोई transaction का ITC नहीं लिया होगा financial error ले लेते है 22-23 और कोई transaction का ITC आपने क्या नहीं लिया होगा तो डरो मत कोई reason से नहीं लिया होगा शायद invoice नहीं आया या फिर late आया 2B में late update हुआ समझ में है क्या या कोई भी reason के वज़े से आपने ITC नहीं लिया होगा तो भी डरो मत आप subsequent financial year के 30th November 30th November date of filing annual return whichever is earlier आप कभी भी ITC ले सकते हो इसलिए अगर हम 4th का answer देखे तो 30th November after the end of financial year annual return whichever is earlier आप ले सकते हो हाँ अब यह वाला point यार होगा there is no time limit for re-availing the क्या ITC अब re-availing की case आगे कवर होगी तो ठीक है otherwise मैं समझागे था हूँ पूरे ITC चैक्तर में re-gaining और re-availment day situation है regaining, re-availment पहले हमने reverse कर दिया और बात में लोगए एक है 180 days का अब हमने 180 days का से data invoice अब क्या करना पड़ता है reverse और जब हम take कर देंगे किसको supplier को उस month में वापस regain हो जाता है ITC तो जो month में हम pay करेंगे supplier को supplier को हमने बहुत फाल बात पे किया तीर फाल बात पे किया अरे समझना है क्या अरे समझना है क्या government कहती है कि जो nohender 30% nohender cut हमने limit दिया हुआ है वो regaining को applicable नहीं होगा मतलब तुमने आप तुमारे supplier के साथ जगा चाले है तुमने वादेगे payment नहीं किया तो जब तुम पे करोगे तुम ITC लेड़े ITC लेड़े yes or no मैंने इसमें अभी client आया था जज़ बात नहीं के इसले दो तक जए बंदेगाल का ITC था यहां पर बच गया कि 21-22 का ITC था उसने ITC ले लिया था और वो ITC लेने के बाद कुछ के वगे से उसने reverse कर दिया reverse करने के बाद यहां पर अभी 23-24 में उसने supplier को payment किया तो पिर time limit applicable है अगर तुम रिवर्स कर दिया था यहां था यहां था तो पिर time limit applicable है अगर तुम reverse नहीं करते तो फिर तो time limit चले गए उसके तो बंदे में reverse कर दिया था ITC और अभी वो case जीता है 23-24 में तो अभी case जीता है तो मैंने जो reverse किया था ITC अभी हमने लिया claim तीन करल का ITC था और वो reverse हुआ अगर रिवर्स नहीं होता और जगा यह से जगाता तो time limit चा चुके था time limit चा चुके था तो reversal होगा तो ही time limit applicable नहीं है और दूसरा आपको बता देता हो rule 37-a 37-a बता देता हो जो supplier से आपने खरीदा समयलो मैंने यह mobile खरीदा जो supplier से मैंने खरीदा उस supplier ने इसका GST payment government को कर देना चाहिए अगर उस supplier ने इसका GST payment government को नहीं किया तो मेरा ITC reverse होगा सर इसमें मेरी क्या गल्टी government करती है गल्ती है या नहीं है वो हमें नहीं बता तुम्हारे supplier में payment नहीं किया हम तुम्हारा ITC reverse कर देगे उसमें section 40 कहता है कि जब आप खरीदेगे तब आपको पता नहीं चलेगा कि तुम्हारा supplier पे कर रहा है या नहीं पर करता है तब आप credit provisional basis पे लेलो पर जब आपया पता चलेगा पूसने government को पे नहीं किया आपकी reverse liability आजएगी और वो reverse liability rule 37a के इसाफ साही अब rule 37a कहता है कि supplier ने पे किया कि नहीं किया यह decide होगा उसके GSTR 3B से क्योंकि 3B fine नहीं हो सकता without payment अर्या है ना तो अगर supplier ने GSTR 3B नहीं दिया होगा क्रडिट पढ़ा होगा है उसमन का 3B supplier में नहीं दिया होगा तो आपको immediate reverse करने की जबद नहीं है government कहती है आपका supplier को अम time देखे तो आपने जो क्रडिट ले लिया वो continue रहेगा अगर उसमें अगले साल के सप्टेबर इन तक सप्टेबर इन तक अगर इसने 3B फाइल नहीं किया तो मुझे प्टेबर होने के बाद November तक reverse कर देने पड़ेंगे September होने के बाद November तक reverse कर देने पड़ेंगे कितना time दिया मुझे इसमन का 3B नहीं दिया तो इमिजिए reverse करना है तो subsequent financial year के September इन बोला है अगर मैं reverse कर दिया और भाद में इस next review दिया तो क्या मैं Rehabil कर सकता हो हां मैं Rehabil कर सकता हो जिसके लिए कोई time limit applicable नहीं है I hope you understood तो यह 2 reverse Rehabilment की केसे से इसके लाओ कोई भी Rehabilment की case नहीं है और यह 2 Rehabilment case को time limit applicable नहीं होगी चलो ठीक है तो चलो फिप नमर पाहरो Bubla and Brothers is exclusively engaged in making exam supply अच्छा, exclusively क्या कहा है? exam supply and there is not registered in the GST on 1st October, the exemption available on its goods gets withdrawn on that day, turnout of Bubla and Brothers was 45 lakhs examine the eligibility of Bubla and Brothers for availing क्या ITC एक मिनट, यहां पर Section 18, Section 23 Section 23 और Section 22 तीन section का reference एक साथ आता है Section 23 कहता है कि अगर बहुत अच्छा case है और यह RTPP में पुछा है adjustment मैंने इसमें cover कर लिए Section 23 कहता है कि अगर आप exclusive exam supply कर रहे हो तो आपको DFT में registration लेने की कोई भी जरूबा नहीं है irrespective of तो आपका tenor 500 पर होने दो पैसे जरूब लिमिट 20 लाक है Goods की case में कुछ cases में 40 लाक है Yes or No पर आपका tenor 500 पर होने दो अगर आप यहां पर एक्स्टीज भी exam supply कर रहे है जैसे कोई हॉस्पिटल है ब्रहा हॉस्पिटल ले आप रहे हैं और के टोन पर होने हैं लेकिन healthcare service exempt है DTC डगल आपड कुछ याद है Diagnosis, Treatment, Care on illness, injury, deformity, pregnancy कुछ याद है in-recognized system of नहीं से exempt है, healthcare service exempt है यह healthcare service totally exempt है तो ऐसे situation में वह hospital का passable time अगर उसको GST में registration लेने की जरुआ है नहीं पर वह exclusive exam सप्ला होना अची लेकिन अगर उसके साथ आपका taxable का flavor लेगा यानि अगर समझ लो आप exam के साथ taxable भी कर रहे है तो फिर threshold लग जाएगा फिर threshold रहेगा जब तक bachelor हो तक तक कुछ भी करो GST में registration लेने की जरुआ होती है पर जैसे bachelor नहीं रहे girlfriend हो गई, शादी हो गई फिर aggregator तो आप जिब्यदार ही आती है ने विटा है अरे है ना फिर क्या मतलब जैसे exam के साथ यह नेल के सा taxable का फ्योड़ा है 20 lakhs का restriction लगा और restriction लगते ही है जब तो जब तो कोई restriction नहीं जैसे ही कोई साथ में आ गया GST का 20 lakhs का threshold लग गया अगर यह सुवज में आए क्या तो ऐसे case में अगर आप exclusively exam supply कर ले तो आपको GST में registration लेने की कोई जरुवाद नहीं अब वो क्या कह रहा है कि पहले आप exam supply में थे तो पहले मैं exam supply में था मैं unregistered भी था मेरी जिंदगी अच्छी चल रही थी मुझे कोई परिशानी नहीं थी फिर मेरा exemption 45 lakhs सक मैंने GST में कोई registration नहीं कर रहा था फिर एक दिन क्या हुआ एक दिन government ने exemption withdraw कर लिया और withdraw कर लिया तो अब क्या मैं liable to registered हूँ क्या मैं liable to registered हूँ तो मुझे registration करना पड़ेगा अब देखो क्या हुआ यह जो नहीं exam supply था और फिर taxable हुआ और हम unregistered से क्या हो रहा है registered इसको कहते है transition switching इसको कहते है switching यहाँ आता है section 18 section 18 में core situation है A, B, C, D A कहता है अगर आप unregistered से registered होते हो और 30 दिन में apply करते हो तो आप stock का ITC ले सकते हो input के कुछ यादा है क्या यानि जिद दिन आप switch हुए उसके preceding मे input का जो stock होगा उसका ITC ले सकते हो capital goods का नहीं ले सकते है या आप voluntary registration लेते हो तो जिस दिन RCI उसके पहले दिन अगर कोई stock होगा तो stock का ITC ले सकते है composition scheme में composition scheme में अगर आप CL से normal scheme ना आते हो QCL में होगे था आपको ITC नहीं दिया होगा पर flow rate से किसमें आते हो नार्मल में आते हो तो पहले दिन जो input का स्टेरा उसका भी ITC मिलेगा capital goods का होगा I repeat क्या capital goods होगा तो 5% per quarter reduce करके आपको ITC दे दिया जाए या जोगा तो अच्छी बत नहीं तो पुन्य मिलेगा ठीक है या decloss था अगर आप exam से taxable में आते हो I repeat क्या आप exam से taxable में आते हो तो आपको input का भी मिलेगा तो CL और exam का फाइदा क्या बताएगा CL से normal या exam से normal में आते हो तो आपको input के वर भी मिलता हो capital goods का में मिलता हो 5% reduce करके section 18 में लेकिन तो आप under registered से registered में आते हो रजिस्टर में आता हो और exam से normal में आता हो अगर ये case किस में ले लूँ अगर रजिस्टर की रजिस्टर में ले लिया तो सभी inputs का ही मिलेगा और अगर ये case में ले लिया तो input as well as capital goods reduced by 5% per quarter तो आपको calculation नहीं करना है आपको सिर्फ बताना है कि case किस का है 18.1 मतलब unregistered to registered है तो यहां CVS में हमारे IC institute में interpretation लिया हमारे institute में लिया कि इसको to registered to register I repeat क्या exam को taxable नहीं रहे वो case किस में जाएगा unregistered to registered और अप्लाय करता है कितने दिन में अप्लाय करता है तो उसको त्रिफ इंपूट के credit मिलेंगे उसको capital goods के credit तो जब दो situation और लाप होती है कौँसे दो situation और लाप होती है unregistered से registered और exam से taxable तो you have to apply unregistered to register यह point important यह RTP में सवाल पूचा गया था यह मैंने आ-कवर किया then यह clear वा सभी को yes or no तो capital goods के credit मिलेंगे okay हाँ पर मैं अपने institute पर interpretation बता रहा हूँ कि अगर institute यह वां interpretation ले रही है कि class A 18-1-A और 18-1-D में overlapping होता है तो you must have to apply 18-1 you are correct मैं यह नहीं कहोगा पर यहाँ पर interpretation overlapping में एक आलिया है unregistered to register तो मैं तो messenger इंस्टूट का message आप तक पहुचा रहा हूँ थेक है now next 6th number what is the ITC entitlement of newly registered person question कितना trickier newly registered person मतलब क्या कि पहले तुम unregistered थे unregistered होगे तो आपको input के stock का ITC दे दिया चाहेगा input lie in stock, input in semi-finished goods and input in finished goods input का मिलेगा stock का ITC प्रिशिदिदिदे के प्रिशिदिदिदे का होगे जिस दिन switch होए उसके प्रिशिदिदिदे के जो stock होगे तो इसका ITC दे दिया जाएगा condition here रहेगी, you must apply within 30 days for registration, अगर 30 दिन के अंदर आप registration के लिए अप्लाइ नहीं करते हो, तो stock का ITC नहीं मिलेगा, when you are liable for registration, is it clear, okay, तो यह इतने points आपके कार हो नहीं थी, next, A.V. a registered person was paying tax under composition scheme, आपको 30th July, however with effect on 31st July, A.V. become liable to pay tax under regular scheme, is A.V. eligible to any ITC, yes, composition से normal बाया, तो normal बाया, तो वो जो प्रिसीदिंदे होगी, प्रिसीदिंदे मतलब कान सा, 38th July को, जो input का stock होगा, और capital goods, reduced by 5% per quarter, ITC, ITC reduced by 5% per quarter, okay, तो उतना वो credit ले सकता है, input as well as capital goods, Now, 8th number, Manta sales trade in exempt goods and provide taxable services, exempt goods, service taxable है, it is registered in the GST on 1st October, the exemption available on the goods get क्या withdrawal, Analyze the scenario and determine the eligibility of Manta sales for evaluating ITC, even if any input or capital goods, पहली बाते मैं बता दू, ये situation और बाबला के situation में क्या difference है, और बाबला के situation में एक्सक्राइशन ने गोलाता है, exam supply में, इसलिए उसने registration ही नहीं लियाता, इसलिए वो और लाफ हो गया, किसके साथ और लाफ हो गया, Unregistered to Register, और exam to taxable, इसलिए हमने कौन सा Interpretation लिया, Unregistered to Register लिया, Is it clear? लेकिन यह होना पो रहा है कि नहीं, क्यों क्योंकि ये exam as well as taxable, ये बैक्समर में नहीं है, और कि इसके साथ कोई है, तो restrictions लगते हैं, ठीक है, तो है बैसे case में, यहाँ पर जो है, तो ये प्योर लिक सर्विस किसका रहेगा, इसलिए ग्जम का taxable है, तो इसको इंपूर्ट के stock का, as well as capital goods का भी ITC दिया जाएगा, reduced by 5% per court, समझ में आये क्या, तो इसके बाग में, 9th number, और रजिस्टर परसंट बहुत ही अच्छा questions, मतलब, यहाँ पर मैंने बनाया कि जिसमे सारी आपके parameters करो, और जितने भी adjustments RTP में, और जितने भी adjustments questions, examination questions सब आगे इस कहता है, इसके beyond कोई adjustment ने पूछ सकते section 18 पर, जितने parameter से सम ले लिए, यह समझ में आये क्या, जब, इसके बाग में, रिफ्टर परसंट ट्रांसफर इस business to another person, रिफ्टर परसंट ट्रांसफर इस बिजनेस बेज दिया तो तुम्हारा अनुटिलाइज ITC, नया परसंट, मतलब, जिसको भी ट्रांसफर किया उसको shift हो जाता है तुम्हारा ITC, provided that, एक condition है कि आपकी सारी liabilities उसने accept कर लीचे, अगर आपने capital goods, जिसका ITC लिया हो है, वो आपने supply कर दिया, अगर आपने capital goods supply कर दिया, second hand goods supply किया हो, समझ लो, ओकी यह laptop है, मैंने capital goods है, मैंने ITC लिया और यह laptop मैंने बेज दिया, यह laptop मैंने इदर दिया, तो lawyer कहता है, कि no doubt you made a supply for consideration, इसके उपर GST आएगा, लेकिन government ने section 18.6 में कहा है, कि जब capital goods है plant and machinery आप बेचोगे, जिसके ITC आप ले चुके हो, तो उसकी transaction value का GST, या IPC minus 5% per quarter, whichever is high, इतना pay करना पड़ेगा, यादर है यह provision आपको, यह provision इसलिए है, क्योंकि लोग क्या करते है, planning करते है, बना भी करेद लिया क्रोहरों का, क्र्ड़ीट ले लिया और सस्ते में किसी बेज़ दिया, खर्ड़ीट खागए, अर्सस्ते में बेच के सम्मझ लोग्युकी, मैंग लिपॉप है, मैंने 10 लाग काा लिया, उसका क्रड़ीट भी लिय और 5,000 भी च्र्थ्यार में बेज़ समझ मैं क्या, उतना आपको देना पढ़ेगा, इसके ओपर question इस बात 18-6 पे आ सकता है, क्योंकि अभी तक 18-6 पे कभी भी question नहीं पूछा, तो आ सकता है, ठीक है, चलिए, ये question हमने देख लिया, अरे, मज़ा रहा है ना, सारी adjustment हम कवर कर रहे है, तो ये पढ़ने का एक अलग ही approach है, मतलब वो regular chapter, number of pages, और number of pages में भी आद का करते हो, तो आपस बात पर पर पूर्वर आपको देखते हो, याने, मतलब आपको पता है, कि दो ही पेज हुए, तो देखना कितना बाकी है, ठीक है, तो यह approach से पढ़ो, वो अलग आपको छोड़ कितना बाकी है, Okay, question is low, important adjustment देखो, क्या करना चाहिए, calculator देखो, remark लिखते देखो, यह बहुत अच्छा remark है, यहाँ पर वाइडिंग्स अच्छे है, यहाँ हमारे points करो होने चाहिए, बस जादा यह practice करोगे, और subject में, उतना आपका help होगा, including theoretical subjects, ठीक है, चलिए, अब आजाओ, यह question है, यह मैंने अच्छे कासे questions लिए, सारे adjustments मैंने इसमें cover की है, यह आप writing practice में लोगे, आज गर पी जाके आप लिख के देखो के, यह question, 17 as well as 18, Mrs. Gray, a registered taxable person and a regular scheme, provides following information in respect of the supplies, during the month of क्या, April, Interested Supply of the Goods, Interested बुलाई, मतलब क्या लगता है इच्छे, कितना 1 लाग, Interested Supply of 500 packets of detergent, at the rate Rs. 400 each, along with the plastic bucket, of Rs. 100 each, with each packet being a mixed supply, the rate of detergent, 18, detergent के साथ plastic bucket भी दिया, वो रहता है नो, छोटा सा plastic bucket आता है, rate of GST on detergent is 18% and plastic क्या, 28%, तो कौन सा rate लगेगा, 28%, अबसल यह inward है और outward, ले भाई साब, पुरी रामायन पढ़ लिए पता ही नहीं कौन राम को नहीं, अबर है ना, supply बोला ना नालाई को, interstate supply बोला है ना, ओके तो यह क्या है बता, outward है, यह भी क्या है, outward, ठीक है, नाँ, supply of online educational journals, to message, pinnacle, or private coaching centers, providing tuitions to students, or class 11-12, being interested सकता है, यह भी, outward ही है, लेकिन आपको educational service का एक exemption पढ़ाना चाहोगा, education service में ऐसा है कि, अगर आप educational institution हो, मतलब और उसको online periodicals और journals प्रोवाइड कर रहे है, तो उसको क्या है बेटा, examination, लेकिन वो से colleges और युनियर्स प्रीज कोई है, अगर आपको यह भी बोगा तो कुशिश करना, तीन services इ स्कूल को दीतो exam, transportation, outdoor catering, online periodical journals से college इसको दिया तो exam, और examination और admission वो किसी को भी दिया तो भी exam, EI को, किसी को मतलब कोई भी EI को दिया, EI मतलब educational institution, ठीक है, तो यह बताँ, यह college इसको service दी गई या, यह pride को दिया, तो क्या यह taxable रहेगा, हाँ, taxable रहेगा, उसके बाद में, next, Mrs. Gray has also received, received मतलब क्या रहेगा, invoice, following invoice supplies, interest rate supply goods, out of which invoice for the goods worth 20,000 is missing, and no other tax paying document available, तो मतलब, तो कितना मिलेगा, 70 minus 20, कितना मिलेगा, 50, तो कितना मिलेगा, उसके बाद में, repairing of best, with a sitting capacity, 20 passenger, 20 passenger motor रहेगा, ITC मिलता हैगा, तो फिर उसके रिलेटेट चार सर्विस का भी ITC मिलेगा, कौन सी चार सर्विस, repair, maintenance, insurance, repair, maintenance, insurance, servicing, और renting, तो मिलेगा किया और renting, तो क्या ये रिपेरिंग्स बाद का ITC मिल जाएगा, क्या, मिल जाएगा, details of opening balance of ITC आपको दिया गया है, CGST, SGST, or IGST, following additional information is provided, rate, in respect of all indoor outwards, applied, 18%, पर उसमें एक highest rate वाला भी है, दान रखना, 28% वाला, तो कि बाद में, वाला भी है, ये फुल्फिल है, बाद में आपकी condition, याद करने है, निया खोशिश बद करो, हमन आ बोल दे, बुल्द सब फुल्फिल होगी, अब condition काती सर, वो था न, इंवैस आजाना चाहिए, टुभी में अपडेट हो जाना चाहिए, तो अब यह केस में आपको बिला नेट GST लाइबिलिटी कैसे निकलती है अगर आपको पता है तो आउट्पूट टैक्स लेस्ट इपसी क्या है Nejet GST प्लस आउट्स की मगा तो आउट्स समझ में आगा हैं क्या इस तरह से आउपको पहले आउट्पूट टैक्स का टेबल बनाना पड़ेगा फिर क्या ाइटीजीमना पड़ेगा तो आपके टेबल कितने हैं अब इसमें इंट्रास्टेट और इंट्रस्टेट दिया हुआ है, तो इसका मतलब आपको IGST, CGST और LGST, और ITC में इनर कलम में क्या, IGST, CGST और LGST निकालना पड़ेगा, ओके, फिर आप credit use करोगे, IGST का credit, IGST में अगर बज गया तो इनी प्रपोर्शन, कुछ आता है क्या, CGST का सब्सक्राइब, IGST में बज गया तो, IGST में, लेकिन CGST और LGST Cross Credit अलाओर, नहीं है, मैंने एक्जामपल क्लास में दिया था, आपको एक्जामपल होगा, तो समझे लो, मैं माँ मदर और माय वाइफ, मैं IGST हूँ, अरे कुछ आया है क्या, मैं IGST दोनों का इंटिग्रेटेड मैं IGST में, My Mother CGST, My Wife SGST, हुम तीनों खाना खा रहे है, थोच आदा रहा, हम तीनों खाना खा रहे है, मैं IGST हूँ, मैं अपना कवल ले रहा हो, खुद खाना कहा रहा हूँ, IGST का क्रेडिट, IGST में, और मेरे को और शार रहरा है, तो यह GST का credit, LGST बे नहीं, और LGST का credit, LGST बे नहीं, अरे समय नहीं चाहिए, IGST बे चलेगा, यह IGST उनको देगा, पर cross credit allowed नहीं है, खुछ यादा रहा रहा आपको, तो यह example मैं ने लिया था, तो ऐसे case से नहीं जाहां कि देखा जाए, हाँ, problem solve करते बग देखो, क्या पहले पर interstate supply है, तो क्या IGST रज़ेगा, presentation बहुत clear होना चाहिए, मैं आपको तो होगा कि यह जो net GST liability का table है, पहले आप output निकालो, output का table बना लेना, फिर ITC का table बना लेना, और फिर last में क्या, net GST liability, अब यहां तीन columns है और particulars है, इसलिए remark यहां adjust करना possible नहीं है, तो notes दो, और notes के reference लिग हो अपर, यह लिग कर देखना, Okay, out of 35 marks, आपको 2 numericals आते हैं, और इस बारत, एक 10 mark आएगा, और एक 5 mark का आएगा, हो सकता है कि 3 numericals आ जाए, तो output 35, 20 marks आपके numericals में फर्च सकते हैं, 35 कैसे 50 होना चाहिए, 15 marks का MC क्यों है, आप इमाजिन करें, 35 में से, अगर 20 marks के numerical presentation में आ गए, तो आपके remark पे और adjustment पे marks है, जो आप सोचते हो कि 50 marks थेरी है, GST, इतना बहुत थेरी पढ़के जाना है, वाईस आप numericals में अपर remarks लिखते आ गए न तो enough है, 20 marks के, बाकि 15 marks का आप handle कर लोगे, तो मैं बस इतना ही कहना चाहोगा आपको, okay, यहाँ पे, यह numericals, मतलब मैं आपको यह कहोगा, प्लस मेरा जो एक आकरी गाला chapter है, computation of GST, जो मैंने इसमें भी लिया है, questions लिया है, वो भी present करके रहता है, उस पर भी ऐसे, गुस टाइप के question 10 mark के आता है, आपको 10 mark के लिए आएगे, ठीक है, तो चले, तो अगर मैं पहले के तो, अब लिखना कैसे, जब भी आपको इस तरह से value दी हो, तो value का एक column आपका बनना ही चाहिए, ठीक है, पहले IGST पर, फिर CGST और HGST, यह आदत ही लगाते हैं, तो इसमें, पहला IGST, दूसरा interest rate supply, यह 28% से आएगा या 18% से आएगा, highest rate 28% से आएगा, highest rate लगेगा, और के 2,000,000,000 पर highest rate लगा, online educational journals, इस पर GST आपका output tax आगया, ITC, ITC आपको पहले case में तो 20,000 का मिलेगा नहीं, 70 minus 20, यहने 50,000 का मिलेगा, और बस का, यहाँ पर repairing का, इसका मिल जाएगा, पर पहला आपका इंटरस्टेट है, आएगर पहले आपका क्या, इंटरस्टेट है, क्योंकि आपने इंटरस्टेट पर्चेस किया, एगर चेक कोश्चन से अगर 5 मां के लिए आगे, वहाँ भी सिंपल कोश्चन है, छोड़ना, और आपके ऐसे, आपका इंटरस्टेट पर्चेक करता है, तो इसके पास क्या होता है, तो 50-50 पर्च मतलब क्या, IGST में यूज होने के बाद, 50% CGST, 50% LGST, आप 100 भी यूज कर सकते हो, गलायत नहीं होगा, समझे में आया क्या, तो कोई भी रिश्यो में आप यूज कर सकते हो, तो वह वाला अपर्च और ये नोट्स जो आपको लिखना है, मिलका से इसके बाद कर लास्ट क्यूशन, यह सर लो, और फिर, एक इम्पोर्टन जापकर नमारा हो जाएगा, चलो, यह डिसक्स कर लेते, Mr. Pithvir आज, question number 18 पर आ जाओ, Mr. Pithvir आज, register under GST is engaged in supplying services, I have discussed in the table below, engaged in supplying services, in Maharashtra, he has published the following information with respect to a service provider and received by him during the month of February, यह month याज रखना, ITC के chapter में, month बिलको याज रखना, क्यों याज रखना month, क्यों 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 हो सकते, कुछ inputs बाद में आया, तो उसके ITC नहीं मिलते हैं, च्योंक है, Carnatic music performance given by Mr. Pithvir आज, to promote a brand of ready-made garments, okay, यह inward है या outward है, music performance given by Mr. Pithvir आज, out there है ना, और यह interrupted है, music performance दिया, हाँ, exemption है, और वो classical, कुछ यादा है क्या, classical or folk, classical or folk, music, dance and performance, up to limit of 1,50,000, तो यह classical है, Carnatic word है, Carnatic, यह classical में नहीं आता है, तो यह Carnatic क्या होता है, कुछ नहीं, बस classical में नहीं होता है, ठीक है, तो आज यह classical बनी आता है, 1,40,000, तो क्या इसके उपर GST आएगा बेटा, येस, इसके उपर GST आएगा, जुसरा, outdoor catering service available for marketing event, organized for a prospective customer, और outdoor catering service given or ordered, तो अगे ना, question paper में लिख देना है, invert or, इतना confuse करते हैं, आपको एक सथ कभी, outward देढ़ेंगे, नीचे invert देढ़ेंगे, फिल से outward देढ़ेंगे, आपको बाइफरकेट करना है, तो आपको बाइफरकेट करना है, what is outward and what is inward, एक है, क्योंकि दोनों के people अलग बनेगे, outward का tax liability अलग बनेगा, invert का ITC अलग बनेगा, outdoor catering service लिए, for a marketing event, बाइस साथ outdoor catering service marketing event के लिए लिए लिए, तो क्या ITC मिलेगा के नहीं, block credit में आता है, outdoor catering, unless you provide same category of supply, और याद आया है कि निया है, तो इसके ITC नहीं मिलेंगा, no ITC, question में लिख देना वहाँ पर, जितना वहाँ पर आप लिख सको, question paper पर लिख लिक दोपट आपर, so that answer के लिखते वगए आपको पड़ावर याद आजाएगा, no ITC, उसके पाद में, service of transportation of students provided to, provided to, okay, सुभाशकर college providing education as a part of curriculum, for obtaining recognized qualification, एक मिने, वो recognized qualification प्रवाइब कर रहा है, और उसको, उसके service लिया, service दे उसको, service of transportation of students provided to, याने service दिया गया, service दिया गया, transportation service अगर school पर पर देते है तो यह एक सब देत, अरे आया है ना, transportation service अगर, school पर देते है तो यह एक सब देते है, school को भी आया यह college को को, तो यह होगा, अरे recognized college है, यह ना आता है, तभी exemption नहीं मिलेगा, क्या है यह taxable होगा, yes, outward है, और taxable है, उसके बाद में, legal service available for official purpose for an advocate located in क्या बुजगत, एक मेंट, अवेल बुल है, अवेल बुल है, इनवर्ड है, ओके इनवर्ड है, और legal service लिया उन्हें, advocate से लिया, हम registered person है, business entity है, यहाँ आपका presentation बड़ा important है, यहाँ RCM में tax आएगा, तो पते आपका ऐसा हैगा, जब आप net liability निकालोगे, तो ITC में भी लोगे, समझना है, आपके ITC के table में भी आएगा, और net liability के नीचे, RCM भी आएगा, net liability के नीचे आपका RCM में भी आएगा, आपको दुने impact आएगा, ITC के table में भी आएगा, और RCM में भी आएगा, service provided to wealth bank, as a business correspondent, with respect to accounts in branch, or bank located in urban area, service provided to, as a business correspondent, as a business facilitator, as a business facilitator, I repeat, as a, और यह मत समझना कि मैंने आपके सारी situation, मैंने बहुत से वेगा बाखी बच्चे भी situation ले लिए है, हमने अब दोखो, direct selling agents, उसके बाद में insurance agent, उसके बाद में business facilitated, business facilitated service होती है, और वो bank को होती है, तो river charge होता है, business facilitator होता है, correspondent service to bank, river charge में नहीं है, तो यहां river charge नहीं है, forward charge लगेगा, yes, और यह forward charge में tax हाएगा, recovery agent service provided to a car dealer, very good, recovery agent RCM में आता है, पर recovery agent to bank होगा, तो RCM में आता है, यह bank को और private car dealer को है, तो यह RCM में नहीं क्या forward charge में आएगा, yes, और हमको ही tax देना पड़ेगा, general insurance taken on car, sitting for you, used for official purpose, general insurance service taken, मतलब यह outward नहीं है, inward है नहीं, outward नहीं, it's an inward, inward है को क्या होगा, एक मिनद, आप ITC की बात करें हैं, लेकिन यह block credit में जाता है, क्यों block credit में जाता है, क्योंकि चार services, ऐसे नहीं प्रेकल कर लिए, जिसका credit नहीं मिलता है, तो इसका भी credit आपको नहीं मिलेगा, चलिए, तो यहां इस तरह से हमने यह देखा, भी solve परके देखना है, discuss कर लिया है, इस तरह से पूरा ITC chapter हमने यहां पर aim किया है, done, तो हमारा next topic होगा, value of supply, value of supply में question number 5 पर आजाएए सभी लोग, value of supply में question number 5, ठीक है, question number 5 में, यहां पर question देखें, XYZ Private Limited has supplied machinery to ABC Private Limited, supplier जो है XYZ Private Limited है, और ABC Private Limited को machinery यहां supply किया जा रहा है, it provides the following particulars regarding the same, price of the machinery, exclusive boxes and discount, यह दिया रहा है, the discount is allowed 3% of basic price, and is shown in the invoice, now third, tax livid by municipal authority on the sale of such goods, paid to one of the vendors by ABC Private Limited, in relation to service provided by vendors to XYZ Private Limited, next, packing charges, not included in the list price above, paid charges for delivery of a machine, ABC Private Limited delayed the payment of said, and paid an interest to XYZ Private Limited, including GST 18%, subsidy received from NGO directly linked to the price, next, subsidy received by the supplier from the state government, next, XYZ Private Limited offers 2% total discount on the lease price after reviewing the performance of ABC Private Limited, discount was not known at the time of supplier, next, XYZ Private Limited provides additional discounts, 1% year in based on additional purchase of the other machinery, or the adjustment made at the end of the financial year, without any changes in individual transaction, XYZ Private Limited collected TCS under the provision of income tax act 1961, Determine value of taxable supply made by XYZ Limited under GST law, this is the value of supply question, question number 5, I have tried to do that in this question, maximum important adjustments will be covered, but I will suggest you so much, that this is a chapter, in which many numerical questions you have solved, maybe 2, 3, 4, from the questionnaires, to do this chapter, because one question is in this chapter, the value of supply area, so now we will discuss the adjustment on the discussion, but, there are other questions, you will try to solve the questionnaires, especially, backward calculation, backward calculation, that means, that you have included, and you have decided to add, that you have already included, that you have to add, that you don't need to add, or that you don't need to reduce, that you have to use, so, some questions, which you have to do in the RTP exam, which you have to do in this chapter, like ITC, value of supply, this time, the place of supply, questions, 100 percent, which we will talk about, and if you will have a transition batch, then, most of the questions, covered, that you have to present, how to do it, because, the whole examination questions, are not in place of supply, so, with the batch, most of the questions, covered, which I have to provide regular batch, session, which I have to provide, now, one adjustment, here, here, value of supply, here, first, list price of the machinery, if you have value of supply, then, section 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, non related, &íamos, sums, 15, 15. 15 15 15 10 15 15 15 16 15 15 15 तो पहले है कि आपकी जो ट्राजिक्शन वाल्यू है, एक्षोर प्राइस वही वाल्यू पर आपका असस्मेंट होगा इसलिए मशिन की वाल्यू उन्हें कितना दिया 2,50,000 अब इसमें एक रहाम रखें यह मशिन की वाल्यू उन्हें कि एक्स्कूउजिव ट्राइस अन हमें दिसकूउलशिव धसक norm подход शिलिव धसकूंट मतलब धिसकूंट के इपक्ड़द इस मशबड़ में उन्हें नहीं ली ए है तो आपको इसके इंपाक लेना है इसकोंड के इसकूंट के चलिए और गिवन अदे टाइम आप सप्ला है, तो सेक्शन 15.3 उस डिस्काउंट का डिडिक्शन लालाओ करता है, बट इट शुद बी गिवन अदे टाइम आप सप्ला है, तो यह बिफोर सप्ला है, ठीक है, तो ऐसे सिचुएशन में जा तक देखा जाए, तो यहाँ 7,500 का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, तो 2,50,000 आपकी प्राइज होगी, और 7,500 उसमें डिस्काउंट डिडिक्टिबल है, और रिफरेंस आपको 15.3 A का देना पड़ेगा, कि डिस्काउंट क्या डिडिक्टिबल होगा, उसकी बाद में next, यहाँ पर अजस्म तो मैं आपको यह कहना चाहуखा, principal authority ने यहाँ पर जो है, principal authority ने यहाँ पर tax लगाएा है, section 15.2 A कहता है, section 15.2 A कहता है, कि जो भी tax यहाँ पर लगता है, x-se, gsc, तो वो value में एड़ किया जाएगा, तो क्या यह tax value में एड़ किया जाएगा, yes, तो principal tax में यहाँ पर tax 6000, यह value में add होगा और यह value में add होगा reference आएगा 15 to A का ठीक है उसके बाद में next यहाँ पे paid to one of the window ABC private limited in relation to service provided by window paid to one of the windows by ABC private limited in relation to service provided by window to XYZ private limited मतलब यह हुआ third party payment third party payment मतलब liability किस की थी supplier के और pay किस ने किया buyer तो बायर में ऐसा कोई expenses incurred by the buyer कोवी supplier is liable to pay तो यह third party payment हो जाएगा और 15 to B में इसको add किया जाएगा तो क्या यह add होगा बेटा यस तो यह 2000 भी add किया जाएगा constitution में 15 to B में इसके बाद में next यहाँ पे packing charges not included in the list price extra packing charges लगाएगा तो 15 to C कहता है okay any amount charge including packing and commission okay कोई भी extra amount seller ने charge किया including anything then मतलब क्यों वह optional होगा anything that buyer के request पे किया होगा तो भी भी वह value में add किया जाएगा इसलगे यह packing charges भी add होगा और value में add किया जाएगा तो packing charges बहुत ही simple problem है और मैं कहता हो यह सबसे ज्यादा simple chapter है okay जितना यह आप यह chapter के numerical solve करके जाओगे पहले तो यह chapter लेना क्योंकि आता ही इसके पर question तो value of supply ले लेना ITC ले लेना वैसे में आखरी में आपको sequence बता के जाओगा कि आपको कैसे priority में chapters लेने हैं ठेक है तो यहाँ पर यह 2500 भी add होगा उसके बात में इक्स्ट्रा चार्जेस लगा गए इन रिलेशन तो यॉर supply तो क्या यह 15-2C में add होगे यस यह 15-2C में add किया जाएगा freight charges तो यह 1500 में भी add किया जाएगा देखो ज्यादा दिमाग लेया है नहीं whatever extra charge I repeat whatever extra charge it would be included in the value ठीक है आपको वो value में add करना है ठीक है उसके बाद में next यहाँ पे ABC Private Limited delay the payment and pay interest okay including GST and that क्या 5,000 अब interest pay किया गया interest related 15-2D apply होता है और वो क्या कहता है delay payment of consideration का interest I repeat दोबर क्या delay payment of consideration का interest value में add किया जाएगा no doubt इसका time of supply उस month में आएगा जो month में interest will है लेकिन यह value का पाड़ मोलगा आएगा GST तो हम उस month में pay करेंगे जिस month में interest मिलेगा receive होगा I hope you understood अरे यहाँ आरा है आपको तो ऐसे case में note 0 लिखेंगे और value में इसको add करेंगे और generally interest के case में default assumption होता है it is inclusive of GST चलो इन्होंने यहाँ बोल दिया इसलिए problem नहीं लेकिन अगर नहीं भी इस्या होता है तो भी default assumption हम यह ही लेते कि it is inclusive of GST इसलिए यह value interest कितना मिला आपको 5000 5000 into 100 divided by 118 यह value मिल जाएगी तो into 100 divided by 118 यह आपको value मिल जाएगी और कि तो कितना आपका interest का amount 4 to 37 यह आपका add होगा 15 to D में और delay payment of consideration में उसके बाद में subsidy receive from NGO directly linked to the price अब देखो subsidy के बार में 15 to D यह क्या कहता है subsidy अगर government से मिली तो आपको add नहीं करना है आपको add नहीं करना है लेकिन अगर subsidy government से नहीं मिली अगर subsidy किसे मिली other से तो link to the price होगा तो ही add करना lump sum subsidy add नहीं होती है कुछ याद है आपको तो ऐसे case में subsidy other से मिला NGO से मिला और link to the price है क्या यह value में add होगा yes यह value में add किया जाएगा यहाँ पर 3000 उसके बाद में subsidy institute by supplier from the क्या state government state government वाली subsidy add नहीं होगी ठीक है now next extravisor private limited offer 2% discount on the lease price after reviewing the performance of ABC private limited the discount was not known at the time of supply अब section 15.2 कहता है कि अगर post supply discount I repeat दोट क्या post supply discount आपको मिलते deduction मिलता है अगर वो agreed होगा चाहिए repeat क्या agreed होना चाहिए invoice से connect होना चाहिए और सामने वाले ने recipient ने उसका ITC reverse कर देना चाहिए अगर यह सारी condition fulfill होती है तो discounts का benefit आपको मिल जाएगा अपनी credit note आपको देनी पड़ेगी credit note देनी पड़ेगी उस मन्त में जिस मन्त में आपने discount दिया और वो आपके value से less हो जाएगा तो अब यहाँ पे यह जो discount है जो 1% discount है जो बाद में दिया गया and discount was not known at the time of supply तो यह sorry 2% discount अब यह discount agreed नहीं था यहाँ पे 10-0 discount तो यह 10-0 discount agreed नहीं था not known at the time of supply तो वो situation में जो है इसका कोई भी benefit नहीं मिलेगा उसके बाद में next XYZ private limited provide additional discount additional मतलब secondary discount पहला base discount term ने 3% दे दिया था additional discount 1% है additional discount 1% at the year end based on additional purchase of other machinery for which adjustment is made at the aim of the financial year without changing the individual transaction तो additional discount जो secondary discount है not agreed at the time of supply उसका भी benefit नहीं मिलेगा तो इसका भी कोई benefit नहीं है last XYZ private limited collected TCS under the provision of income tax TCS अगर आपका deduct कोता है तो CBI से clarification है कि TCS यह value से deduct नहीं होगा क्योंकि वो interim ले भी है तो TCS के भी impact नहीं आएगा तो इस तरह से आपकी taxable value आएगी अब मैं आपको बस एक बाद बताना चाहोगा मैंने यह problem ऐसा बनाए कि जिसमें सारी adjustments आपकी करर होनी चाहिए ठीक है लेकिन मैं आपको यह बता दू यहाँ पे कि यह और दो-तिन problems अच्छी problems examination और RTP के problems आपने खुद आज solve कर लेना है यहाँ पे इस ही जाल बएगा इत परंदियत नहीं हो एकदा भी चरूंगे तब यह हमने लिया अब थोगा subsidy से रेलेके आपको discussion करना चाहूंगा समझ लो आपको price दिया है 10 lakhs 10 lakhs price दिया है एक होती है government subsidy और आपने मुझे बताना है कि adjustment क्या करोड़े एक होती है other than government subsidy other than government subsidy अजिम करते है link to the link to the price ठीक है? link to the price अब आपको यह दिया है यहाँ पे 10 lakhs subsidy rupees 2 lakhs तो subsidy जो 2 lakhs है given price is without considering the subsidy मतलब without considering the subsidy मतलब subsidy की adjustment इसमें नहीं हुए है without considering the subsidy मतलब यह total है मतलब इसमें subsidy included है यह excluded और यह दो अब आपको गवर्मेंट से subsidy मे नहीं गवर्मेंट से यह dual बैस क्या उसमें add होगा या exclude होगा exclude होगा क्योंकि ये को total price थी subsidy को consider कि ये भी ना total price अब government से subsidy बिली तो government की subsidy value में consider नहीं होती है तो क्या इसको deduct करेंगा चलो उसको ऐसा लेते है उसको ऐसा लेते है given price is with considering the subsidy मतलब given price is with considering the subsidy मतलब मतलब यह है कि given price जो subsidy को consider किया होगा है मतलब subsidy ये रखते है subsidy ये रखते है तो अगर subsidy ये रखते है और government की subsidy add नहीं होती है इसलिए हम उसमें add नहीं करेंगे कि ये रखते है अर आया ना बस ये अज़ेस्मेंट समभाल रहे बाकी valuation में हम कुछ नहीं है given price is after considering subsidy मतलब मतलब तो सकता है कि total price बारा लाग थी रहा है ना after considering subsidy मतलब कितना price 10 लाग 10 लाग है मतलब subsidy अल्रेडी डिड़क हो चुकी है अब सवाल ये है कि हम government की subsidy add करते है या डिड़क करते है अब अब प्राइट सबसेडी दो लाग रुपए प्राइट सबसेडी दो लाग रुपए प्राइट सबसेडी डोलक रुपए गिवन price आई आया ना विस से सबसेदी किसला थो बुट खेल लिए नहीं अगे जटन्ग अब आपस गिवन प्राइज इस विदाओध करंसेद रिंस अब्लग पहले क्याल गिवन प्राइज इस अब्लुट करंसेदी मतलग तप्षे नहीं ते रखे, अब देखे इनने इत्ता बड़ा अज्जस्मेंट निचे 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 अच्छा यह विटा बीस मिनटी बोला में ने एक गंडा बोलता तो जुमादे दो गंटी बाद तो आबद लगाते, एक बाद फिर से Given Price After Considering Subsidy, मतलब subsidy deduct हुई है, वह नीचे दिया है Government subsidy, तो गरूपन subsidy हम deduct करते है, वह नदे deduct है, thank you को, मतलब हमे कोई अधिस्मेंट नहीं करनी है, प्राइट subsidy, होगी तो थाय करेंगे, क्योंकि वह deduct है होती है, और yes or no, second, given price is without considering subsidy, without considering subsidy मतलब, अभी तो कोई भी impact नहीं दिये, और बोला है कि हम तो 2 लार्की गौर्ण की subsidy मिले है, तो क्या वो total price करने के बाद आएगा, समझ मैं न, तो हम डिड़क करेंगे है, और यह वाली subsidy, given price is without considering subsidy, प्राइवेट सबसीडी है, तो हम प्राइवेट subsidy क्या करते है, आप करते है, वो अज़गी added है, वो अज़गी added है, बस यह एडिया में इसविव आपको इसलिए एक questionnaire में, जहां पर एक काम करना है, questionnaire में, जहां पर भी subsidy दिखा, वाई adjustment बार बार देखना, एक first clause chart बना लेना, ऐसा होगा तो क्या, रैसा होगा तो क्या, यह होता तुम्हें ऐसा करता, वो होता तुम्हें रैसा करता, अरे हाया ना, तो यह subsidy का आज क्या आज ही कदम दरना, confusion ही नहीं होना थी, चलो, तो value of supply का, एक question अपने लिया, इस तरह से हमने इसको complete किया, ठीक है, now next chapter है, next chapter है, जो क्या, registration, sir, यह chapter का सिब नाम ही याद है, बापी कुछ याद ही नहीं आ रहा है, है यह chapter का नाम ही याद है, ऐसा आपको लगता है, आप दो, यहाँ पर मैंने बहुत बड़ी बात कह दिया, जान सुनना, कुछ अब ऐसी situation याद रहेगी, कि, सिफ टाइटल ही आज आएगे, अब तो दिरे दे रहे ऐसी situation आए, कि आप चल रहे, आपको भी नहीं पता चलेगा, कि हम चल रहे, यह जो ऐसा हो, okay, तो, बड़ नेचरल ही आगे, समझाएगा, कि ऐसी situation को आपने कैसे हैंदल करना चाहिए, यहाँ पर, जब कुछ ऐसी चीज़ा आती है, जैसे आभी मैंने एग्जांपल आपको दिया, कि भाई, यह जो चाप्टर रजिस्ट्रेशन है, तो चाप्टर रजिस्ट्रेशन में आपको रजिस्ट्रेशन ही आगे, बाकि कुछ तो गया, दिमाग में नहीं आ रहा है, एटलिस सप्लाई में, तो 718, कुछ तो ढिखता 7107172, कुछ तो सामने आता है, यहाँ तो कुछ भी सामने नहीं आ रहा है, ड़र मत। कुछ चप्टर का नेचर ही ऐसा होता है कि जब situation सामने आती है, तब समझ में आता है कि हमें करना क्या है उसमें के यह एक चप्टर, आरस्तियम वाला चप्टर वो चीट वाला चप्टर ठीक है, एक्जाम के पहले वाला, मत करना एक्जाम है, ठीक है, यह चप्टर ऐसा है, यह होआ, invoice होआ, return होआ, कि जब situation सामने आएगी, तो रहा answer दिमाग में आएगी, उसके भी answer दिमाग में नहीं है ठीक है, इसलिए दिमाग मत, इसके situation सामने आएगी, आपको click होगा, इसमें करना क्या है, ठीक है, चलो, question में आते है, question number 90, ठीक है, आपको बताव कि अगर चक्टर आपके सामने आते है, तो कौन से आते बताएगा, एक दम supply है, वो तो फिवरिट है, एक value of supply है, एक time of supply है, exemption, ठीक है, ओके, मैंने आपके batch में, बावभली की तब्यत करा भूई है, कुषपा की तब्यत करा भूई है, और के दो खोई तो फिवरिए एग्जांपल लिया होगा, ठीक है, उसके base पर exemption याद आ जाते है, ठीक है, उसमें भी एक आदा को कौनर का exemption कुछ लिए तो भी न याद नहीं आए तो खुश होना, यास, नहीं आदा है, ठीक है, यास इतना खुश होना कि बुलकुल याद नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर तो, चलिए, ठीक है, रिच्टब एंटर्प्राइजेस, और सोल प्रप्रेटिशी फिर्म, स्टाटे एर कंडिशनिंग रेस्टो किया विडार, महराश्र, इन न मन्त अ कौं सा, ठीक है, वरिं न कस्टमर आर सो, चुक्पूद अगला प्रप्रेटिंग, नन-Alkoholik बिवरेजेस, इन मार्च, परम, लिकर शॉप इन राइपूर, लिकर शॉप काम अपन किया, राइपूर, उत्राखन, ये उत्राखन वा कॉक्क फूद, नन-Alkoholik बिवरेजेस, इन रेस्टोरें इन माराष्ट, पर्विरें मार्च, सेल अप अलकोलिक लिकर पर इमन कंजुम्शन इन उत्राखन, सप्लाइव टाइपूर, इन रेस्टोरें इन क्या, माराष्ट, एक्स्लिंग, GST, आपका अमर्न दिया गया है, ये चाप्टर के ककॉष्ण, परते रो, परते रो, क्वेषण जब आएगा तब सोचेंगे, ठेक है? डिटर्माइन वेदर रिषव एंपर्वाइजेस is liable to register in the GST law, with the help of our information, अब एक्स्टें से बराबर एंसर हैगा, लाबल to register in the GST law, मतलब क्या? मतलब section 22, मतलब क्या, कि उसने aggregate tenor cross किया है क्या, अरे आया ना, अलों exclusive तो कोई ऐसा exam supply कर नहीं रहा है, यह समझ में आया क्या, तो aggregate tenor उसने cross किया है या नहीं किया है, ठीक है, और जहां तक देखा जाए, अब aggregate tenor, अब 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 अब, aggregate tenor की definition क्या थी, यह आ अब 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 आपको, जो महाराश्टो उत्तरा खन, महाराश्टो तो क्या सकत टोटल लेना पड़ेगा, और जिस दिन तुमारा aggregate tenor cross हो जाएगा, कितना 20 लाइक्श, तो वो केस में आपको, तो दीरे बिस दिन आपको, तो दी आपको 40 लाइक्स का लिमिट है, अगर आप exclusive supply of goods में होगे, क्या exclusive supply of goods में है, नहीं, क्योंकि इसकी restaurant service है, तो यह exclusive supply of goods में नहीं, क्योंकि restaurant service भी दे रहा है, इसलिए इसकी maximum limit 20 लाइक्स ही रहेगी, ठीकि 20 लाइक्स ही रहेगी, हाँ, अगर कोई इससे state में आपकी branch होती है, जो 4 states में आका है, त्री मनी वाला नाग मुझे दिखा, त्री मनी वाला नाग मुझे दिखा मतलब, पिरपुरा, नहीपूर, नाइगर लैंड, मुझे, मिजववद, यह 4 states में होता है, तो फिर आपकी default limit दस लाइक्स लाइक्स होती है, इसी ए तो महराश्टों उत्रा खंड में है, मतलब यह 3 मनी वाला नाग मुझे दिखा, उसमें नहीं थिया, 40 लाग केट इसमें भी आप नहीं आते हो, क्योंकि आप service दे रहे हैं, 40 लैक्स कहा लगता है, जब आप exclusive supply of goods में, तो in short मेरे सामने limit आ रहा है, कितना 20 लाग, 20 लैक्स का मेरे पास turn-off दिया, उनने February और March का, cumulative turn-off देखना है मुझे, तो cumulative turn-off देखना है, तो अब मुझे, February का turn-off low calculator कितना हुआ मेरा, 7 लैक्स, या इसमें taxable, okay, और food atom अगरे बेचे, उसके बाद में, plus 650, plus liquor का भी लेना पड़ेगा, क्यों liquor का लेना पड़ेगा, क्यों liquor का लेना तो बता है, तो बता है, तो टोटल कितना रहा है, इसका sum मिला के March entered, 20,50,000, तो इसका 10,20,000, February में cross हुआ या March में cross हुआ, तो यह कब liable रहेगा, कौन से month में rival रहेगा, March में liable रहेगा, yes or no, very easy chapter, और यह chapter का nature ही ऐसा है, कि जब तो question सामने है, नहीं आएगे, आप उसको solve नहीं करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर कुछ चीजे बहुत बहुत अच्छे से समझ लो, maturity के सा समझ लो, कुछ chapters हर subject में ऐसे होते हैं, कि वो chapter का mapping ही सामने आता है, कि वो नहीं आता है mapping, जब तक question सामने, इसलिए आप अगर इस psychology से exam में जाओगे, कि भई, नहीं मुझे ऐसा याद हमा चीए ना, कि भई, मैं वो देखो कि पुरा mapping सामने होना अचीए, ऐसा possible नहीं है, कुछ आपकी धारना है, गलत जो चलती है, वो आपको गलत व्यू देती है, गलत व्यू से, गलत action होती है, गलत action से सब कुछ गरबर हो जाती है, ठीक है, चीजे कैसे manage करना च मैं आपको बताओगा, और कि हम session के end में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि तुम्हारे action तुम्हारे view से पैदा होती है, view तुम क्या रखते हो, वो बहुत important है, और उससे आने अगा tension होता है, वो tension का source ही तुम्हारा भी होता है, view क्या रखते है, बात करेंगे आगे, I hope, तो ऐस क्या लिका मैंने देखो, section 22 का reference दिया पर, यहां पर यह view develop मत करके 22 याद आना चाहिए, simple way में रखो, यह अविल रजिस्टर पर एग्रिके पैन or exceeds कितना 20 lakhs, रिको, अलाइब रजिस्टर अंडर क्या, GST, बार simple way में, दूसरा, कुस state में 10 lakh है, और 40 lakh की limit यहां पर आपको क state में नहीं मिलेगे, और यह view भी मत रखो कि ऐसा का ऐसा लिखना है, आप simple way में लिख दो, कि भाई, 4th state होगे 3 money वाला नाग मुझे दीखा, वो तो याद या जाएगा, तो महां कितना limit applicable है, 10 lakhs, एक है Puma T-shirt, अरे है ना, Puma T-shirt, तो P for, कोई ज़िए, U for, पित्र आक है, A for, भाराष्ट मत कर देना, महीं गाल है, A for, अरुनाचर, T, टेलंगा, S, सिख, यहां पे भी 40 lakh का limit applicable, नहीं है, आपने अधर मेरा regular class किया है, तो मैंने आपको बहुत अच्छे से simple word में कैसा लिखना, यह सिखा है, मैं अभी questionnaire में, मैं examination, मतलब जो suggested answer इसले लेता हूँ, या फिर मैं अपने questions में, यह, आपने answer इसले लेता हूँ, कि student expect करते है, otherwise मैं बहुत जादा strongly fair में हो, कि simple but all points, you are covering, in your answer, ठीक है, उसके बाद में, aggregate, हाँ, पूरे question में, अगर मैं evaluator हूँ, तो मैं aggregate tenor की definition पहले देखू, दूसरे, aggregate tenor की definition कौन देता है, उसमें क्यों, क्योंकि म पूरा question है, aggregate tenor के base, और 22 में आप लिक रहे हो, कि आपने tenor limit cross कर दिया, चलो, इसमें थोड़ी बहुत आपके गरबड़ी भी, 10,20,40,000 बताते हो, तो इतना को important factor है, नहीं, उसके बाद में, यहां पे, आपने aggregate tenor निकाला, cumulative presentation, आपका presentation कैसा है, तो आपने cumulative aggregate tenor इसमें निक 30 days, हाँ, अब यह वाला point समझता हूँ, हमने उत्तरा खंड का turn-out, सिर्फ aggregate निकालने के लिए लिए, अगर उत्तरा खंड में, आप exclusively non-taxable supply कर रहे हो, कौन सा? लिकर का, तो अगर किसी individual state में, आप exclusively exam supply, non-taxable supply, neal rate supply, या agriculture store इस state में, तो इस state में registration लेने की कोई भी नहीं है, section 23 करता है, वो aggregate time में, और उत्तरा खंड में, आपको registration लेने की कोई भी जरुआ है, section 23 के साब से, यह समझ में आया आपके, okay, तो यह एक ऐसा question मना है, जिसमें maximum parameter 22 और 23 के कवर, यह समझ में आया, चलिए, next, would your answer before if Rishabh Intervizer exclusively engaged in interested supply of food items, only, अगर उपर की इसमें, अगर वो only interested supply of food items में होता, एन उसकी restaurant service नहीं होती, बहुत इच्छा question है, कि अगर उसकी उपर की question में restaurant service नहीं होती, और उसी food item में होता, मतलब food item और liquor में होता, तो क्या आपका answer चिंज होता, तो क्या हमें limit 40 lakhs की मिलती है, या 20 lakhs की मिलती है, उत्तरा खंड में, अब यह बहुत important है, यह, okay, सोच के बहुत, उत्रा खंड में लिकर है, लिकर है तो वहाँ exclusively exams apply है, okay, तो अब में आपको यह point बता रहा है, देखो, यहाँ पर, answer मेने दिया, he is not liable to register under GST, he is 10 or less than the threshold limit, sorry, sorry, second case में, the applicable threshold limit for registration, for ratio enterprises is given in the case of 50 lakhs, as is exclusively engaged in interest rate supplied goods, अब में जो adjustment बताने जारा है, यह बहुत important adjustment है, और मैने जान वुच के हमारे master question में लिए, पहला case, आपको aggregate turn-all लेना है, अच्छा, aggregate turn-all क्यों लेते हैं, कि आपने 10 lakh, 20 lakh या 40 lakh cross किया है, या नहीं, ठीक है, तो आपको aggregate turn-all लेते होग, आपको aggregate turn-all लेते होग, आपने अगर किसी state में non-taxable supply किया होगा, तो वो भी consider करना पड़ेगा, point number one ही सोगा, point number two, कि जो state में अगर exempt and non-taxable supply है, उत state में registration लेने की कोई भी जरुवाद नहीं, अब समझले मैं उत्रा खन में registration लेने की जरुवाद नहीं, अब समझले मैं उत्रा खन में registration लिया ही नहीं, तो फिर जब मेरी point number three 40 lakhs वाली limit रहेगी, समझले मैं goods का supply हूँ, और मुझे 40 lakhs का extended limit लिमिट यूज करना है, I repeat the word क्या, novel limit कितना है, 20, और extended limit कितना है, 40, तो 50 lakhs का extended limit जब यूज करना है, तो उसमें कि मैं goods का supply देखूगा, वो goods के supply में, मैं, okay, what, what unit consider नहीं करोगा, जो unit, जो unit का registration ही नहीं आ गया है, उत्राखंड में मैं liquor supply कर रहा था, अरे yes or no, तो उत्राखंड में liquor supply कर रहा था, तो वा मैंने registration लिया ही नहीं, तो जब मैं, okay, 20 lakhs of 40 lakhs के limit decide करूगा, तो मैं वो unit consider नहीं करूगा, I repeat, वो unit consider नहीं करूगा, जहां मैंने registration लें नहीं है, सबन्याएं क्या, मैंने registration किता रहा था, उत्राखंड में क्यों नहीं लिया, not exclusive 23 लग गया, yes or no, तो वह मेरे 40 lakhs के limit में consider नहीं होगा, क्यों नहीं consider होगा, अब मैं reason बताता हो, बहां से सुनो, lawyer कहता है, क्या था, कि अगर उत्राखंड में लिकन नहीं होता, पूर item होता, तो उत्राखंड के वजएसे मेरे limit 20 हो जाती, क्यों 20 हो जाती है, क्योंकि कोई भी 8 state में आपकी limit 10 है या 20 है, तो पूरा आपका aggregate टैपर वह 10 है 20 पर आ जाता, क्योंकि उत्राखंड में रिजिस्टेशन होनी के वजएसे मुझे सारे रिजिस्टेशन लेना पड़ता, और उसको limit कितना लग जाता 20, यह बिल्कुल CL जैसा है, एक जगा CL तो सब जगा CL, CL मतलब, तो एक जगा नहीं, तो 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 नहीं, तो कुछ नहीं, तो कुछ नहीं नहीं, जान पूरी होती है, आधी अजुरी नहीं नहीं, तो जाओ कर देखा जाए, तो यह बिल्कुल CLS है, अगर तुम्हारा महराज पर में कुन goods supply कर रहे हो, और उत्राखंड में goods supply कर रहे हो, और उत्राखंड में लिमिट 20 लाक है, 40 लाक नहीं है, तो उत्राखंड में लिमिट तुम्हारे 20 लाक है, तो वहाँ जाए रिस्ट्रेशन लेलिया, तो तुमको सब जगा रिस्ट्रेशन लेना पड़ता है, except 23, समझा क्या, except 23, कुछ मेरी बार समझे क्या, last I want to conclude, यहाँ पर मैंने उत्राखंड में रिस्ट्रेशन नहीं लिया, इसलिए में 40 लाग का लिमिट रहेगा क्योंकि उत्तरा खंड का impact महाराष्ट रुपे नहीं आएगा इसलिए मैंने answer दिया है कि अगर वह only fuck life goods है तो उसको कितना लिमिट मिलेगा 40 लाक्स का 40 लाक्स का limit मिलेगा और 40 लाक्स की limit में वो यहाँ पर जो है okay exemption लिए सकता है तो उसका total हाँ हमार answer पर रहे जाता है इसमें इसकी total कितनी आ रहे है 20 लाक्स 50 लाक्स जो 40 लाक्स से नीचे है तो क्या इसको यहाँ पर registration लेने की कोई जरुवत है क्या नहीं ओके चलो यह point थोड़ा critical point है तो फक्त है कि आपको 100% नहीं समझाओ और जितना में आप यह stage पर आपकी ऐसा ही समझो जितना में समझा रहा हो उतना पुन्य मिलेगा यहए है ना, क्योंकि अब आपके पास इतना सा सा पॉईंट प्रॉटे दाना ना ज़वकी ब्ली ज्च पन्हितना सका रहा है ठेक है? नाव नेक्स तो सेकंड नमबर देखो परिशेल इंगेज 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 इन वर्ल सेल कम रिटेल टेदिंग गूर्स इंड़ स्टेट अग महाराष्ट्रा इस अग्रिगेट अणोर दूरिग दूरिं फिनांशाल यह इंट्र शिल यह 9 ले जरुवी हो जाएगा नौर नेक्स रिशेट थर्ड नम्बर देखो रिशेट इंपरवाईजर जिसेंगेज़ इन टेदिंस आपक्साइबल गूंट अल्सर अग्टिंग अजिटिंग अजिटर अग्टिंग इस तरे जिट्पाइबल भी तुछ थे। account and 9 lakhs on the black for principal, both tenors are interested supply, okay, अब देखो जहां पर समझना, कि agent के case में एक explanation है, section 22 में, कि अगर agent अपना भी turnor कर रहा है, come on, agent क्या, अपना turnor कर रहा है, और किसका, principal का, तो अपना turnor plus क्या principal का turnor भी उसके turnor में add किया जाए, और calculating aggregate turn, अब इसमें आपके knowledge के लिए बतादों, अगर agent ये nature का है, जो खुद का invoice देता है, come on, agent अगर ये nature का है, कि जो खुद का invoice देता है, तो उसको section 24 में कंबर से registration है, लेकिन अगर agent खुद का invoice नहीं दे रहा है, तो उसको threshold मिल लाता है, threshold में भी 10,20,20 लाग, लेकिन जो अपना threshold calculate करेगा, तो aggregate turnor में खुद का, plus क्या, principal का, दोनों का turnor consider करेगा, is it clear, okay, I repeat, एक बार मिरसाथ फिर से, अगर agent खुद का invoice दे रहा है तो, समझना है क्या, और अगर खुद का invoice नहीं दे रहा है, तो वो case में threshold मिलेगा, पर threshold में, aggregate turnor जब निकाले जाएगा, तो क्या shift और agent का दे रहा है जाएगा, या principal का भी लिया जाएगा, ठीक है, next, 4. Richard Enterprises start exploring option to sell the goods supplier buying within उत्राखन on a popular electronic commerce platform, e. Vastu store by listing the goods on the sale platform. He approaches you for advice on following issues in this regard, Richard Enterprises wishes to continue his business without registering under GST, since it will enlarge the compliance burden under GST law. Can he supply goods through ECO without obtaining GST registration? You are required to advise him. 1 minute. Okay, Richard Enterprises want to continue business without registering GST. GST, या एक वार करदो, in the month of Feb. In the month of Feb. क्युकि मास में तो इसका turnover रिक्रॉस हो गया था? Yes or No? Okay, in the month of Feb. Since it will announce the compliance button under GST law, can he supply goods through e. Vastu store without obtaining GST registration? You are required to advise him. Discuss the GST implication in case of Richard Enterprises supplies the goods through ECO platform, e. Vastu store. Very important. अच्छा question है. अब मैं आपको ये question बता दू. यहाँ पर. इस बार amendment भी है. मुझे बता, टेर्मस का टेर्मर कितना था? 7 lakhs है? क्या वो unregistered रह सकता था? Yes or No? वो तो liable कद हुआ? March में लाइबल हुआ. तो अन्रजिश्टर रह सकता था? अब आपको बजा दू. Section 24 में. यह इस बार amendment है. आपके लिए भी add किया गया है. तो जिन्नोंने last exam दी थी, उसमें नहीं था. पर अब ये exam से ये applicable करवा गया है. तो यह मैं आपको ये बता दू. Especially, अब ये जो चीज है, याद रखो. ऐसा है कि अगर कोई supplier issue के थूँ supplier कर रहा है. किसको? recipient को. और वो issue, I repeat, वो issue section 52 का issue. Section 52 का issue मतलब? TCS का अद कर देखा. मतलब 9.5 नहीं, 9.5 नहीं. वो issue, मतलब 9.5 चोड़के, जब भी कोई Amazon से supply करो, Clipcard से supply करो, Service supply करो, Okay, worst of case में आते हैं, TCS में. ये सबरी में आया क्या है? तो जोबी कुछ तुम issue के थूँ supplier करोगे, जो PCS करेगा, तो section 24 कहता है, supplier को complete sorry registration लना पड़ेगा. I repeat, किसको? complete sorry registration का मतलब क्या होता है? मतलब आपको threshold नहीं मिलेगा? यानि अग मैं इसका एक चोड़ा सा example लेता हूँ, और मैंने regular class में भी दिया था, शायद ये example से आपको याद आजाए. मेरी एक kazin थी, वोई example लेता हूँ, मेरी एक kazin थी जो सारी बेशती थी, और के शोकियाना ये business करती थी, कुछ याद आ रहा है, और के शोकियाना वो सारी बेश रही है, और ये business कर रही है, अब वो जम सारी ही, तो उसका टरॉर मुश्किल से 2-3 लाग रुपे था, समझ मैं है, तो 2-3 लाग रुपे मुश्किल से टरॉर, क्योंकि शोकियाना business कर रही है, अब वो सारी जो अपना good sale कर रही है, वो Amazon के थूरू sell करना चाहती है, Amazon मतलब क्या, issue, या कोई ऐसा सारी का platform बन गया, जिसके तू वो अपना सारी sell करना चाहती है, अब वो जब वो sell करना चाहती है, तो ऐसे case में पुराना वह ऐसा था, वो आज भी है, पर उसमें एक notification आया है, पर मैं आभी बता दू, और यह amendment पड़की जाना इसके पर question आ सकता है, पहले साथा कि अगर आप issue के थूरू कोई भी goods sale कर रहे हैं, जो TCS कर रहे हैं, Amazon TCS में आता है, clip card TCS में आता है, तो आप issue के थूरू कोई भी goods base कर रहे हैं, जो section 52 के TCS में आता है, तो supply को administration कंता सरी था, मतलब उसका 10-hour मेरे कज़िन का, जो 2-3 लाग के 10-hour है, मैंने उसका GST registration कर रहा है था, क्योंकि किस के थूरू supply था, issue के था, इसका CL यहाँ पर, तो उसको registration करो रहा पड़ा, लेकिन आपे government आते हैं, कुछ small retailer वाले, तहांसो सुनना मेरी बार, कुछ small retailer वाले गौर्वर्मेंट के पास गए, और गौर्मेंट को उनने कहा, यहाँ पर, कि finance minister के पास गए, कि हम छोटे businessmen, अगर, और आजका consumer का preference, online platform हो चुका है, अब देखो, आप Amazon से, और कि minimum 50% purchase तो Amazon से भजाती है, market में जाते हैं, कभी shock ही आना, समझे ना है क्या, shock ही आना, otherwise, 50% purchase तो consumer की, और मेरी 30% है, time इनी मिलता है, class है, तो अब यह सारे जो छोटी छोटी रिटेलर वाले थे, इनकी request थी finance minister की पास की, हमारे turnover जाता नहीं है, 5 लाग, 7 लाग, 10 लाग का पैम हो रहे है, तो हमको यह platform पर आना जरूर ही हो गया, क्योंकि हम नहीं आएगे, तो हम तो खतम हो जाएगे, yes or no, तो हमें को अब issue के platform पर आना हम को ज़दरी है, लेकिन लाग यह कहता है कि अगर हम issue के platform पर आगए है, तो हमें GST में registration, तो हमारी यह तो अन्डियो आर्ट्शिव होगी हमारी, तो अन्डियो आर्ट्शिव होगी, तो फ्लीज हमें issue allow करो, या composition भी लोग कहता है कि हमें issue allow करो, हमारे threshold के साथ, हमारे CEO के साथ, समझ मैं है, अगर मैं threshold हूँ, तो मुझे threshold भी लेने दो, issue allow करो, आप composition नहीं कर रहे हो, तो government ने इस बारे commitment नहीं, और government ने कहा, कि जो यहाँ पर छोटा बिजनिसमन है, अगर कोई supplier of goods है, और उसका time-off threshold के नहीं इचे है, अगरे फिर उसका time-off threshold के नहीं इचे है, भी 10 लाग, 20 लाग, 40 लाग, तो वो issue के through supply कर सकता है, without registration, सबझ में आ रहा है, without registration, उसके ओपर GST नहीं आएगा, तो ये clause को उन्होंने exception लाया, और अब वो issue के through supply कर सकता है, अगर supply कर सकता है, without registration, उसको अपना पूरा threshold मिलेगा, 40 लाग, 20 लाग, जो भी उसका threshold है, तब तक वो GST नहीं देगा, उसके बाद ही GST देगा, yes or no, लेकिन conditions डाली होगी है, आप में अगर amendments बढ़ी होगी, इसका supply दूसरे statement में नहीं जाता है, जा सकता है, तो रूप क्या issue, next, इसके पास PAN होना ज़रूरी है, next, इसके ये जो है, common portal पे अपना PAN और अपना state detail और address देगा, और common portal से registration नहीं लेगा, एक enrollment number लेगा, I repeat the word क्या, enrollment number लेगा, और वो enrollment number issue को देगा, कि ये मेरा enrollment number है, मेरा यहाँ पे TCS not count ना, I am not ready to pay for क्या, GST, और इनके enrollment number पे, issue की जिम्मेदारी है, कि इनका supply वो block परे same state में, other state में इनको supply allowed, नहीं, ये समझ में आए, ये interstate supply नहीं कर सकते, तो यहाँ सवाल क्या कुछ आगया, ये amendment पे सवाल है, अगर ये सवाल आपको सब्सक्राइब में आता है, तो in the month of February, मेरा timer साथ जागी था, मैं unregistered था, क्या मैं in the month of February, VCO की तरू supply कर सकता हो, हाँ, कर सकता हो, और मैं unregistered भी रख सकता हो, लेकिन आपको वो सारी condition, learn करनी पड़ेगी और लिखनी पड़ेगी, कौन सी condition, कि interest rate supply allowed, नहीं है, और के plan होना जले रही है, और के वो plan और detail address, common portal पर देके क्या लेगा, enrollment number लेगा, enrollment number issue को provide करेगा, और issue इसकी detail, inform GSTR 8 में देगा, statement में देगा, ये इस बार का theoretical question, learn करके जाना है, समझे आया क्या, चलिए, now next, यहाँ पे question number 5, apart from the other, reserve enterprises, is also engaged in the business of buying and selling of shares, on his own account, from secondary markets, and its income from this activity, assessed as a business income, under the income tax at 1961, during the year, total sales from the sale of share 90 lakhs, इसको registration लेना पड़ेगा, कि नहीं क्यों नहीं लेना पड़ेगा, क्योंकि sale of shares, ये securities है, securities ना goods में आती है, ना service में आती है, इसलिए question of GST does not, रहे पे taxable supply करी नहीं रहे, अगर और taxable supply नहीं कर रहे, तो no need to take क्या registration, चलिए, उसके बार में 6th number, if aggregate turnover of reserve enterprises in the state of Maharashtra, exceeds 20 lakhs, एक मिने, कभ इस turnover exceeds what 20 lakhs? 25th March पा, and he applies for registration कर 19th March, and he's granted registration certificate on 29th March, एक मिने, मुझे उसने 30 days में अपलाय कर दिया क्या? Yes, 30 days में आपो RC भी आगी 29th March को, yes, determine effective date of registration, क्या होगा effective date of registration? अगर आपने 30 दिन में अपलाय कर दिया, अगर आपने क्या 30 दिन में अपलाय कर दिया, for क्या registration, so what is the effective date of registration? वेड वेड विकम लादर, तो कभ लादर रेया कर दिया कर दिया? 25th March को, 25th March is the effective date of registration. मुझे गय कर दो, what would be your answer if रिश्च अपलाय कर दिया, अपलाय कर दिया कर दिया कर दिया, on 27th April, एक मिने, लावल कर दिया आपलाय कर दिया? 25th March को, महां से 30 दिन के अंदर application जाना चाहिए, अगर application 27th April को दिया तो, more than 30 days, more than 30 days का मतलब, अब उसकी effective date, 25th March नहीं होगी, इस दिन RC आई, what is the RC date? 29th April, रोज दिन आया ना, granted registration certificate, sorry, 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 so second case में है ना, तो देट के आईगी बताया, तो date के आईगी बताया, देट में, answer देख लेक बाग, साहसात में, 3rd, what would be your answer, if it applied for registration on GST portal, but means to submit the details of its bank account, tax consultant advised that prior permission of bank details in mandatory to obtain registration, examine whether the advice of receive intervention tax is correct, यह वाला point अगे रही, यह ही एक अच्छी adjustment जो exam में पुछा जा सकता है, इस बार, जो है, okay, 23 में amendment ही, सबसे बहुए, जब आप RG01 में registration के लिए apply करते हो, तो उसमें आपको bank details देनी परती है, पर यह mandatory नहीं है, law यह कहता है, rule 10 यह कहता है, very important, सभी रहन दे, ठीक है, rule 10 यह कहता है, आपका registration without bank detail भी हो सकता है, I repeat, आपका registration without bank detail भी हो सकता है, इसलिए consultant ने जो advice दिया, कि bank detail के भी ना registration नहीं होगा, it is a wrong advice, okay, advice is not correct in law, okay, registration can be obtained without bank details, but rule 10 says, okay, bank details must be given amendment within 30 days, फर्यों 45 days था, अर कितना हो गया, within 30 days, और, और, date of filing GSTR1, वीचेवरी आफिर, मतलब, तुम रजिस्टरेशन ले ले, लेकिन, यू मस्ट और तो गियू दे बैंक देश्टरेशन, okay, यहा पे अर्लियों 30 days, from the registration, और, date of filing GSTR1, whichever is, उसके पहले आपको bank details देनी पड़ेगी, फ्र्यों आने के पूरे पूरे चांसस है, आपकि यह adjustment अच्छे से पढ़के जाना है, इक है, नौ 7th अमर, रिशर्ब इंटरपैजर रिटर्न, under section 39, for each month, और पादे रो, that it has not furnished the return, for a continuous period of, six months, explain whether proper officer, can cancel the registration, of रिशर्ब इंटरपैजर on his own, okay, पहले बाट तो, कभी-कभी question में answer होता है, देको नीचे, if yes, yes मतलब confirm, yes, registration, लिखलो साइड में, learn करके जाना है, cancellation of registration, institute का फ़रेट अरिया, section 29, okay, सिफ situation learn करना, procedure नहीं, उसमें की procedure हो जाना, situation learn करना, एक होता है, true motor cancellation, true motor मतलब, खुद से, okay, खुद से, तो खुद से आप cancellation कर सकते हो, जब business discontinue हो गया, dispose हो गया, sale हो गया, रहा है न, या constitution change हो गया, या फिर, आपका tenor below threshold हो गया, तो आप खुद हो के भी cancel कर सकते हैं, और दुट्रा वाला को learn करके जाना है, कुद साब, cancellation by proper officers, रप्ता आपना सारी situations में, कि कौन को से situation में, officer cancellation कर सकता है, तो officer आपका registration कर सकता है, ताकि भी बहुत सारी situation है, तो सारी situation राइन करके जाना, मैं पहले ही कह रहा हूँ, कि कोई भी situation पर आपको सवाव कुछा जा रखता है, EPA has discussed all the situation also, बाकि सारी situation आपको लिखना है, also discuss the circumstances where registration is liable to be cancelled by a proper officer, otherwise than by his own motion also, उसमें आजाएगा, अगर 28 की सारी situation में आजाएगा, ना एक number ले लो, वाट वोट बी रांसरीं गिवन किस 7 अगो, इव रिश्यम इप्रवाइब इस अप्लें पर रिवोकेशन आप कैंसलेशन आप रिजिस्ट्रिशन, अगर पर रिवोकेशन आप कैंसलेशन आप रिजिस्ट्रिशन वाट पास, ये रिवोकेशन क्या होता है, सबज़ लो आप टूविलर चला रहे हूं, और वो टूविलर में आपकी जो आरसी है, गाडी की, ये आपका लाइसन ने जट कर लिया गया, और वो आपकी से दे ही नहीं रहा, वो बलता आप जट मैं कैंसल कर दूँगा ये, तुम क्या करोगे, तो ऐसा बला है, जा, लेख जा, आपकी जा, नहीं जा, ऐसा बलोगे, वापस कर ले, मत कर कैंसल, इसको कहते हैं रिवोकेशन, वापस कर, यहां कुछ चाहिए, यहां कुछ चाहिए नहीं रहता है, और रिवोकेशन मतलब फिर से दाहाल करना, कि हमारा जो आर्सी तुमने कैंसल किया है, हमको वापस चाहिए, इसको कहते हैं हम क्या, रिवोकेशन, ठीक है, गौर्मेन ने कहा है, कि अगर आपका आर्सी, कुछ रिजन के वरे से कैंसल हुआ था, और एग्जांपल, तुमने रिटर्न नहीं दिया, इसलिए कैंसल कर दिया, रहे कि नॉर्मल रिटर्न में होगा, तो तुमने यहां पे 6 मैने के रिटर्न नहीं दिये, तुम QRMP स्कीम में होगे तो 2 quarter के रिटर्न नहीं दिये, अरे है ना, अगर तुम कंपोजिशन स्कीम में होगे तो yearly रिटर्न होता है, तो 30 April से 30 मैने के अंदर आपने रिटर्न नहीं दिया, तो हम आपका रिजिस्ट्रेशन कर देंगे, उसकी RC चैंसल होगे, बिकास नन फाइलिंग अप रिटर्न, उसने ध्यान नहीं दिया, रिटर्न के लिए अप्लाइ नहीं किया, अभी थाई साल बाद वापस नया बिजने सालो कर रहा है, जैसा उसका नाम पोर्टल पर रिफलेक्ट होगया, अब्जिक्शन आगया, चार मेने होगे, उसको नया RC नहीं मिल रहा है, समझ में आया, तो बेटर दो कैंसल मत होने दो, और कैंसल होगा तो, रिफोकेशन के लिए अपलाए कर, समझ में आया, तो अभी क्या किया इन्होंने, रिफोकेशन का, यह कैंसल हुआ तो आपको रिफोकेशन के लिए मिलता है, और रिफोकेशन की अमेंडमेंट की, ताइम लिमिट बढ़ा दिया, अभी रिफोकेशन और कैंसलेशन में, इन्होंने ताइम लिमिट क्या किया गटा, 90 देज, पहले कितना था, जो नहीं लिए थे, अगर वो रिफोकेशन कर देते हो, तो आपका रिफोकेशन हो जाएगा, यह एक क्वेशन ऐसा बनाया है, कि मैंने सारे सेक्शन को टच किया है, सेक्शन 22, 23, 24, अरे, यह सोर न, उसके बाद में 28, यहने, कैंसलेशन, 25 तो प्रोसीजर है, सिर्फ वो प्रोसीजर कितना पढ़ना हो, वो आदार बहुता है, वो आदार आथेंटिकेशन, और वो रिजिस्ट्रेशन 15 दिन में, बाई साब, चाहत देख लेने का, ठीक है, और अभी क्या है, आपको तो अच्छा कहाए, बीच में टाइम है, अरे हाया ना, अब वो, ओके, यह मैं जश्ट अच्छा कहता है, तरह मैं तो उसको अच्छे से कर लो, ओके, एक बार आदार तो कहाए, तो बहुत सिंपल है, और आदार में सच में गोगे, आपको question क्या है, पता है गया, कि कौन से केसिस में आगर authentication नहीं लिए, ठीक है, प्रोसीजर के पीछे ज़्यादा है टाइम, मत करना, section 28, 29 की भी procedure के पीछे ज़्यादा है टाइम, अपना मत आदा, ठीक है, specific file लेना बात, ठीक है, यहाँ पे, यह हमारा chapter खत्म हुआ, sorry, यह इतना ही है था क्या है, और है क्या, हाँ, question 20 है, question 20 है, यह question अच्छे से पढ़ते जाना, मुझे लगता है, आपके उपर इसके इसमें सवाल पुछा, जाए, casual taxable person और NITP, मैंने यह बहुत अच्छा, 45 minutes मैंने अपने revision में पढ़ा हुआ है, RR revision में, CTP and क्या, NIT, यह concept क्या होता है, एक-एक point मैंने समझा है, अगर जिसने नहीं देखा है, तो आप जुरूर देखिएगा, बहुत अच्छा revision है, तो जहादर देखा जाए, CTP and क्या, NIT, Casual taxable person, मतलब simple way में, exam में मत लिखना पर simple way में बन जा रहे, बन जा रहे मतलब आप other state में जा रहे हो, जहाँ आपका कोई भी address नहीं है, और वहाँ जाके exhibition में stall लगा रहे हो, रास्ते पे stall लगा रहे हो, या कोई भी ऐसी place जो permanent place नहीं है, और वहाँ जाके goods or service का supply कर रहे हो, तो आपको वह case में IGST लगता है, वहाँ जो भी माल बेचते हो, उसका IGST लगता है, पर आपको advance में 5 days before registration लेना पड़ता है, और advance में tax देना पड़ता है, वो simple question है, करके जाना, इस बासी टीप और नर्टीप पर question पुछे जा सकते हैं, और नर्टीप मतलब, वाँ, वाँ, non-resident taxable person, मतलब क्या, मतलब बाहर के country से, लोग यहाँ पर business कर रहा है, जिसका कोई fixed place of business, नहीं है, fixed place of business, नहीं है, जैसे नेपाल से कोई आया, स्वेटर लेके, जैकेट लेके और roadside shop लगा रहा है, जिसका कोई fixed place of business, नहीं है, समझ महाँ है क्या, उसको कहता है, NRTP, तो देखो, answer the following question with respect to casual taxable person, and कहा दूसरा, NRTP, को is CTP and NRTP, रटा मानना, definition of क्या, CTP and definition of, प्लिको आपर रटा, क्या, CTP or NRTP a definition, okay, CTP, casual taxable person means, हुए occasionally, कभी-कभी, मेरे दिल में, okay, हुए occasionally undertook the transaction involving supply of goods or services, in the course of business, as a principal agent, in a state where he has no fixed place of kya business, NITP, occasionally undertook the transaction involving supply of goods or services, where a principal agent or other capacity, who has no fixed place of business or residence in क्या India second question, अब बाकी question is यह can CTP offer compositions के section 10-2 अगर देखते हो, तो 10-2 में conditions for CL दिया हुआ है पहला आपने marginal limit से जादा service provide नहीं करनी चाहिए कुछ यादा है क्या? कुछ बता रखते marginal limit क्या है service के? 5 lakhs, या 10% of tenant and state of proceeding financially whichever is higher, lower नहीं दूसरा आपने interstate outward supply नहीं करना चाहिए आपने non taxable supply नहीं करना चाहिए आपने issue supply service का नहीं करना चाहिए goods का allow गया है, अरे आया है ना goods का allow कर दिया है उन्होंने, जैसे अभी मैंने logic बताया था रिटेलर को किसका supply नहीं करना चाहिए service का नहीं करना चाहिए उसके बाद में, अगर आपको notified goods के manufacturer नहीं होने चाहिए ice cream, pan masala, कुछ याद है edible ice brakes वगरे दिया है उसके अंदर notified goods के आप manufacturer नहीं होने चाहिए, और last आप CTP और NRTP CTP NRTP को composition नहीं भाई साहब, अगर आप कोई इसमें बेटा होगा और याद होगा, तो CTP NRTP composory registration में आता है समझगा रहा है और उनको composition scheme भी नहीं मिलती है उसके बाद में next when is the CTP NRTP liable to get registration, registration कब लेना चाहिए within 30 days, from the date when he become liable अगर गलती से नीन नहीं मुन भीला रहा होगा न दो खीच करूँगा ठीक है CTP और NRTP जो है नहीं, यहाँ पर 5 days before the commencement of business registration करना चाहिए उसके बाद में is PAN is being mandatory for registration of CTP? yes, CTP के लिए PAN ज़रूरी है NRTP के लिए PAN नहीं बहुत important, NRTP के लिए PAN नहीं होता है पासपोर्ट होता है और नेपार यह बंदा है PAN निकाल करेगा क्या उसके लिए क्या होता है पासपोर्ट what is the validity period of registration certificate issued under CTP कितना direct 90 days निकोगे तो गलत हो जाएक time period has applied in the application okay, but maximum 90 days extendable for 90 days can the validity of registration certificate issued to CTP or NRTP extended? yes, further 90 days if yes, what is the period of extension बाई साभी exam का question है अगर ऐसे questions आये तो marks CTP, NRTP रह गया तो भी ग़र कर लिया बागी registration में थेह रही है इतना backing कर्सों को कर लिया अरे हाय न okay, बागी main main points नहीं सबसे पहले पता हो गया 22, 23, 24 की जितनी भी case study आपके questions में दिया है उतने अच्छे से करके जाना CTP or NRTP and cancellation बास, इसके ज़ए इससे ज़ए इस chapter को time नहीं देना ठीक है? चलो in this way we have completed this chapter क्या registration आपको benefit हो रहा है ना की नहीं हो रहा है हाँ याद आ रहा है ऐसा नहीं यह स्वाम अगरें मैं बचा के इसलिए रखा है वो क्या होगा कि अभी खाना कावगे फिर हलकी हलकी नीद आएगी खाना नहीं खाना है ना भी कंटिनिटी में ले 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 लेंगे विदावड लंच चलते है कंटिनिटी में तो एक आम करते हैं लंच नहीं करेंगे दस में का ब्रेक ले लेंगे दो सबात हो बजे और फिर कंटिनिटी में आगे ले ले ठीक है अब वो तो जो लेत है लोके यहां तो मेरे कहां से तीन-चार बार लिट लिखा के आगे होगे अब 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 नेक्स आप्टर कोन रहा लेना इन्वर्स लेलो ने प्यर्स तो यहां पर हम बार में लेगे यहां यहां आप आप कि यह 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 जाली, आजा ये नेक्स चाप्रे पर, टैक्स इन्वाइस, प्याजा, प्रश्चन नम्बर 21, अगें इजी चाप्टर, चोड़ना मत, मैं ये चाप्र इसलिए ले रहा हूँ, क्योंकि ये चाप्र क्या होता है, ये चाप्र आप परते परते इंडिंग में रहते है, उस्टु क्योंकि ये चाप्रेंट के लिए कि IT से होगा आप लगा आप लगा लगा लगा, जबकि अगर आप ट्रेंड देखोगे, मैंने दिया है, मेरे पॉस्चन ये स्टाइडिंग में, ज्यादा क्वेश्चन रजिस्ट्रेशन आप इन्वाइस पर प्रुश्चन, पर वो कह रह एक जस्पने स्टी लिए बोट्रेश ने लेगेंटर रजिस्ट्राएं च्पट्रेश है आप लेद्से खेंद मेरेeder् आप लेट्ज ये साफिसें हो ट्रावऐ स्थास्त्रेक है ट्रुश्चन है क्या निर्कितल्स क्या अगर आपको याद होगा तो supply of goods में आपका invoice कट विशू होना चाहिए, अगर goods में moment है, I repeat, अगर goods में moment है, तो क्या कट तक on or before date of removal for supply, और अगर goods में moment नहीं है, तो case में added time of delivery or mail available, तब तक invoice आपका issue हो जाना चाहिए, तो बाइस आप रिमॉल कब हो इसका, रिमॉल अगर हुआ तो 11 October को रिमॉल कर दिया था हमने, तो 11 October को रिमॉल है, बाकी सब date part two है, date of contract, कर मिला, कर नहीं मिला, part two है, बब हमको एक ही date छिए, date of क्या, तो इन्वाइस आपका issue हो जाना चाहिए, तो इन्वाइस आपका issue हो जाना चाहिए, continuous supply of goods, याद आपको मैंने बताया था paper वाला, बुद वाला, बुद वाला, बुद वाला, बुद वाला, continuous supply of goods, कुछ business का nature ऐसा होता है, कि यहाँ पे उसका इन्वाइस हर रिमॉल पर देना पॉसिबल नहीं हो, जैसे gas, gas is a goods, और supply of gas through gas pipeline, तो वो जो है, वो supply of goods माना जाएगा, जैसे, दू दू आला example लो, वो ऐसा नहीं होता है कि दू दिया की tax invoice removal, दू दिया की tax invoice removal, तो बुद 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 का nature है, कि वो बुद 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 का nature में यहाँ पे continuous supply of goods, continuous supply of goods और continuous लिख लो आप है, आपको यह दो definition learn करके जाना है, continuous supply of goods और continuous supply of services यह दो definition आपको क्या, learn करके जाना है और इसके invoice के impact भी learn करना है, इस बार 99% chances है कि अस पर question आ सकता है, और मेरा 2017 से, especially जब से GST आया, जब भी मैंने 99 का तो वो 100 हुआ, एक आदी बार ऐसा हुआ कि नहीं पूछा, मैं इसलिए बढ़ रहा हूँ कि अभी तर continuous supply of goods और service पर question नहीं आए, और एक question तो ऐसा होता है कि जो एक या दो questions ऐसे होते है, या कोई adjustment ऐसी होती है, कि जो आज तक नहीं पूछा, वो आज पूछी लेंगे है, तो इसके inverse mechanism भी पढ़के जाना, अगर आपका दुन्दम में difference क्या है, continuous supply of goods में ऐसी कोई time period नहीं दिये, आपका contract 4-5 दिन का continuous or recurrent basis पर हो सकता है, जिसमें आप goods supply कर रहा है under the contract, जिसमें जो payment है, वो payment periodical है, service में बढ़ है 3 months, आपका continuous supply of service तभी बोला जाएगा, जो contract क्या है, 3 months or more है, जिसमें recipient आपको periodical payment कर रहा है, यह लंग करके जाएगा definition, तो उसको continuous supply of service कर लिए, इस case में continuous supply of goods है, लाई यह कहता है कि continuous supply of goods की case में, रिमोल पर आप invoice दे नहीं सकते, तो जिस दिन statement बनता है, okay, successive statement, यह successive payment, whichever is अल, उस दिन या उसके पहले आप invoice बनाना चाहिए, तो जैसे दूद वाला आपको monthly statement बना के लाएगा, इस दिन दो लिटर दिया, इस दिन पांच लिटर दिया, इस दिन नहीं थे, इस दिन बाह गये थे, रहा है ना, तो जो statement बना के लाएगा, यह जो आपका gap की pipeline है, उसका जो monthly कितने unit consume है, उसका statement बनेगा, उसी दिन tax invoice दिया जाएगा, यह उसके पहल, on or before, the statement या successive payment issue, तो ऐ on 25th of alternate month, take minute, उसके account statement का बाद है, 25th of alternate month, okay, do you should be limited to issue invoice each time by dispatching the goods, नहीं, dispatch के वक्त उसको issue करना नहीं पड़ेगा, पहले आप definition लिखोगे, invoice कर देना चे, legal provision लिखोगे, और उसके बाद में काऊगे, कि dispatch के बाद गूद्स नहीं होगा, और जो उसका statement की date है, क्या statement की date है, 25th of alternate month, उसके बाद में next, यहाँ पे third, on 20th में, शक्ति लिविटर हैं, और ट्रांस्मिटर फोर एग्जिबिशन ऐसा तरह, और सेल और रिटन बेसिस, हाँ, सेल और रिटन बेसिस पे, एक हमने invoice mechanism देखा था, वो एक्जाम्पल आपको जरूर याद आएगा, आपको याद होगा कि मैंने यह एग्जाम्पल दिया था, मैं और मेरे भाइट मेरे निट्व प्लेस पे जा रहे हो, एक पूराना सारी वाला, यहाँ देखा, तरही पूराना 20 साल, 25 साल पहले का एक सारी वाला आता है, वो, और कि यहाँ पे बेहिंजी, यह देखो, अप्रोल और क्या, रिट तो ऐसे सिचुएशन में, जब आप सप्लाय करते हो, और अप्रोल और क्या, रिटन बेसिस, तो जब रिमोल आतो इन्वाइस नहीं बनता है, लॉय कहता है कि इन्वाइस जो बनेगा, वें एक्सेप्टन्स गिमन बायर क्या बायर, बायर जब एक्सेप्टन्स देगा, उस अब यह दो, वो क्या कहते है, जहां से देखना कैफ़ली, और यह लिख कर भी देखना है, बहुत अचा के स्टुडियो, 25th में, शक्ति रिमिटर अस तें, 500 उनिट्स अप्नास मिटर अप एक्जिबिशन अप सातरा, सातरा को एक्जिबिशन में ले जा, और सेल और रिटन basis, out of the same 500 units, 300 units have been sold, 300 बेश गया, मतलब acceptors में गया, और यह सोर नो, तो 300 का भी इन्वास बनेगा, कब बनेगा, कब से लो, तो 300 units का 20th July को इन्वास बन जानेगा, पांद एक्जिबिशन, out of remaining 200 units, 150 units have been brought back, कितने बच्चे गया, 200, 150 units brought back on 25th क्या, 11, and balance 15 units have neither been sold, पांद वाली मिस्टिक, मिस्टिक यह है कि आपको क्या क्यों, 150, sorry, 150 तो वापस आगे, वापस आगे, तो फिर कितने नहीं आए, 50, तो 6 मैने में 50 नहीं आए, और कि तो आप क्या करोगे, 50 का इन्वास बना लोगे, बाई साब, पहले तो यह देखो कि यह 150 भी 6 months में आया की 20th, 11, 20th, 11 तक सारा बचें 200 आने चाहिए थे, अब यह 150 कर आए, 25th को, इसका मनलब 6 मेने बागा है, तो जिस दिन 6 months कम ले देखाए, तो उन्हें इन्वास बनाना है, तो वागा 6 months, 20th, 11 को मेरा इन्वास जो बनेगा, वो 50 इनिट्स का बनेगा, 200 इनिट्स का बनेगा, 200 इ इनिट्स का बनती है, चलो, उसके बाग में, explain the provision of JST law relating to issue of invoice, invoice आपका 300 का भी बनेगा, वो बनेगा 28, 7 का, और आपका 200 का बनेगा, 2, 0, 11, देखो answer में 2, 0, 11 है न, on which tax invoice to be issued, यह question, अच्छा question है, conceptual understanding होगी तो इसके marks रहना आपका बहुत आसान है, उसके बागा next, शक्ति लि on 5th of June, payment for the event was made on 19th June, determine that issue of invoice, service में invoice का भी issue होता है, बता, अरे बो, service में invoice का भी issue होता है, okay, अगे, within 30 days, या क्या, 45 days, okay, within 30 days या, 45 days, तो यह बता, उसने service का भी दिया है, 5th June को दिया है, तो 5th June से 30 days में, और banking sector होगा तो, 45 days में invoice issue हो जाना चाहिए, Now, next, 5th question, अच्छा question, start करना, शक्ति लिमिटर प्रोइट्स, continuous supply of क्या, service, what do you mean by continuous supply of service, जिसका contract period, 3 months से जादा है, और recipient periodically pay कर रहा है, तो इसमें जो है, continuous supply of service में, अगर यह concept नहीं समझा होगा, फिर से 2 मिट में समझा देता हूँ, continuous supply of service में, government ने invoice mechanism, 3 factor पे रखा, पहला, अग अगर आपका contract 3 मेने से जादा है, service का, और contract में, recipient आपको कब देगा, उसकी due date available है, example, rent agreement, मेरा 11 मेने का बना है, rent agreement मेरा 11 मेने का बना है, मतलब 3 मेने से, जादा है, continuous supply हुआ, लेकिन agreement में clear लिखा हुआ है, कि recipient मुझे हर मेने के 10 तारिक तक rent दे देगा, तो क्या due date fix है, अरे yes or no, तो अगर आपके continuous supply of service में, recipient आपको पैसा कब देगा, वो अगर due date fix है, तो invoice for supply of service and rent should be issued on or before due date, यह समझ मैं है, on or before due date, अगर आपके contract में due date होगी, तो, दूसरा, अगर मेरा contract में due date नहीं है, समझ लो, मैं 6 मेने का batch ले रहा हूँ, 3 मेने से जादा का contract है, और यहां मेरा batch 6 मेने चलने वाला है, और इसमें मैंने आपको installment facility दिये, पर इसके due date नहीं है, मैंने आपको कहा कि भाई, आपको इतीन installment रहेगी, पहले आपको देना पड़ेगा, इन बिट्वीन आपको देना पड़ेगा, और एक class कतम हने के, बात देना पड़ेगा, पर जिसकी कोई भी due date already fixed नहीं है, तो अगर आपका supply continuous contract है, तीन मैने से जादा है, और आपके contract में due date fix नहीं है, तो जिस दिन payment आएगा, यह student मुझे जो payment दे रहा है, एक मैने में दे रहा है, यह दोसरे मैने में दे रहा है, यह तिसरे मैने में दे रहा है, तो जब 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 जिसका payment आएगा, और तिसरा अगर आपके contract में event जो है event link payment है event link payment है मतलब क्या कि समझ लो मेरा construction service है और मैंने contract में clear लिखा हुआ है कि 5 होते ही मुझे 20% लगेगा 10% होते ही मुझे 10% लगेगा 2nd flow होते ही मुझे 10% तो मैंने अगर अपने contract में event fix किया होगे तो सामने वाला मुझे payment करे या ना करे जैसे event complete होगा मुझे invoice issue करना पढ़ेगा कुछ यागा रहा है रटा मार के जाना इस बार question आने के पूरे-पूरे chances है continuous supply of goods और continuous supply of service goods में तो बहुत इसी है goods में successive statement और payment और service में तीन factor दिये due date, due date not ascertainable and completion of event तो जो क्या करते है Shakti Limited provide continuous supply of service to Mrs. TNB Limited it furnishes the following further information date of commencement of continuous supply of service 110, date of completion 31, date of receipt of payment by Mr. Lakhan 23, determine the time of issue of invoice express the pressure of GST and in following circumstances if no due date of payment is agreed upon they're both under the contract यह उनका due date agreed नही है तो जिस्दिर पेमिन दिला अर्या आया ना continuous supply में due date agreed नही है तो जिस्दिर पेमिन में लाग एज्दिर पेमिन में लाग एज्दिर पेमिन लाग एज्दिर अंसर में on or before 38th मार्च दिया है क्या जिस्दिर वाग यह चेए करून vér a फेज्दिर पेमिन लाग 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 अनर विपोर 21st January, if Mr. TNB Limited has to make a payment on 25th March as per the contract, contract में due date fixer, due date का गा है, कि customer ने इतने due date में देना चाहिए 25th March, तो अनर विपोर 25th March, चलो, ये aspects भी हमने टॉच कर लिया, उसके बार में, TNB Limited has undertook a contract for supply of manpower for 28 days, 28,000, however, after 10 days, a service has been stopped, should Shrey Limited raise the invoice, very important, if you suggest to be providing service, very important, if you suggest to be providing, तो अगर आपने service contract लिया, और कुछ service देने के बाद, विच में service बंग होगी, तो जितनी service आपने दिया है, उतना invoice आपको देना पढ़ेगा, तो इसने कितने देना service दिया? 10 days, तो proportionally 10 days का कितना होता है? 10,000, तो 10,000 का invoice देना पढ़ेगा, तो इसके बाद, next, तो अग्रिगे टर्नर आप शक्ति लिमिटर देली एक्सरेट 20 लाक्स on 12 अगस, ठीके, टर्नर 12 अगस को एक्सरेट हुआ, इट अप्लाइट पर रिजिस्ट्रेशन आं 3rd September, तीस दिन में अप्लाए किया गया? 1st September, and वो आप्लाइट रिजिस्ट्रेशन आप या? 6th September, बताओ 30 दिन आप आप इन्वाइट दिया, तो कबसे आपकी एफक्टिव देट ही? 11, मतलब कि एफेक्टिव देट, 12th August, you are required to advise shakti limited as to what is the effective date of registration in its case, what is the effective date of registration? 12th August, okay, it is also for your advice regarding to issue of revised tax invoice, चलो, ये भी aspect करो हो गया, Revised Tax Invoice, concept क्या है? भाई साब, Revised Tax Invoice समतले ना कि Original Invoice पार किन आए इन्वाइट? GST में इसको Revised Tax Invoice नहीं कहते है, GST में Revised Tax Invoice कि इसको कहते है, कि जिसमें से आप लाइबल होए, till the date of RC, till the date of RC, क्योंकि आपके पाद GST न तो था नहीं, तो कबसे लाइबल हो है? और RC की तो दिया ही नहीं होगा? क्यों नहीं दिया होगा Tax Invoice? जिसमें, तो Normal Invoice दिया होगा, तो इन पिरेद के दवरा, जो आपने Normal Invoice दिया है, उसको Tax Invoice में Revised करके Customer को देना पड़ता है, वीदिन पिरेड आप लाइबल. याने, 6 September को जिस दिन RC आए, 6 September से आगे इन मत में, पु जिसमें आए कि नहीं है, तो यह Revised Invoice से आपको आपको 12 अगर से लेके 6 September तक का Revised Invoice देना पड़ेगा, चलो, यह भी अस्पेक्ट करो रोके, नेक्स, शक्ति लिमिटर अंदर टेकन फॉलाइं से दिरिंग अदे, अरिवा, यह भी अच्छा पॉइंट है, एक लॉग क्या क तो आपने customer को tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा, provided that उसने demand नहीं करना चाहिए, समझ में आए कि उसने demand नहीं करना चाहिए, तो एक मिनट, कौन से transaction में, B2B और B2C, B2C होना चाहिए, मतलब supply to an unregistered person, value less than 200, and invoice not required by the buyer, so there is no need to issue tax invoice, but आपको at the end of the day, I repeat, at the end of the day, जतना भी आपने 200 के नीचे का माल बेचा और invoice नहीं दिया, उसका एक consolidated invoice आपने record के लिए बना के रखना पड़ता है, you have to make a consolidated invoice, at the end of the day, वो point जरू लिखना, ठीक है, तो ऐसे situation में, यहाँ पे, उन्होंने एक case study दिया है, और आपको decide करना है, रागाव ट्रेडर, through enterprises, unregistered, अरे unregistered है ना, देना पड़ेगा, क्यों? 200 से जागा है, यहाँ पे भी tax invoice जाएगा, गवर्या आपटर, unregistered क्या देना पड़ेगा, yes, tax invoice देना पड़ेगा, अगरा और फेज, unregistered entity, यहाँ नई भी दिया तो भी चलेगा, लाप में नई भी दिया तो भी चल ठीक है, तो, none of the recipient required to issue tax invoice, determine inspector of which above supplies, शक्ति लिमिटर में issue consolidated tax invoice, वो कहते है कि none of the recipient want tax invoice, अरे उससे क्या concern है, हमें जाग देना है, वहाँ दो देना ही पड़ेगा, ठीक है, और consolidated tax invoice last के दो case में होगा, 9th number, फ्षक्ति लिमिटर आज उप्ट for composition levie scheme, in current financial year, मुझे बतो, composition levie scheme में tax invoice होता है, bill of supply होता है, लाँ कर ले ना, bill of supply होता है, एक होता है composition levie, एक होता है exam supply, और एक होता है meal rate supply, तीन case में आपको tax invoice में कहा रहता है, bill of supply, If Shakti Limited has opted for Composition Levy Scheme in current financial year, advice whether it is monetary to issue tax invoice? No. If not, what is the other document? Bill of Supply. 10. Shakti Limited has received advance payment in respect of services, advance payment in respect of the services to be supplied to Surajamal. Its accountant asks to issue receive voucher with respect to such service to be supplied. However, Shakti Limited recommends you as to what will happen in case receive voucher is issued. But subsequently, no service has supplied. You are required to advise Shakti Limited regarding the same. The voucher concept in GST is explained. If you get advance in case you need to issue what you need to receive voucher. But if you receive voucher, receive voucher issue after you have not supplied supply and you have not supplied. If you receive voucher, you can give the voucher to the contract and you can cancel the voucher. And you can claim the voucher. I will explain the example. In the beginning, I have announced the GST batch. Two months later. And its fees are one lakh. For example. Its fees are one lakh plus GST. You will come to the voucher and you have to ask for admission. And the first day the admission is full. So, everyone has one lakh plus GST. And the admission is advanced. Advanced batch is two months later. And so, if you get advanced, So, in service advance, so, what are you going to say? In service advance, the tax tax comes from goods. Then, you have one notification of 66 by 2017. सब्जमाएं क्या, पर सर्विसमें एडवांस पे टेक्स दे दिया, बाइस स्टार्ट होने के पास दीन पहले आपको मैसेज आए, यह बैच नहीं होगी, सर अभी यहां नहीं है, सर घुमने चले गए, तो ऐसे सिचुएशन में बैच नहीं है, बैच नहीं है, उसका आपको क है क्या है, तो फिर मैं सिंपल है मैं क्या करोगा रिफंड वाउचर बनाऊगा आपको 1,18,000 का रिफंड दे दोगा और यह रिफंड वाउचर मैं गौर्मेंट में सब्मिट करोगा गौर्मेंट इसके बेस पर मुझे 18,000 का रिफंड ग्रांड कर देगी जो मैंने एडवांस पर दिया तो सवाल क्या है सवाल है कि supply डर रहा है रिफंड वाउचर देने के लिए क्योंगी contract cancel दो क्या होता तो आपको answer लिखना है कि if no supply is made I repeat if no supply is made and no invoice is issued then he can issue refund voucher and can claim the refund of tax refund voucher very important अच्छे से learn करके जाना लिख लो refund voucher का concept अच्छे से learn करके जाना है उसके बाद में अच्छा सप्ला रहा होता तो या फिर invoice बन जाता तो फिर credit नौ फिर credit नौ ठीक है उसको राब में शक्ति लिमिटर जाओ ग्टा सर्विस on which it is liable to pay under क्या reverse charge अगर मैंने कोई reverse charge में service ली तो क्या invoice बनाने पड़ते है अगर supplier registered है तो नहीं अगर supplier unregistered है तो क्या मुझे self invoice बनाना पड़ता है यास चलो या aspects भी कड़ हो गया नेक्स शक्ति लिमिटर विचस्टुना रधर इस नेससरी तो शोग्टा समांट separately in the tax invoice issue to the customer यस okay tax amount आपने separately बताना चलिए ये question होगया question number 22 एक बार देख लेते है पड़बट आगा आगा ये तो बहुत इजी है ये इंपोर्टन भी है इसी भी है answer the following question what is e-invoicing what is the threshold limit of for ready to issue of e-invoicing for all registered person okay अब अगर कोई नाला ही के लिखेगा e-invoicing मतलब electronic invoice नमे वहाँ जाँ जाँ मे तुम बेटे ने वहाँ आपके दुख खीच के नहीं दिया ना ठीक है e-invoice proper लिखो it is the reporting of business to business invoices on a GFT system okay invoice याज़ा रहे आपको IRP portal होता है invoice IRP मतलब job मैं नहीं पता okay IRP लिखन क्या invoice registration portal ठीक है IRP पर आपको invoice दिना पड़ता है QR code IRN नमबर मिलता है 64 digit का कुछ याद आया है क्या okay उससे automatic GSTR 1 update हो जाता है उससे automatic evable update हो जाता है कुछ याद आ रहे डियाग्राम बनाया था हमने तो ऐसे case में वह यहाँ पे business to business पहले आपको बता है तो e-invoices you B2B transaction का मनेगा और अभी याद रखो उसकी limit जो ही है वह कितना पाउप्र अगर 2017-18 से लेके किसी भी प्रसेटिंग financial year में आपने aggregate panel of five crores cross कर दिया हो तो आपको current financial year में invoice बनाना ज़री हो जाएगा उसके कुछी exceptions दिये लांक कर ले ना लिख दो exception need to learn ठीक है second enumerate the person to whom the provision of regarding invoices are applicable and not applicable third देखो the government department is registered under GST its aggregate time or and preceding financial year Rs.22 crores you are required to comment with the help of relevant provision whether say department required to issue invoice e-mails का concept government department का applicable नहीं होगा प्यूंकि exception है और exception में आप देखोगे तो कौम? government department तो अगर आप इसका answer देखते हो तो e-mails is not applicable to क्या? government department लेकिन में इसा डारेक यह मत लिखना MC की होगा तो ठीक है अगर ऐसा question पूछे तो थ्वाबत दो-तीन line invoice, aggregate, turn-on और फिर उसका exception यह properly लिखना उसके बात है briefly explain requirement of dynamic QR code and list out the non-applicability of requirement of dynamic QR code देखो dynamic QR code मतलब अभी यह तो अभी समझाना बहुत easy है बहुत सी बार जब आप payment करते हो तो पता है वो card swapping machine होती है उसमें आपके transaction का QR code होता है आपका transaction होगा कि QR code generate हो जाता है तो हर customer का और हर transaction का अलग-अलग QR code होता है जैसे आप UPI से scan करते हो तो वो आपको amount के साथ, entity के साथ दे देता है तो आपको बहुत सी बार जब यह पहली बार आया तो 2-3 साल पहले तो मैं पहली बार बुरा surprise हो गया था कि मैंने QR code scan किया और amount भी ले लिया automatic उसने तो मैंने पहले तो आदर थी ना एक होता है static, patium कि patium का static रखा है और सब scan करेंगे और उसको pay करेंगे और अभी dynamic QR code आ रहे है कि आपने scan किया तो amount के साथ अपडेट हो जाता है उसको हम कहते है dynamic QR code अभी यह dynamic QR code का जो restriction है जिसका aggregate and all 2017-2018 से लेकिए अभी तक 500 crores के उपर है 500 crores के उपर है और B2C transaction B2C transaction को यह dynamic QR code applicable है ठीक है इसके exceptions वह ही है government and etc तो यह आपने पढ़ ले ना यह आपने देखा उसके बाद में चलो दो में यह देख लेता है debit note and credit note यह भी important question है question number 23 पर होजा answer the following question अगर आप यह तीन questions कर लो मैंने invoice chapter के हर aspects को cover कर लिया है invoice, continuous supply, voucher अरे समझ में आ रहा है ना self invoice, उसके बाद में मैंने यहाँ पे 200 वाला criteria revised tax invoice वो भी हमारा, cover हो गया है QR code भी cover हो गया है invoice भी cover हो गया है and last, debit note and credit note यह भी हम cover कर लो मतलब तीन question में पुरा chapter is over और सारे अभी मत्तित जो भी important adjustment RTP में या exam में पुछे की वह भी cover एक है चलो answer the following question what are the circumstances under which credit note and debit note need to be issued by registered person learn करके जाना लिख दो आप रटा मार के जाना और के रटा मार के जाना कौन से cases में credit note और कौन से cases में debit note सबसे पहले कमें बहुत है debit note मतलब invoice jump date करने के बाद जब आपसे कुछ कुछ invoice related extra amount लेना है आपसे packing charges लेना है आपसे warranty charges लेना है कुछ invoice related या आपसे मुझे interest लेना है जब भी कुछ मुझे extra आपसे लेना है तो उसका क्या issue होता है debit note debit note is a supplementary tax invoice समझ मैं और credit note का issue होती है तो credit note issue होती है जब original invoice उसमें से कुछ कम करके देना है I repeat the word उसमें से कुछ कम करके तो value कम करके देना है गलती से मैंने GST 5% लगाना तो मैंने 12% लगा दिया yes or no तो मुझे वो कम करके देना है तो वो situation में जहां तक देखा जाए तो क्या issue होगा credit note तो कौनसे cases में आपकी credit note जाएगी और कौनसे cases में आपकी debit note जाएगी यह learn कर लेना पहला taxable value declared in the invoice is more than actual value मतलब मैंने गलती से आपको value जागा लगा दी बात में समझ में आया कि यह जागा value होगी ऐसा हुआ बहुत से बार जब product sale होता है Samson का mobile है उसके अलग-अलग type के mobile है गलती से मैंने उसकी value आपको जो 80,000 लगाना चीए था मैंने 1,000,000 लगा दिया बात में लगा है कि अगया इसको जागा लगा दिया तो उसका 20,000 आपको benefit देना है तो आपको क्या issue करना है credit note इसका GST में फाइदा क्या होता है जो month में आपने credit note दी उस month के tax liability से आपका credit note वाला tax कम कर दिया जाता है समझ में आया क्या मेरे बड़ सुनना जो month में आपने credit note दी उस month के total tax library से credit note वाला tax आपका कम कर दिया जाता है यह फाइदा होता है credit note का यह समझ में आया क्या ऐसे situation में अगर आपने value जादा बता ही होगी और कम करना है में भी discount होगा में आपने excess value को reason के वज़े से जाज़ा बता दियोगी next tax charge मैंने 12% लगाना चाहिए मैंने यहां पर आपको 12% लगाना चाहिए ता tax लेकिन गलती से 18% लगा दिया जाज़ा लगा दिया original invoice में जबकि rate क्या था? 12% तो tax charge in the invoice is more than actual tax good supplies is return यह लेन कर लेना जब भी sales return हो तो sales return में invoice cancel होता है वो तो already upload होगया है upload होगया मतलब GSTRO अगर sales return होता है तो आपको क्या issue करने पड़ती है? credit note उसमें credit note जाती है the recipient found goods or service both supplied are deficient in quantity या quantity मैंने आपको 1000 का quantity का bill दिया पता चला कि आपको 950 quantity मिली तो फिर 50 rupees का क्या? क्योंकि invoice तो अपले हो गया तो 50 rupees का आपको क्या जाएगा? credit note या deficient service मैंने जो commit किया था उसके साब से service नहीं दे पाया तो मैंने credit note उसका issue होगा चार केसल में credit note issue होगा उसके बाद में reduction in output tax liability of supply shall not be permitted if incidence of tax and interest of supply has been passed on क्या रहे? वैसे credit note से आपकी tax liability कर में होती है पर अगर आपने ये बदन पास्फार्म किया होगा और recipient उसका ITC rewards नहीं किया होगा तो फिर आपको adjustment नहीं मिलेगी next debit note कर अच्छा debit note बतलब कम करके देना या extra collection extra collection तो extra collection होगा जब तुमने value कम लगाई और आपको कुछ extra collect करना है तो debit note या आपने tax amount कम लगाया आपने लगाने चाहिए थे यहाँ पे sorry, 12% और 30 दे आपने 80 लगा दिया और आपके higher rate लगा दिया जबकि आपने lower rate लगा दिया जबकि credit note जाएगी और quantity received amount वो case में debit note जाएगी तो पहला हो गया what are the tax implications of credit note and debit note को बताएगा credit note का tax implication क्या है जो month में मैंने credit note दी उस month के output tax liability से मेरा tax amount कम कर दिया जाएगा और debit note debit note से जो month में मैंने debit note दी उस month में उतने amount का tax collect किया जाएगा now third what is the time limit to declare details of credit note and debit note credit note की time limit है अगले साल का November 30th November और date of annual return whichever is earlier मतलब इस साल मैंने जो भी invoices दिये और मेरे customer को कम कर आना है तो government कहती है अगर बात करने की और tax adjustment की है तो अगले साल के 30th November या date of annual return whichever is earlier what is the time limit of debit note debit note की time limit नहीं है क्यों time limit नहीं है debit note की time limit है क्यों time limit नहीं debit note का क्योंकि debit note से tax कम नहीं हो रहा government को रेंग दिल रहा तो government कहती है debit note का में जो उसका कोई time limit नहीं है उसके बाद में mentioned the requirement for claiming reduction in output tax liability by issuing क्या credit note वो तो मैंने बता दिया आपको की उस month में कम हो जाएगा जिस month में आपको credit note issue किया Is it correct to state that debit note can be issued only after only for increasing tax liability by the supply अब दुकर fifth का answer क्या है okay yes debit note जख आपकी tax liability बरती है तब इसको supplementary invoice भी का जाता है okay उसके बाद में next Tartik and company or registered supply under GST provide following information regarding various tax invoices issued by during the month of क्या बता March पहला value of supply charge in invoice number one two lakh fifty thousand again the actual taxable value क्या 230 बता actual taxable value कितनी थी 230 invoice पे कितना लगाया 250 क्या जाएगा debit में प्रेडिट में प्रेडिट में प्रेडिट में जाएगी ना कम करना है ना दुसरा tax charge in the invoice number four was 32,000 again the actual tax liability is 68 debit में जाएगी और third case में value charge in the invoice number eight was three lakh twenty thousand again the actual value क्या four lakh twenty thousand तो यह तो wrong quantity considered high bullying तो इसमें भी क्या जाएगी debit में प्रेडिट में प्रेडिट करना पड़ेगा तो चलिए इस तरह से हमने यह chapter end किया tax invoice चलिए तो जोस्तर अभी next topic लेते है time of supply आजा यह topic पर time of supply simple topic है question number six पर आजा time of supply time of supply time of supply Okay, question no 6, here on the question. Determine time of supply, and then determine time of supply for the purpose of payment of tax under the CGST Act in the above cases. In the below cases correct? Now, A-Limiter is engaged in supplying engineering goods as well as job-work engineering goods. Job-work means supply-up service. तो वो supply-up goods में as well as supply-up service में. A-Limiter provides providing details regarding order received for the supply-up goods as well as job-work. और आपको T-R fix करना है. तो देखो, यहां पे supply-up goods दिया हुआ है और यहां supply-up services. दो section अगर आपको यादाते है, section 12 and section 13. Section 12, supply-up goods का TOS और section 13, time of supply-up services. Date of confirmation of order. Date of receipt of advance. Date of removal or completion of order. Date of issue of invoice. Date of receipt of balance. कुछ factor आपको ध्यान रख लेना है. पहली बार पर गूद्स के case में, supply-up goods के case में, बिल्कुल confuse मत होना TOS fix करते हुआ. Supply-up goods के case में, आपका TOS दो ही factor पर राएगा, invoice या last date of invoice. What is the last date of invoice in case of supply-up goods? Goods के case में last date का है? Remold for supply. Remold for supply. Receipt basis पे TOS नहीं आएगा. अगर part-part payment भी होगा तो भी TOS पाट-part में नहीं. बिल्स दो ही factor, invoice या last date of invoice. लेकिन, Finance Act 2023 से एक exception आया है. और वह exception आया, specified actionable claim. पहली बाद को आपको बता दो, specified actionable claim यह goods माना गया है. इसलिए उसका TOS under section 12 fixed होगा. तो आपको invoice, last date of invoice or receipt, whichever is earlier. यह सी एक ही case में लगाना है, और वह specified actionable claim. आपको receipt पहले ही तो यह सी basis पे लेना है. Otherwise, बाकि कोई भी goods के case में, यहाँ पे TOS, invoice and last date of invoice. तो अगर मैं पहले supply of goods की बात करूँ, supply of goods में दोई date ढूँड़ो, कौँसी दोड़े ढूँड़ना है? date of invoice, यह क्या, last date of invoice, whichever is, बाकि date कुछ भी काम की नहीं है, confused हो नहीं. अगर यह specific actionable claim होता, casino, lottery, betting, gambling, अगर है, तो फिर मैं रिस भी ले लेता. advance में आया, उसका TOS अलग, बाद में आया, उसका TOS अलग. ठीक है, तो ऐसे case में बीचोई दाल लियो, तो आपका TOS क्या fix हो जाएगा पिटा? Okay, goods के case में 17th of January. यह तो goods था, second, उनकी job work service भी है. यह problem मैंने इतना अच्छा बनाए, कि इसमें goods भी खुर हो जाए, as well as service में. Service के case में notification 66 by 2017 applicable नहीं है. मतलब अगर आपको receipt मिलती है, तो receipt पे TOS आएगा, advance पे TOS आएगा. इसमें law क्या कहता है? law यह कहता है, कि service के case में जहां रखना, if invoice issued within prescribed time, prescribed time मतलब 30 days, तो invoice or receipt whichever is earlier, और invoice not issued within prescribed time, कुछ याद आ रहा है आपको, तो इसके basis पे आपका TOS fix होगा, अगर यह दोनों से TOS fix नहीं हो पाया, तो ज़स दिन आपने provision किया in the books of account, वो date consider किया जाएगा. चलिए, तो goods का TOS, यह 17 आएगा, देख लो answer में, पहले का, क्या goods का TOS 17 है? Yes or no? Service में, अगर इन वो इन टाइम है, तो एक मिनट, सुमाए, service कब कम्प्लिट की तुमने? Completion of order, completion of order कब है, 6th of March, और invoice कब दिया गया? 11th March को, क्या invoice within time दिया गया? Yes or no? जिए जिए goods के case में, invoice on the date of remotely होना चाहिए, लेकिन service के case में ऐसा नहीं है, service के case में आपको कितना time दिया है? 30 days, okay, तो invoice within time है, अगर invoice within time है, तो invoice or receipt which is अलग, यह पार्ट-पार्ट payment होगा, अगर पार्ट-पार्ट payment होगा, तो पहले पार्ट का TOS अलग होगा, और दूसरे पार्ट का TOS अलग होगा, और दूसरा पार्ट payment जो बचा होगा है, उसमें invoice or receipt, whichever is earlier, तो दूसरा invoice basis पार जाज़गा, और वो कवाएगा 11th of March, क्योंकि उसका payment बाद ना आया, तो वो invoice basis पार जाज़गा, तो second year इस तरह से आज़एगा, सबज़गा है यह problem आपको? Yes, ठीक है, चलिए, second देखते है, A Limited has purchased a goods taxable on river charge basis, Goods purchase किया और river charge basis पे purchase किया from B Limited, invoice dated में, उसका invoice May 4 का था, A Limited received the goods on 12th में, and make the payment on 30th में, What would be your answer if goods are received on June 12th? पहले तो, section 12 के हिसाब से, अगर आपने कोई ऐसा goods खरीदा है, let's take example, cash units बकिरे, जिसका river charge में GST आता है, तो उसका river charge में GST, section 12, 3 से fix होता है, section 12, 3 कहता है, Goods के case में, date of receipt of goods, में साथ learn करो क्या है, date of receipt of goods, यह second date of payment, payment की दो dates आ सकते हैं, book entry, book entry या debit to bank, और 30th birthday, I repeat, 30th, 61th नहीं क्या, 30th birthday from suppliers invoice, supplier invoice करता गेटा, 4th में, 31st day निकालो, 4th को छोडो, कितना 31st day, में के कितने दीन वे 26, 26 आए गा, और 27 हो जाता है, में के कितना हो जाता है, 27, 27 और 3, प्लस 1, 4th June, क्या हो जाता है, 4 June, तो अब आप क्या करना है, आपको लेना है, यहाँ पर date of goods का रिशु होगा, 12 में, 12 में, पेमें कर वो आप, 30 में, और 31st day कर आ रहा है, प्लक आप June, whichever is earlier, तो क्या earlier आ रहा है आपका, 12 में, तो पहला TOS का fix होगा, 12 में, What would be your answer, एक गुशा रिशु आउन क्या, June 12, अगर June 12 को goods रिशु होता है, तो अब आप यह date मतलो, June 12, 30 में, and 5 June, इसमें से पहले कौन आ रहा है, 4 June, sorry, 30 में, तो यहां पे TOS कब आ जा रहा है, 30, देखो आपको दो answer होगे, चेक कर लो, पहला answer May 12 होगा, Yes or not, और गुशा answer क्या, May 30, May 30 होगा, चलो यह भी होगया, रिवर चालवला, हमने कवर कर लिया, चलो next, A Limited receives the order, an advance payment on 5th January, for carrying out architectural designing job, in a service, it delivers the design on 23rd April, by oversight no invoice issued at that time, and it is issued much later, आप इस्पाई लो प्रिस्काई परे, मुझे बता, अगर supply of service है, और invoice not within time होगा, I repeat, invoice not within time होगा, तो क्या TOS कैसे fix होगा, date of completion or receipt, whichever is earlier, अच्छा इनका service cup complete होग, payment मिला 5th January को, advance payment को, और service cup delivered होग, 23rd April, तो क्या बिटा, date of completion or receipt, whichever is earlier, तो क्या होगा बिटा, 5th of January, advance मिला, यह सुना, चेकर आंसर, 5th of January को आएगा, उसके बाब में चलो, तो यह भी आस्पेक कवर होगा, कि advance मिलता है तो service के case में, invoice नहीं दिया, तो completion or receipt, whichever is earlier, 4th, investigation shows that, A Limited carry out service of cleaning and repairs of time, in an apartment complex, for which Apartment Honours Association showed a payment in cash on 4th April, to them, against the work of their description, the date of the work are not clear from the records of A Limited, A Limited have not issued the invoice and entered the payment in their books of account, एक प्रोवीजो थी और प्रोवीजो यह करती है, देखो, service के case में, अगर आपका clause A clause B से TOS नहीं fix होता है, तो जिस दिन recipient ने अपने books में entry कर दी, उस दिन आपका TOS मान लिया जाएगा, regular example जो है, मैं इसका इस सरह से देता हूँ, तो आपको click हो जाएगा, okay, clause C, देखो, V Smart Academy, V Smart Academy, यह example आपको याद आजाएगा, मैंने लिया तरह को लिए class में, और जैसर का, V Smart Academy और जैसर का, अब देखो क्या था, अभी 31st March था समझ लो, 31st March करो, okay, जैसर supplier of service है, okay, V Smart Academy, recipient of service है, अब जैसर का अभी जो batch हुआ, जैसर ने का कि सर, इस batch का bill, मार्च के बाद करना, यहनि मैं इस batch का bill, जो आपको मार्च के बाद दुगा, जो batch fair में चालोगा, okay, मार्च के बाद दुगा, मैंने का, okay, अब जैसर ऐसा क्यों बोल रहे है, क्योंकि वो जो, इस fair में जो batch चालोगा, उसका income वो इस साल में record, नहीं करना चाहते है, ठीक है, तो सर, batch बाद में complete होगी, अभी तो सर देडी में ना हुआ है, okay, मैं batch बाद में दुगा, अब जैसर अपना revenue record नहीं करना चाहते है, शायद उनका revenue बहुत बड़ा होगा, ठीक है, तो वो इसके पर income tax देना नहीं चाहते है, invoice bar पर issue करना चाहते है, अब V smart के लिए problem क्या है, V smart के लिए problem है कि V smart अपना expenses book करना चाहते है, क्योंकि V smart अगर अपना expenses book करेगा faculty payment, तो profit कम होगा, और profit अगर कम होगा तो tax कम आएगा, तो मैंने जैसर को बड़ा, V smart के लिए नहीं चाहते है, वो तो जुझे बिल देना बड़ेगा यार, वो जैसर कह रहे है, जैसर मतलब supplier of service, वो बिल देनी रहे है, अच्छा by law नहीं दर है, क्योंकि law यह कहता है कि जिस दिन service complete होगी, वहाँ से 30 days में, अरे yes or no, वहाँ से 30 days में, उनके पास option है, पर मैं चाहता हूँ कि accounting principal के साब से, मैंने का जैसर, यहाँ पे देर-देर मेना हो चुका है, समझना है क्या, तो different payment basis for revenue recognition आदे पैजका तो होना चाहिए, अर्या है ना, accounting standard कुछ पता है कि आपको हाँ, तो आपको प्रेजका तो आपको प्रेजका तो आपको प्रेजका तो आपको प्रेजका ने 50% देता है, और मेरा expenses अब उनका कहना है कि नहीं, क्योंकि वो GST law के साब से bill बाद में भी जे सकते हैं, अब उन्होंने invoice नहीं दिया, no invoice, और मैंने भी अभी तक payment उनको नहीं किया, लेकिन मैंने accounting principle के हिसाब से, मेरे books में उनकी provision create कर दी expenses डालके, faculty payment expenses and amount payable to Jai Sir, 50%. अब GST law केता है, क्या केता है, अगर supplier में invoice भी नहीं दिया होगा, और supplier को payment भी नहीं आया होगा, यह सबज में है किया, तो ऐसे situation में, जिस दिन recipient ने अपने books में entry कर दी, उन भी Jai Sir का TOS मान लिया जाएगा, और Jai Sir को accordingly GST देना पड़ेगा, मैंने कर दी 31st March को, अगर है ना, अब क्या होगा, इसके impact क्या होगे, कि अगर मैंने 31st March को provision करना दिया, faculty payment का, तो यह income ने, GST law के इसाब से, जितना भी मैंने book किया, उनका TOS 31st March को मान लिया जाएगा, जिसकी due date 20 है तो, April, तो मैंने Jai Sir, अभी नी बता रहे Jai Sir को, मैं बता रहे 10 तरीक के पहले, GSTR 1 के पहले, Yes or No, मैंने entry कर दिया, तेरा TOS आगया है, तो accordingly देख लेगा, ठीक है, इन सिंपल में law यह कहता है कि, अगर supplier ने invoice नहीं दिया, और payment में ने लिया पर recipient अपने books में entry कर दी, तो supplier का TOS आजाएगा, और GST देना पड़ेगा, ठीक है, तो रखे रिक में भी तो देखो यहाँ पे, देखो supplier जो था, उसने ना bill दिया ना payment लिया लेकिन, उसका जो recipient थे उसने, recipient ने 4th April को entry कर दिया, तो अगर recipient ने 4th April को entry कर दिया, तो क्या supplier का TOS recipient के books of account के base पर आ जाएगा? Yes, 4th April को आजाएगा, चलो यह भी aspects हमने देख लिया, उसके बाद में 5th, A form of advocate issued invoice for the service to a limited on 17th February, advocate ने invoice दिया 17th February को, payment is contested by a limited on the ground that, on account of negligence of a firm company, was dismissed by court for non appearance, which is necessary further appearance for which the firm is billing the company, the dispute dragged on and finally payment made on 3rd November, मतलब a limited ने advocate की service लेती, अगर a limited advocate की service लेता है, तो river charge में liability किसके पर आती है? अगर legal service लिया, पर a limited ने payment की लिया, कुछ dispute के वजए से, बाद में settle हुआ, पर payment कब किया है? 3rd of November को. Now, सबसे पहले कि a limited अपना TOS कैसे fix करेगा? उसने service ली, इसलिए section 13.3 के इसाब से TOS फिक्स होगा river charge में, और river charge में service का TOS कैसे fix होता है? यह रक्टा मार के जाना question आने के पुरे चांसे से section 13.3 लिख लो, section 13.3, रक्टा मार के जाना, इस पर question आने के चांसे से, तो 13.3 में, service के case में TOS होता है, तीन देट होती है, date of book entry, date of payment debited to bank, और 61.3, I repeat the word क्या, 61.3 from suppliers invoice, whichever is ideal, तो बताओ इन्हों पेमेंट कर किया था, और case study पढ़के बताओ, मेरे चेहरे के कुछ नहीं लिखा है, तो पेमेंट किया था, 3rd November, और 3rd November कर तो date of payment, payment की due dates, और क्या 61, goods में एक एलिमेंट जाद है, date of receipt of goods है, service में date of receipt of service नहीं है, reverse charge का TOS सिब 2 factor पे, कौनसे 2 factor पे data payment, payment की due dates, और 61 पे राम क्या, suppliers invoice, कुछ यादा है किया, तो 2 factor पे TOS है, तो मुझे यह बताओ, यहाँ पे invoice के 61 पे कितना होता है, रिवर चार्ज में invoice basis पे TOS मुझे फिक्स करना, और कि रिवर चार्ज में TOS जो फिक्स होता है, वो 31st day या 61th day from the supplier's invoice, I have understood, तो 17 Feb से 61th day निकालो कितना होता है, क्या आ रहा है 17th Feb से 61th day, 19th April आ रहा है, 19th April यह 61th day आ रहा है, और date of payment क्या रहा है, which is earlier, तो आपका TOS कब आएगा, 19th April को आएगा, चलो देख लो एक बाए answer सही क्या, 19th April, आएगा सही answer, उसके पाद में, चलो यह भी aspect कर होगा, service कर इवर चार्ज कर होगा, meal coupon are sold to a limited on 9th August for being distributed to employee, of the क्या, sale company, the coupon are valid for 6 months, and can be issued against purchase of food item, Employers use them in various stores for purchase of various edible items on different date throughout the 6 months, coupon मतले voucher, voucher का TOS कैसे fix होता है, पहली बात तो यह कोई discount voucher or discount coupon निए, ऐसे voucher जिसमें goods over service देने का वादा किया, समझना है, जैसे आप shop or store पर या रहे हो, तो वहाँ पर आपको कुछ purchase पे voucher मिलता है, जिसमें यह voucher आप ले लो, और यह voucher में आप यह specific goods खरीच सकते हो, ले सकते हो या आप हमारे store से कुछ भी up to 1000 ले सकते हो, जिसमें discount निए जा रहे है, कुछ goods for service देने का वादा किया जा रहे है, कुछ voucher पे GST आता है, उसका TOS कैसे होता है, अगर वादिपाइबल है, अगर वादिपाइबल है तो data issue of voucher, और अगर वादिपाइबल है तो data redemption of voucher, अगर आपको आपको आप कूपल कोई भी item में in cash हो सकता है, तो वादिपाइबल है या अगर है, other than identifiaबल है, other than identifiaबल है, मतलब इसका TOS कब आएगा, देखाओ, redemption of voucher, कब redeem होगा? नहीं वो, नहीं नहीं, 6 months पे जब भी आपका answer यह आएगा date तो नहीं मिलेगी, आपका answer यह आएगा, जब भी employee redeem करेगा, on that date TOS will arise, तो देख्लो answer क्या दिया है, date of redemption of voucher, नहीं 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 नहीं, नहीं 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 नहीं, सब्सक्राइब करेगा, इंकम tax and money laundering case against Mr. A, who is the employee of A Limited, working in a large volume of undisclosed asset, which he claimed as a service income, on this basis GST authority investigate the GST liability, okay, GST authority थुरू लेते गीडी काम करता है सब, हां, जहाँ पे तेकाँ है, the date of provision of service, whether in the first half or second half of the financial year being scrutinized by income tax authorities, are not known, Mr. A voluntarily pay GST during the investigation, sir, बहुत कुछ पर लिया, पर किस से दिलेर को समझ में हा रहा है, कि अगर कोई भी उपर के सब से आपका TOS फिक्स नहीं हो पा रहा है, तो यहाँ पे बेज जेज्मेंट, यहाँ रेसिडिरी केस से आपका TOS फिक्स किया जाता है, जनरली यह सेक्शन 12,5 यह 13,5 उन लोगों क्या इसमें यूज़ होता है, जिन्होंने कोई भी books of account मेंटेर नहीं करे, chronicle tax evaders है, और कि chronicle tax evaders है, तो थब TOS कैसे फिक्स करना, मतलग क्या, अगर सामने वाला invoice issue करता है, तो invoice की date मिल जाती, अगर फामने वाला remote goods की date की records maintain करता है, तो remote की date मिल जाती, क्योंकि invoice नहीं तो date of remote, service के case में invoice नहीं तो date of completion, जिस दिन complete किया वो भी विडिगा तो भी चलेगा, तो भी चलेगा, मतलग यहां पर आपको तीनों से एड भी किल जाता है, तो भी आपका काम हो जाता है, और tiers fix हो जाता है, पर कोई chronical tax evader है, और उसने कुछ भी mentored नहीं किया है, और उसकी tax liability आई है, तो recidury case कहती है, कि अगर वह person return के provision में आता है, तो due date of return, नहीं तो यह कंदा, जिस दिन भी tax pay करेगा, वो उसका time of supply माना आए, तो accordingly आप इसका answer दोगे कि भाई, T.O.S. जो होगा, जिस दिन भी voluntary pay करेगा, उसका T.O.S. आएगा, उसके बारे, 8. A limited supply goods of Rs. 50,000 to its customer Mr. C. On 1st January, on a condition that payment for the same will be made in a way. However Mr. C made a payment for the same goods on 2nd February, and the interest amounting to 2,000 charge. What is the time limit? Sorry, time of supply, with regard to addition in value value of interest. GST में interest दो type क्यो होता है, एक interest on loan advances or deposits. वो interest on loan advances or deposits जो होता है, वो exempt है, except credit card. I repeat the word, except kya credit card. बाकि वो interest आपका exempt होता है. Now, interest on loan advances or deposits, sorry, interest for delay payment of consideration, यह interest पर GST आता है, और section 15-2-D के सबसे, यह part at the value माना जाता है. ठेक है? पर इसका TOS, जिस दिन invoice बना उस दिन नहीं आता है. इसका TOS, as per section 12-6 or 13-6, when such interest is received, I repeat the word, when such interest is received, उस दिन उसका TOS आएगा. तो यह पता है interest का मिला? 2nd February, और 2nd February का मिला है, तो उस दिन उसका TOS time-out supply आएगा. यह भी आस्पे कार हो गया आएगा. A.L.E. बने took telecommunications service from BSNL, for the month of January 26, bill amount was 5000. It made a payment 5500 with the instruction to adjust the excess payment against the next month's bill, and same was adjusted on BSNL in case of his next month bill payable on 5th of March. Invoice issued on the same date. What will you answer, if payment is made on 6500, अगर आपको पेमेंट एकसेच मिलता है, अब टूपीस क्या ? वन थांस, इन केस आप सप्लया और सर्फिस तो अगर आपको एकसेच पेमेंट , तो आपने महीं माँदा हा लेकिन कस्टरमन में एकस्ट्रापे किया समझ लो मैं आपको टेलीफोन बिल दे रहा हूँ यहां पर 1500 का और आपने 2000 मुझे पे कर दिया तो जनरली टेलीकॉम कंपनी क्या करती है 500 नेक्स बिल में अच्जिस करके देती है तो अब लॉग क्या करता है कि अगर एकस्स पेमेंट सप्लायर को मिला होगा इन एडिशन टो इनवाइस और वो जो एकस्स पेमेंट मिला वो अब टू क्या होगा 1000 होगा तो वो केस में इंस्ट ओपिक्सिंग टीएस और एडवांस वो टीएस जो फिक्स कर सकते है जब नेक्स बिल इशू करेंगे तब भी टीएस फिक्स किया तभी चलेगा तो नेक्स बिल का इशू किया बता है तिप्टाप मार्च को तो एडवांस में 500 रुपे बिला उसका अब टाइम आप इशू इनवाइस तब भी टीएस फिक्स किया तभी चलेगा लेकि अमांट अप्टो 1,000 ही होना चाहिए अगर आपका बिल 6,500 का होता है तो बता एक से सवाण कितनी होती 1500 और 1500 के केस में अमांट 500 रुपे सरी 1000 के उपर तो ये केस में सप्लाप सर्विस है तो एडवांस का टीएस किस पर आएगा एडवांस पर ही आएगा मतलब मतलब जिस दिन आपने क्या इशू किया ुआ सेम्देट इनवांस और आपका टीएस जो आएगा वो जिस दिन एडवांस मिला उसी दिन आपका टीएस आएगा तो चलो ये भी फैक्टर हमने कवर कर लिया इस तरह से हमारा टाइम आपस अपलाय का ये कुश्चन कम्प्लीट होता है नेक्स इस पर आजाए बिटा, question number 7 पर आजाए. question number 7 पर आजाए. नहीं, यह तो मैंने ले लिया, अगर आपने amendment देखा होगा, तो amendment में कहती नो वाला लगत्ति, कैसे नो वाला, अगर amendment में ले लिया, तो मैं यह repeat नहीं करूगा, और किसी ने अगर amendments नहीं देखी होगी, तो तो देखना पढ़ेगा, option नहीं है, तो यह question मैंने amendment में cover कर लिया है, तो यह आपने वहाँ देख लिया, बस यह question में main factor क्या है, मैं बता देता हूँ, यह question में, अगर कैसी में है, lotery है, rating है, off-dacing है, तो इसका tiers, receipt basis पे भी आता है, ठीक है, यह क्योंकि this notification 66 by 2017, जो है, specified actionable claim को applicable नहीं है, इसलिए अगर आपको advance मिला, यहने इसका प्योज़ तीन factor पे आएगा, invoice, last date of invoice, or receipt, whichever means, ठीक है, वो तीन factors को आपको consider करने पढ़ेंगे, पिचलो, इस तरह से हमारा यह chapter complete हुआ, time of supply, अब आजा next chapter return पे, यहाँ पर एक question मैंने, question number 26 बना है, पोशिश कि यह सारे aspects को cover करने, ठीक है, Mr. Jeet, आजी और घिस्टे विसे किण वेगा, अजूर कि अग्रेश बै। अब एक अग्रेश अग्रेश किणा यहाँ, इस अग्रेट आटोब्सेटन आख आटनोगे, वह यह व्यू में है कि GSTR1 जो है, अगर आपका अग्रिगेट अप्रसेडिंग फिनाइशियल एर का पाईव करोर से कितना लिमिट दिया है? अगरिगेट अप्रसेडिंग फिनाइशियल एर का पाईव करोर से कम है, तो वो सिच्विशन में आपको कमपोजिशन भी क्यू आपका एंसर यह आएगा, आपका एंसर यह आएगा, कि GSTR1 जो है मंतली स्किम में 11th दे को फाइल होता है, अगरिगेट अप्रसेड इस पाईव कर सकता है? पहले बर मैने का वो फाइल कर सकता है Next Mr. Jip is filing GSTR-1 every month during the month of February he was out of India so he did not do any transaction during the month he believes that there is no transaction there is no need of GSTR-1 for the month of February is it correct? नहीं आपको नील GSTR-1 फाइल करना पड़ेगा पर फाइल करना पड़ता है और अगर आपको कोई भी taxable supply नहीं है और GSTR-1 नील है तो आप SMS के थ्रू भी फाइल कर सकते हैं GSTR-1 ठीक है? चलो, first हो गया यह expect भी cover हो गया यह भी cover हो गया Next List of the details of outward supplies which can be furnished using invoice furnishing facility List the details of outward supplies which can be furnished using invoice furnishing facility Also briefly list the cases where registered person is debat from furnishing details of outward supplies GSTR-1 very important Okay यहाँ पर अगर आप question number 3 यह बर आने के chances है In fact में आप जो है invoice-wise detail interested or interested supply का दे सकते हो registered person और debit mode credit note का IFP में detail पहले उन्हाँ IFP को mini GSTR-1 भी कहा जाता है कुछ याद है क्या? अच्छा, कोई बदा सकता है IFP facility QI? IFP compulsory नहीं IFP compulsory नहीं है कि अगर कोई customer को ITC चाहिए क्योंकि आपका GSTR-1 भी अप्डेट नहीं जाने वाला है और customer को मंत ही ITC चाहिए तो आप किसके तुरूफ pass on कर सकते हो? IFP without form furnishing detail GSTR-1 और IFP very important इस बार इसमें question आने के पुरे चाहिए कौन से cases में आप इस month का GSTR-1 या IFP file नहीं कर सकते है total 5 cases दी है okay रच्टा मार लेना ठीक है total 5 cases दी है अगर आपने last month का return file नहीं किया होगा GSTR-3B तो आप इस month का GSTR-1 file नहीं कर सकते है अगर आप QRMP scheme में होगे तो QRMP scheme में last quarter का अगर आपने 3B file नहीं किया होगा तो इस quarter का GSTR-1 या IFP file नहीं कर सकते है यह दो तो ठीक है आपका बता है तीन जो add होगे है यह तीन आपको अच्छे से पढ़के जाना है अभी क्या हुआ दो intimation concept डेवलप होगा है rule 88 C और 88D में अगर आपका output tax mismatch हो रहा है ने GSTR-1 में आपका output supply जाए है और 3B में कम आ रहा है तो इसके एक intimation आती है आपको portal से जो section 88D में आती है तो sorry 88C में आती है अगर mismatching of taxes between GSTR-1 and 3B तो वो intimation में वो बताता है कितना mismatch हो रहा है you have to pay that differential amount और इभी दो आंको pay then provide explanation अगर आपने differential amount नहीं दिया या उसका explanation provide नहीं किया तो आपका GSTR-1 freeze हो जाता है आप इस one का GSTR-1 file नहीं कर सकते हो 88D में आती है excess ITC मतलर अगर आपने ITC GSTR-2B से जादा लिया कुछ किसम अलाट भी है जैसे RCM RCM 2B में अबड़ नहीं होता है तो RCM आप खुद लेते हो यह समझा कि नहीं समझा RCM का ITC तो अगर RCM टी है पर इसके अलाट आपने को वे excess ITC लिया जो आपके 2B में mention नहीं है उसकी intimation आती है 88D में वो differential amount आपको pay करना पड़ेगा या उसका satisfactory answer देना पड़ेगा अगर दोने भी नहीं नहीं दिया तो आपके GSTR1 freeze कर दिया जाता है और last आपकी bank details अभी मैंने बता है bank details आपको कितने दिन में दनी पड़ती है नहीं नहीं bank details registration के बाद हमने क्या दिखा था 30 days कुछ आज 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 क्या 30 days और data filing GSTR1 या IFF whichever is और आपने bank details GSTR1 file करने के पहले नहीं दी या IFF file करने के पहले नहीं दी या 30 days में नहीं दी from the data registration तो वो situation में यहां पर आपका GSTR1 freeze कर दिया जाएगा यह past situation learn करके जाना उसकी bank में और दिको कभी कभी मैं आपको यह भी बता दू revision करते हैं कि आपके बहुत सारे union problems होते हैं जिसके वज़े से पढ़ाई नहीं होती जैसा अभी class में बैठे हो आप कोई किसी के दानी हो तो उसका union problem में होते हैं आज उसने देखा इच नहीं सब के अपर में problem होते हैं तो best मैं इतना ही कहना चाहोगा कि किसी भी reason के वज़े से आपका जुनन हो या ना हो अगर आपका पढ़ाई नहीं हुआ written chapter पढ़ना नहीं हुआ इसमें का अगर आगे तो बाजी बाजी मार लिए तो ऐसे situation में क्यूंकि मैं क्यूंकि मैं सब difficult adjustment जो आटी में क्यूंकि मैं तो अगर इसमें से कुछ आ गया आपका पढ़ाई हुआ है आपने पढ़ा हुआ है चलो उसमें भाजी मार लिया आप तो चलिए उसके बाद और नेक्स देख लेते हैं Mr.J. did not file GSTR 3B for the month of June but he want to file GSTR 3B for the month of क्या? July. Is it possible? पिछला GSTR 3B आप नेक्स GSTR 3B दे सकता है नहीं? Also elaborate the provision relating to NIL GSTR 3B क्या वो NIL GSTR 3B file करेगा? Yes और अगर कोई taxable amount नहीं होगी तो SMS के थुरू भी file कर सकता है Now, next If Mr.Jit is registered taxpayer under composition scheme अच्छा, वो composition scheme ले रहे and did not make any taxable supply during the quarter ending September 2018 Is he required to file CMP08 for such taxpayer? question, बहुत ही अच्छा है quarter में कोई भी उसका taxable नहीं है क्या CMP08 उसको file करना पड़ता है या नहीं करना पड़ता है? CMP08 जो है return के लिए कंपर सरी है GSTR 1 अच्छा किसे को पता है CMP08 क्या होता है? नहीं पता composition scheme में return quarterly return yearly आते है composition scheme में return yearly आते है कौन सा होता है GSTR 4 जिसकी due date होती है 30th April लेकिन आपको payment जो करने पड़ते है composition scheme में quarterly करने होता है composition में quarterly payment करने पड़ते है जिसका statement जोता है statement क्या होता है CMP08 वो quarter होने के बाद अगले मैने के 18 तारिक को file करना पड़ता है what is the due date of CMP08? 18 तो ऐसे situation में अगर आप file का answer देखते हो तो मैंने file का answer लिखा है कि Mr. JIT is required to file JIT हाँ CMP08 भी file करना पड़ता है CMP08 भी file करना पड़ता है as well as JSTR 4 भी उसको file करना पड़ता है तो CMB08 भी उसको file करना पड़ेगा even though इसका tax permit नहीं होगा 6th number देखो If Mr. JIT is registered dealer in Maharashtra paying tax under composition levy from 1st April higher he opt to pay tax under regular scheme from 1st December Is he liable to file GSTR 4 for the state financial year during which he opted for composition scheme? Yes अब मैं आपको बता दू कि even though in between आप composition से normal चले गए लेकिन जब तक आप composition scheme में थे तब तक का period का GSTR 4 आपको file करना परेगा financial year होने के पार Now next Mr. Yesh has filed GSTR 3B before due date under section 39 but some changes are to be made so he want to revise the return advice Mr. Yesh regarding rectification of error also state the maximum time limit to furnish GSTR 3B in case of failure to furnish the SIM अब देख में आपको बता दू GSTR 1 में अगर गलती हो जाए या GSTR 3B में गलती हो जाए तो उसमें rectification allowed है I repeat rectification allowed है पर आप पुराना GSTR 1 और 3B rectify नहीं कर सकते हो जो मन्त में आपको अपको April का GSTR 1 था last April का GSTR 1 था उसमें mistake पता चली mistake अभी पता चली ऐसे situation में जो मन्त में आपको mistake पता चलीगी वह मन्त के GSTR 1 में prior period item amendment table होता है I repeat prior period item amendment table होता है उसमें rectify होता है पुराना GSTR 1 open करके rectify नहीं हो सकता पुराना GSTR 3B open करके rectify नहीं हो सकता जो मन्त में mistake पता चली वह मन्त में GSTR 1 था 3B में एक table होता है prior period items उसमें आप rectify कर सकते हो आपको बचाना परता है Now 8th number Mr. Yesh is winding a bit business in Maharashtra A tax consultant of Mr. Yesh suggested that Mr. Yesh will have to file either annual return or final return at the time of voluntary cancellation of registration in the state of Maharashtra Do you agree with this time taken by consultant of Mr. Yesh after you are coming Mr. Yesh business line up कर रहा है और उसका tax consultant कह रहा है कि उसको annual return or final return at the time of voluntary cancellation of registration देना पड़ेगा सबसे पहले बात कहते है annual return Annual return उसकी जो date रहेगी कौन से date रहेगी 35th December तभी उसको देना पड़ेगा उसके पहले इमिजट देने की जरुवाद नहीं है Final return क्या होता है Final return concept पड़के जाना है क्यूकि इस बार RTP में भी question पुछलिया है और इसके पहले दो साल पहले question आया था इसलिए final return वाला concept अच्छे से करके जामन लिख लो Final return क्या होता है मैं आपका बता दे जब भी इन्या में कोई भी अपना GST registration number cancel करता है तो cancel करता है तो उसको in addition to monthly return in GSTR TV अपना final return भी देना करता है प्यकि अपो cancel ही कर रहा है तो final return तो भी आता है जब registration cancel होगा I repeat registration cancel होगा उसकी date रिखिया है 3 months from the date of cancellation I repeat 3 months from the date of cancellation or order of cancellation whichever is later okay अभी 20th March की बात है मेरे client को cancellation order मिल गी और cancellation order में ये लिखा कि ये cancellation 1st of April 24 से किया जाएगा समझ में आया क्या order कर मिल इसको 20th March को ही लेकिन कब से cancellation मिला 1st April तो date of cancellation or date of order which is later अभी later क्या है 20th March या 1st April 1st April तो यहां से 3 months में आपको final return देना पड़ता है कभी-कभी cancellation की date जो होती है retrospective होती है कुछ लोगों cancellation पुरानी date से मिलता है तो order आजाएग पर cancellation पुरा भी date से मिलता है तो इसमें whichever is later order later तो वहां से 3 months उसको return file करना पड़ता है final return तो यहां पे annual return तो due date को देना पड़ेगा final return तब देना पड़ेगा जिस दिन cancellation date आगी यह order whichever is later वहां से 3 months next is Mr. Yesh is required to file annual return also if yes what is the due date as they say also mention the exception very important यह भी पड़के लगना annual return के exception क्या है पर्ली बात तो जो भी GSTR 3B file करेगा जाने सुनना जो भी GSTR 3B file करेगा उसको annual return देना पड़ेगा तो अबर यह 3B file कर रहा है कौन? Mr. Yesh तो इसको annual return देना पड़ेट इसको exceptional लें करके जाना किसको annual return देने की जरुबद नहीं है annual return देने की जरुबद नहीं है पहला CTP CTP मतलब graduate taxable person दूसरा NRTP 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 को देने की जरुबद नहीं है MCQ question पुछा गया था NRTP need to file annual return? No annual return, NRTP को देने की जरुबद नहीं है फिर ISD Input Service Distributor या TDS, TCS Collector TDS, TCS अच्छा TDS कौन देने की जरुबद करता है? Government रहाना Government, Government Authority या Government Society PSU Public Sector Undertaking वो TDS देने की जरुबद करता है तो उनको जो TDS के लिए registered है उनको annual return देने की जरुबद नहीं है और TCS याने Electronic Commerce Operator उसके पाद मैं इसके पाद में इसके पिनाल पेजन if any or non filing return under section 39 and 44 यह देखो यह परनावा question तो पढ़ लेना अलग-अलग parameter पर लेट पी दी रही है ज़स्त रीड करके जाना कि उसने नहीं return होगा तो लेट पी कितना 10 और 5 करूर के नीचे होगा तो लेट पी कितना तो वह आपने पढ़ लेना इगना go through करके जाना learn करना थोगा मुश्किल है पर go through करके जाना Last Is it compulsory for Mr. Yes to file return by himself No Then who is required to furnish return for Mr. Yes during the tax period A concept of GFTP Goods and Service Tax Practitioners Okay तो जरूर नहीं कि आपे return file करो Goods and Service Tax Practitioners भी आपके भी आपे return file कर सकता है तो यह चलो यह आपने question से लिए सारे aspects को मैंने cover करने की कोशिश किया है Okay यह return chapter में उसके बाद में और कुछ दिया है इसमें एक ही question है न चलो payment of tax यह chapter ले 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 तो ठीक है यह chapter हमारा यह last chapter रहेगा और इसके बाद में मैं बाकी के बच्चे तीन चार चप्टर जो है इसको पहले मैं अच्छे से रिकॉड करके आपको प्रवाइट कर दूगा ठीक है अब आजाओ payment of tax TDS and TCS okay payment of tax TDS and TCS question number 11 प्रव answer the following questions independently independently एकमेच से कोई connection नहीं है 1. ताहिल is a supplier of taxable goods in Kannataka he got registered under GST in the month of September कों से मन में registration लिया? September and wishes to pay his IGST liability for the month since he making GST payment for the first time he is view that he need to mandatory have the online banking facility to make the payment of GST offline payment is not permitted under GST you are required to appraise this file regarding various modes of deposit in electronic cash leisure address him with regard to falling issue आप अपने cash leisure में पैसा कौन-कौन से बोर से डाल सकते हो और आपका payment जो cash leisure में होगा वो एक internet banking कुछ यादा रहा आपको internet banking उसके बाद में UPI भी allow कर दिया है loaded card credit card भी allow कर दिया है ITGS भी allow कर दिया है you are required to appraise cell regarding various modes of deposit further advising regarding following issues आप manual चालान alone under GST across the counter आपको जो allowed है वो अपto कितना 10,000 अपto 10,000 आप across the counter पे कह सकते हो what is the validity period of child आपकी जो payment चालान है उसकी validity period 15 days 15 days होती है is cross utilization among major and minor is electronic cross leisure permitted yes याने आपके cash leisure में IGST में balance जादा है और यह balance आपको CGST और LGST में shift करना है तो वो जो आप balance shift कर सकते हो PMT 0 नहीं लेकिन इसका answer कैसे दिया इन्होंने see आप cross utilization तो आप PMT 0 नहीं यह चालान से amount shift कर सकते हो IGST का CGST CGST का LGST में और आप accordingly payment use कर सकते हो नहीं नहीं आपर second देखो मेसस ABC & Company have defaulted in filing the return under section 39 of CGST Act GST Act 3 for the month of March within the specified due date reason for such delay is attributable to delay in closure of books for the March which have been finalized during May GFT common portal prompted payment of late fee payable under section 47 of CGST Act for the son of 2000 under CGST or SGST Act accountant of ABC & Company sought your confirmation for payment of such late fee through a balance available in electronic credit laser answer इससर एक लाइन कही है explain the manner of utilization of ITC वाई साब ये तो तो तुम जब GST में बच्चे थे तब से ये कर रहे हो सर नहीं आदा है manner of utilization of IGST IGST का credit पहले IGST में use होगा बाद में remaining जो होगा वो CGST IGST में use होगा in any ratio पर हाँ ये इतना simple है पर question ही नहीं समझागर आपको तो फिर क्या आता है और generally होता क्या ठीक है exam में ये situation बहुत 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 आती है कि जो आप अच्छे से परते हो उस पर tough आता है और जो आप छोड़ते हो उस पर easy आया तो वह आता नहीं है तो आप तो इधर से भी कियो इधर से भी ठीक है इसलिए चाय कुछ भी हो जाए आपका exam के पहले अगर 50% पढ़ना हो जाया GST हो गए तो बागी 50% ही question पढ़के चले 100% complete कर ले yes or no क्यों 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 कर रिखा पको easy आगया आपको पढ़ा हुआ आगया तो हम उसके लिए ready चलिए तो अच्छा वह बताया है मैंने CGST का credit CGST में IGST SGST का credit SGST में IGST कुछ या दारा आपको उसके बाद में Mr. Manik provides Pauling information regarding his tax and other liabilities under GST law as per electronic liability register ये चायद है आपकर नेसका Tax due for the month of May 25,000 Interest due for the month of May 2,000 Penalty due for the month of May 3,000 June का दिया tax due 35,000 Liabilities arising out of demand notice 48,000 Mr. Manik wants to clear this liability of demand notice first Discut the provision of order discharge GST liability 49.8 of GST and advice Mr. Malik जहां तर देखा जाये तो एक मिनटा हमारा करन में है और दूसरा क्या आप June है इसमें मंत नहीं दिया है क्या क्या है What is the एक मिनटा एक मिनटा एंसर देख लिया तो और देखा जुआ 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 एक सरफ यह टेत और और जुआ वर एक एक Tax Demanded Officer, मतलब आपने Assess नहीं किया और Officer कि स्टूटी नहीं हुई, Investigation हुआ और उसने Tax Identify किया यह Tax तुम पर लगेगा, उसको कहते है Tax by Demand Notice, ठीक है जब भी आपके Cash Ledger और Credit Ledger में Balance रहेगा, उसकी Chronology समझ लो किस Chronology में वो यूज होगा जब भी आपके Cash और Credit Ledger में पैसा आएगा, तो सबसे पहले वो पैसा यूज होगा Self Assess Tax of the Previous Month, एक मिनट क्या वर्ड किया हमेंने Self Assess Tax and Dues of the क्या, Previous Month, ठीक है उसके बाद में भी Balance है, तो Self Assess Tax of the क्या, Current Month और उसके बाद भी Balance है, तो जो आपके अगेंस में Demand Notice आई, उसके अगेंस में होगा है तो पहला सब्सक्राइल है कि Mr. Money want to clear his liability of Demand Notice first क्या वो Demand Notice पहले पहले कर सकता है क्या नहीं Chronology यह है कि इस मन्त में अगर आपके Cash लेजर में आपने पैसा डाला है तो सबसे पहले तुमने खुझ जो असेस किया आप लास मन्त का, वो अगेंस होगा फिर Current Month का अगेंस होगा और फिर आपका Demand Notice पहले अगेंस नहीं कर सकता तो कैसे फिर chronology कैसे होगी तो पहले उसको क्यों से अगेंस करना पढ़ेगा? महीं का और फिर कोर से मत का फिर क्या? चून का और उसके बाद में अगर बैलंस रहा तो फिर Demand Notice तो ये 1 रहेगा ये 2 रहेगा और ये 3 रहेगा Now next Are the principle of unjust enrichment applicable for payment made under GST? अभी unjust enrichment क्या होता है? ये question इतना important नहीं cross कर दिया तो भी चलेगा पर बता देता हूँ unjust enrichment क्या होता है? चलो, मुझे जो रहता हूँ मैंने गलती से कोई goods पे 28% का GST लगा दिया जबकि 18% दी था और मैंने आपको goods बैज दिया, समझे लो ये mobile 18% का है मैंने bill में 28% लगा दिया ठीक है? और आपको बैज दिया आप mobile लेगे चल लेगे, आपने तो GST देखा भी नहीं कितना GST है आपको यही खुशी mobile खरिद लिया समझ मैं उसके बाद में मैंने जब देखा कि अरे गलती से मेरे कोई accountant ने 28% लगा दिया ठीक है? और accountant ने 28% गवर्मेंट को पे भी कर दिया समझ मैं बाद में मैं refund क्लेम कर दाओ मैं government को refund claim file कर दाओ मेरा product 18% था, by mistake हमने कितना पे कर दिया? 28% मुझे 10% का refund दाओ अगर government ने मुझे refund कर दिया तो मैं unjustly enreach हो जाओ कैसे unjustly enreach हो जाओगा? आप से भी 28% से ले लिया और आप से भी ले लिया पैसा और government से 10% का refund भी claim कर दिया मतलब मैं unjustly enreach हो जाओगा क्योंकि मैंने तो burden पासम कर दिया आपको अरे समझ में आए क्या तो ऐसे situation में government क्या कहती है principle है जो final में आएगा government कहती है doctrine of unjustly enrichment government कहती है कि अगर refund निकलता है तो refund उसको मिलेगा जिसने ultimate burden लिया है tax का मुझे को मेरे mobile में ultimate burden मैंने लिया है कि आपने लिया है customer तो government अगर refund देगी तो किसको देगी customer को देगी और अगर मैं लेका तो मुझे देगी अगर वो customer traceable नहीं है तो यह पैसा refund supplier को नहीं दिया जाएगा क्योंकि supplier को पैसा मिल चुका है यह refund जाएगा consumer welfare fund को indirect tax में refund देगी और government देखती है कि तुने burden लिया कि pass on किया pass on किया तो उसको मिलेगा और अगर वो traceable नहीं है वो तो अपने social media में Instagram पे बीजी उसको पते नहीं उसने GST extra pay कर दिया अगर वो traceable नहीं है तो पैसा government supply को नहीं देती है किसको देती है consumer welfare fund को ship कर देती है ठीक है तो यह था unjust enrichment तो जो भी आप pay करते हो तो यहाँ पे principle of unjust enrichment applicable payment under GST जब भी आप pay करते हो तो यह presume किया जाता है कि आपने burden pass on कर दिया है तो आपको refund नहीं मिलेगा पर यह question छोड़ दो यह question इतना important नहीं है next प्रनेश has deposited sum of 5000 under the head fee column of CIS head fee P column of the CIS and 4000 was lying unutilized under the head penalty column of IGST both deposit were made wrongly instead of depositing under the head of P column of LGST in light of the provision of section 4910 and 4911 of the CGST Act briefly explain the relevant provision as how can Pernesh rectify this error अगर आप यह 6 number देखते हो तो यहाँ पर देखिएगा section 4910 कहता है register person is allowed to make intra head or inter head transfer of amount as available in electronic cash ledger तो PMT 09 cash ledger में एक head का balance वो दुसरे head में shift कर सकता है उसमें कोई रिस्रिक्शन आपके उपा है नहीं है कौंसी चाला होती है PMT 09 उसके बात में 7th number ABC Limited has filed GSTR 3B for the month of July 2086 within the due date prescribed under section 39 that is 20th August post filing the return the register person has noticed during September 2086 that tax due 40,000 for the month of July has not been paid आपने 40,000 का tax pay नहीं किया due date को ABC Limited has paid above about 40,000 through GSTR 3B of September file on 20th October payment through cash ledger 30,000 and credit ledger 10,000 examine the interest payable under क्या CGST Act okay अब देखाँ section 50 यह भी important अच्छे से बढ़के जाना तो आज में बता तो interest on delay payment of tax I repeat the word क्या interest on delay payment of tax अगर आपने due date को tax नहीं pay किया और आपकी due date मतलब आपकी return की due date तो अगर due date को tax नहीं pay किया तो जो amount payable था through electronic cash ledger एक मिनट को वो कौन से ledger से cash ledger से जो amount payable था उस amount पे आपको interest pay करना पढ़ेगा at the rate 18% per annum next day from the due date till the date of payment of tax ठीक है till the date of payment of tax तो ऐसे situation में जहां तक देखा जाए तो 7th का answer अगर आप देखते हो तो 7th का answer देखो आपका rate of interest जो रहेगा वो 18% per annum से रहेगा और आपका एक मिनटा जो पेमिन करना पढ़ेगा on the net tax liability paid through electronic cash ledger अब उसमें आगे situation क्या पुछे देखो what would be your answer if GSTR 3B for the month of July has been filed belatedly on 2018 and self-assist tax 40,000 has been paid on 2010 payment through electronic cash ledger 30,000 and electronic credit ledger 10,000 nor the supply has been billed nor tax payable for the month of July 20 excess other than 40,000 miss out to be paid on forward charge basis ignore the effect of leap year leap year भी आपको ignore करना है if applicable in this case 2 minute रुकना बट अब यह वाला point थोड़ा अच्छे समझे लो यह question आपके RTP में covered है यह question आपके RTP में covered है अगर आपने due date को due date को GSTR 3B GSTR 3B file कर दिया अगर आपने due date को GSTR 3B file कर दिया तो वो case में आपकी due date 28th है 28th को GSTR 3B file किया और उसके बाद में आपके कुछ non-payment dues निकलते है non-payment यहाँ पे dues निकलते है तो यह जो non-payment dues है यहाँ पे और next है कि आपने GSTR 3B due date को file कर दिया और आपने GSTR 3B due date को file नहीं किया GSTR 3B not file not file on due date अब यह point समझना अगर due date को GSTR 3B file कर दिया और उसके बाद में आपके कुछ ऐसे amount due निकलते है जो आपने pay नहीं किये तो आपको interest gross amount पे लगेगा मैंने क्या कहा gross amount बताँ gross amount कितना था 14,000 तो आपको interest gross amount पे लगेगा एक बाट फिर से अगर आपने due date को GSTR 3B पाद कर दिया और बाद में मतलता है कि कुछ amount का payment आपने नहीं किया है तो interest जो लगता है कितना amount पे gross amount है लेकिन अगर आपने GSTR 3B file यह नहीं किया मतलब आपके पास अभी भी credit लेने का option है और yes or no तो अगर आपने GSTR 3B file नहीं किया मतलब यह आपके पास अभी credit लेने का option है तो यहां पर आपको interest जो लगेगा वो जितना नेट आप electronic cash laser से पे करोगे जितना नेट आप क्या electronic cash laser से पे करोगे उतने पी लगेगा सब कहना क्या चाहते हो बताए तो कहना यह चाहता हो कि पहले case study में GSTR 3B उसने file कर दिया था अरे yes or no और बताओ कितना बाद में payment कितना निकला 40,000 तो अगर GSTR 3B file कर दिया है और बाद में payment 40,000 निकलता है तो वो situation में जहां पर देखा जाए तो यहां पे gross amount पे interest निकला जाएगा मतलब कितने 40,000 पे add the rate क्या 18% लेकिन अगर उसने GSTR 3B second case में file नहीं किया तो ऐसे case में whatever amount payable through electronic cash leisure तो electronic cash leisure कितना amount payable है 30,000 तो 30,000 पे interest निकला जाएगा 18% per annum से और interest कब से जो month का GSTR 3B की due date थी उसके next day से till the date of payment तो यह एक RTP में बड़ा अच्छा question उन्हें पूचा actually यह question final level पे होना चाहिए था Intel level पे इतना detail में नहीं है लेकिन उन्हें पूचा है इसलिए जिस आप 2 line में याद रखो क्यूंकि आपको section 73 & 74 नहीं है यह जो मैंने explain किया है 73 & 74 और आपको section syllabus में नहीं है तभी भी आपके RTP में यह question पूचा है तो चलो conclude करते है अगर आपने GSTi 3B file कर दिया और उसके बाद में उस month के outstanding नहीं करती है तो आपको net पर आएगा gross पर आएगा gross पर आएगा लेकिन अगर आपने GSTi 3B file नहीं किया तो logically आपको 3B file नहीं किया मतलब अभी भी आपको उस month के credit ले सकते हो समझ में आया क्या और उस month के credit ले सकते हो तो आप credit लेने के बाद जो balance बचेगा natal liability उस पर ही interest पे कर दोगे तो चलिए यह हमने देखा और इस तरह से यह question हमने complete किया regarding to यहाँ पे payment of tax related ठीक है दोस्तो सब्सक्राइब यहां पे यहां रोकते हैं अभी मैं थोड़ा आपको guide करता हूँ इसके आगे का फूरा discussion जो है पूरा discussion जो आपको मिलेगा वो YouTube पे मिलेगा ठीक है तो आपको पसंद आ आपको question में बहुत से बात आपके advice भी होगी आपको छुड़गी होगी तो अच्छे से कवार होगी होगी इसके बाद का लगबग 3-4 गंटे का session रहेगा max to max तो वह session आपको YouTube पे पर उसके रुछा time लगेगा और आपको 9-10 को मैं provide करोगा इसके बाद का session तक अगर आपका rapid division में कोई बाकी होगा तो वह आप कह सकते ठीक है चलिए अब थोड़ा यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे यहाँ आपका GFT पढ़ने का approach क्या होगा और आपका ABC analysis क्या होगा ठीक है आपके exam paper के लिए ठीक है देखो आप सबसे पहले मैं ABC analysis पे priority A लिख लो priority A in GST आपका क्या रहेगा सबसे पहले कि आपको यह कहना चाहोगा कि जैसी आपके पास taxation paper आपको MCQ के लिए special MCQ जो भी question होगी तो आपको इसके लिए separate copy मिलेगी और descriptive questions के लिए separate copy मिलेगी यह आपने careful देखना उसमें income tax के लिए अलग मिलेगा और GST के लिए यह carefully देख लिए अब सबसे पहले जब आप GST paper पढ़ोगे taxation का 10 minute में और लोग कर लो कि आपको क्या करना है पहले income tax करना है या GST करना है अगर GST आपको easy लग रहा है तो पहले GST करन कर देना अलग कर देना यहां पे 1 hour 30 minutes उससे जादा GST को लगना नहीं चाहिए मैं कहता हूँ अगर थोड़ा 10-15 minutes कम हो तो भी जादा अच्छा क्यों क्योंकि income tax के लिए जन्बली जादा time लगता है अगर आप पहले GST ले रहे तो MCQ को ऐसे बिलकुल time घिन कर देना जैसे MCQ 15 marks का है maximum time 20 minutes जैसे आपके 20 minutes हुए जहां होगा महाँ उठा उके उसके उपर ज्यादा सोचने की जर्वाद नहीं वो बाद में देखेंगे क्या करना है ठेक है अगर आप पर सोचने को भी time नहीं है तो तुक्का मार के आजाता है रहा है ना मतलब जो भी आपको लगा जैन आता थी ठेक है MCQ में दूसरा में आपको यह बता दू कि descriptive question में 35 marks का आपको descriptive आता है उसमें पहला question 15 marks पर होता है उसमें पहला question 15 marks करेगा दूसरा question 5 marks करेगा question number 1 कम पसरी होगा question number 1 में सबसे बड़ी mistakes आपकी हो जाती है अगर question जम लिया तो ठीक नहीं तो बहुत जाबा time consume कर लेता है ठीक है तो कोशिच करना कि आप पहले जो अच्छी से questions आपको आते है 5 marks के या question number 2 के या question number 3 के पहले वो ख़तर करो या फिर आप पहले जब 10 mark का question solve करने बैठ रहे हो फिर से वो 10 mark के question के लिए maximum time 20 minutes जहाँ एक आदित लगाना सारे paper में कि जहाँ जो time दिया है जहाँ खत्म हुआ वहाँ पे रुख जाना चीए shift to next question जतना time upload किया है ठीक है हाँ तो इससे दो बाते होती है एक तो आपको बता है कि time limited है तो आप पहले से उतना speed mental करते हो और दूसरा दूसरा यह है कि समझे यह दसमात के question में आपने time ज़ादा दे दिया सोचनी के लिए और आगे बहुत ही simple question है अगर इसमे time ज़्यादा consume हो गया तो आप जो आते हो questions है उसमें भी because of tension और वो stress में आते हो question का भी answer outside answer नहीं लिख सकते है और इसमें सबसे ज़्यादा आप जो mistake करते हो बहुत सी बार तो आपका paper ही complete नहीं होता है इसके वज़े से इसलिए यह आदत आपको लगाना है अच्छा मैं यह करो कि within time अगर आपको दसमा का question होना चाहिए तो उसके लिए जो मेरा competition of GST तीन से चार question मैंने लिए है जो मैंने इसमें भी दिए वो तीन से चार question time देके solve करके देखो पहले read कर लो अगर अभी practice करके जाओगे so that within that three hours आप manage कर पाओगे तो आपको इस तरह से उसका planning अच्छे से कर लेना है ठीक है चलिए तो priority A वाले chapter जो है आपके क्या होने चीए सबसे पहले मैं आपको बता दू इस बार का पहला chapter place of supply priority A वाला chapter जो मैं आपको record करके दूगा मैंने जान बुछ कि इसको recording में रखा हुआ है तो place of supply क्यों यहां पे मुझे नहीं पता recording कैसी होगी क्या होगी अब यह system में हम कर रहे है लेकिन कुछ important chapters यहां अच्छे होगी तो ठीक है यह दो chapter पे 8 to 10 mark से question confirm समय लो 100% मैंने 90% में नहीं बुला confirm 100% तो पहले दो chapter आपको complete करना है questionnaire के साथ ठीक है including my master questions जो भी है इसके बाद आप chapter लोगे ITC input tax credit ठीक है ITC chapter लोगे और next value of supply and exemptions यह आपके priority chapters होगे यह आपके priority chapters होगे priority B जो है priority B जो chapter आपकर रहेगा वो ले लो RCM CL composition ले भी time of supply उसके बाद में registration invoice return और priority C मतलब importance के इसाब से नहीं मतलब आपने इसको बाद में भी पढ़ाते भी चलेगा supply पहला introduction to introduction to GST क्योंकि यह chapter आपको नीम में भी याद आएगा और दूसरा क्या supply क्योंकि क्या है पता है यह ऐसे chapter है कि जब भी आप GST पढ़ने बैटे पहले यह chapter लिए इसके उपर बहुत सारा आपका revision हो चुका है तो introduction to GST और दूसरा बेटा यहाँ पर क्या concept of supply पर बागी कुछ बचा होगा e-way bill accounts and records accounts and records question आ सकता है उसको priority A में ले लो इस तरह से आपको GST की पढ़ाई करता है ठीक है तो चलिए दोस्तों आप स्टार्ट करते हैं हमारा for CACMA CS Inter GST One Day Marathon Super 30 Master Questions lecture 2 जिसमें कुछ topic आज हम discuss करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों अब थोड़ा लेट हो गए बीना time यहां पर waste किये हुए हमारे discussion की शुरुआत करते हैं येस आजाईए हम पहला chapter आज जो discuss करेंगे वो है composition लेवी हाँ अगर आपने कुछ यहां पर session 1 मेरा देख लिया होगा तो अब ये session 2 में हम remaining chapter देखेंगे अगर आपने मेरा session 1 one day marathon का नहीं देखा होगा तो वो आपको हमारे youtube channel पे मिल जाएगा साथ साथ में इस video के description में भी उसके link आपको all in one में मिल जाएगी वो जरूर आपने देख लेना है साथ साथ में हमने rapid revision जो भी है यहां पुरे chapter वाई chapter वाई chart revision लिया है वो भी जरूर देखिएगा आपको definitely help करेगा तो अब यह session में हम कौन-कौन से chapters cover करने वाले हैं अब जितना भी time हमरे पास allotted है उस time allotted time में यहां पे मैं आपका chapter cover करूगा composition levy composition levy यह chapter हम cover करेंगे उसके बाब में आपके exam के लिए बड़ा important chapter और वो है place of supply next यह chapter 8 में TDS and TCS I repeat TDS TCS यह भी हम cover करेंगे exemption यह chapter भी हम cover करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में उसके बाद में next यहां पे account and records and evable accounts and records and evable इससे related questions cover करने की कोशिश करेंगे अगर time मिला तो competition of GST जो कुछ ऐसे बड़े questions आते हैं तो उसमें से एक दू questions यहां discuss करने की कोशिश करेंगे और जो पहले 10 बाग का question आपको exam में आता है वो आपने कैसे present करना चाहिए यह भी मैं आपको बताओगा तो चलिए दोस्तों यहां start करते हैं पहला चाप्टर हम लेते है composition लवी तो यह master questions discuss करते होग मैं आपके साथ जो है revision भी करते जाओगा और यह question का discussion भी करते जाओगा आप सभी को बताओगा यह master questions मतलब हर chapter पर मैंने कुछ questions ऐसे prepare किये कि अगर आप यह questions कर लेते हो तो आपकी most of the important adjustments उसमें cover हो जाती है तो यहां पर आते हैं पहला chapter और वो है composition लेवी आज के discussion का चलो सब रेडियो yes or no done तो composition लेवी यह chapter को revise कर लेते हैं अच्छा यह बताएए कौन-कौन students जोनोंने मेरा super 30 master question का lecture 1 देख लिया है कितने students ऐसे बताएए very good very good चलो अब composition लेवी में यह जो question हम यहां discuss करने वाले है यहां देखे Mr. Amar Mr. Amar is running a consultancy firm and also a ready-made garment showroom which are registered under the same pan अब Mr. Amar जो है उसकी consultancy firm है और ready-made garments का showroom है मतलब उसका supply of service भी है और supply of goods भी है supply of goods भी है तो supply of service as well as supply of goods which are registered under the same pan turnover of the showroom is 35 lakhs अब उसका जो showroom है ready-made garments का supply of goods का उसका turnover जो है वो 35 lakhs का है and receipt of consultancy firm consultancy firm की receipt उसकी 15 lakhs है यहने supply of service की उसकी receipt 15 lakhs है in the current financial year based on the above information based on the above information answer the following questions independently a. whether Mr. Amar is eligible for composition scheme under section 10-1 of CGST Act assume turnover in the state of preceding financial year is 10 lakhs अब देखो मैं आपको यह बताता हू composition scheme मैं आपको दोज की में section 10-1 और 10-2-8 10-1 की scheme जो है तीन लोगों के लिए है कौन से तीन लोगों के लिए है पहला यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो manufacturer दूसरा यहाँ पे restaurant and catering और थर्ड जो है वो है trader ओके इन तीनों के लिए composition scheme है अगर aggregate turnover आपका preceding financial year का does not exceeds 150 lakhs और अगर आप special category of state है except आसाम, हिमाचल प्रदेश आसाम, हिमाचल प्रदेश और जम्मुएन कश्मीर तो वो situation में 75 lakhs special category of state में limit उतनी रहेगी तो current year में आपको composition levy मिलेगा और वो 150 lakhs का आपको benefit मिलेगा और 150 lakhs तक आपको manufacturer और trader होगा तो 1% और अगर आप restaurant catering होगा तो 5% का GST देना पड़ेगा ना, no doubt इसमें जो एक restriction है 10-1 की scheme में restriction है 10-2 का और 10-2 के जो restriction है कि current financial year में ये restrictions अपली केबल होते हैं जिसमें ये का है कि अगर कोई 10-1 की scheme ले रहा है तो वो services से marginal limit तक दे सकता है I repeat, services जो है वो marginal limit तक दे सकता है अब marginal limit तक service दे सकता है मतलब कितना? मतलब वो यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो 10% of turnover of preceding financial year 10% of turnover of preceding financial year जो आपका turnover in state रहेगा और rupees 5 lakhs whichever is higher इतना वो service दे सकता है marginal limit तक उसके बाद में हाँ, इससे ज़्यादा वो service नहीं दे सकता now next फिर एक 10-to-a की scheme है और 10-to-a की scheme predominantly supply of service के लिए है और कि जो service provider है क्योंकि 10-1 की scheme service provider को नहीं मिलती है 10-1 की scheme manufacturer और एक ही service provider को मिलती है restaurant और catering और next जो है यहाँ पर जहाँ तक देखा जाए trader को मिलती है 10-to-a की scheme अगर हम बात करें तो 10-to-a की scheme service provider या फिर manufacturer, restaurant catering या trader जो 10-1 के लिए eligible नहीं है 10-1 के लिए eligible नहीं है not eligible for 10-1 उनको 10-to-a की scheme मिलता है अगर कोई यहाँ पर south से connected है तो यह lecture हिंदी इंग्लिष दोनों इसमें चलेंगे और आपको इंग्लिष के subtitles आपको मिल जाएंगे ठीक है तो चली दोस्तों जहां तक देखा जाए तो supply of service की अगर बात करें तो यहाँ पर 10-to-a की scheme मिलेगा और जो 10-to-a की scheme में इलिजिबल नहीं है उससे 10-to-a की scheme मिलेगी हाँ यह scheme manufacturer, trader और restaurant catering इनको भी मिलेगी लेकिन अब ऐसे कौन सी situation है जहां manufacturer, restaurant catering और trader 10-to-a में इलिजिबल नहीं होता है अगर उसका service element सुनना उसका service element dominant है और marginal limit से जादा है तो फिर वो 10-to-a के लिए ट्राइ कर सकता है लेकिन 10-to-a की limit जो applicable है वो preceding financial year 10-to-a की preceding financial year का limit जो applicable है, वो कम है and that is 50 lakhs अगर आपको 10-to-a का scheme लेना है तो preceding financial year का aggregator 50 lakhs से ज्यादा cross नहीं होना चाहिए तो आप current year में up to 50 lakhs यह scheme ले सकते हो I hope यहाँ पर आपको clear समझ में आया होगा ओके यह वीचिवरी इस higher है बिटा वीचिवरी इस lower नहीं आएगा ओके marginal limit वीचिवरी इस higher यहाँ तक सब को समझ में आया very good ओके समझ में आया होगा तो yes type कीजिएगा now अब इसके basis पे अगर आप facts देखते हो next अब देखो questions क्या कहते है पहला whether Mr. Amar is eligible for composition scheme under section 10-1 of CGST Act assume turnover in state of preceding financial year is 10 lakhs अब देखो 10-1 की scheme के लिए वो eligible होगा की नहीं होगा देखते है 10-1 की scheme के लिए क्या वो trader है हाँ trader है ready-made government supply करता है trader है और उसकी service marginal limit से जादा नहीं होनी चाहिए मतलब क्या हुआ कि उसकी service marginal limit कितना मिलेगा तो marginal limit turnover of preceding financial year state का turnover 10 lakhs दिया है तो इसका 10% याने कितना होता है 1 lakh 1 lakh और 5 lakhs whichever is higher तो कितना हुआ 5 lakhs औक यह higher हुआ तो 5 lakhs तक उसको marginal limit allowed है अब उसकी service, consultancy firm की service कितनी है यहाँ पे 15 lakhs है 15 lakhs है तो मतलब 5 lakhs से ज्यादा है तो 5 lakhs से ज्यादा है तो उसको 10-1 की scheme तो नहीं मिलेगी तो पहले का answer आएगा कि उसको 10-1 के अंडर में से आओ कि यहाँ पे composition living नहीं मिलेगी तो चलिए तो अगर आप answer देखते हो तो answer में पहले मैंने legal provision explain किया है 5 lakhs है जो आपका actual consultant in service है वो ज्यादा है हाँ बट वो 10-2-1 की scheme के आप कर सकता है क्या हाँ कर सकता है 10-2-1 की scheme service provider या फिर manufacturer trader जो 10-1 के लिए eligible नहीं हुए वो ले सकते है बट aggregate 10-0 does not exceeds 50 lakhs अगर उसका preceding financial year का aggregate 10-0 does not exceeds 50 lakhs होगा तो वो 10-2 की scheme ले सकता है अगर 10-2-1 की scheme ले रहा है तो वहाँ पे applicable rate होते है बटा और वो applicable rate होते है 6% and 3% CGST और 3% SGST ऐसा 6% का rate है उसका applicable होता है तो यहाँ पे 10-2-1 की scheme वो आप कर सकता है next अब ए तो हमारा complete हुआ now B if instead of consulting agency Mr. Amar is running a restaurant whether he is eligible for composition under section 10-1 बहुत यह अच्छा question अगर उपर के case study में वो consultancy नहीं देता और consultancy के जगा restaurant service देता अब देखो restaurant service को marginal limit applicable नहीं है मतलब यह है कि restaurant service कितनी भी amount का हो और कि वो 10-1 में allowed है क्योंकि 10-1 में आप as a trader और restaurant catering और कि पूरा allowed है इसको marginal limit applicable नहीं है तो अगर वो restaurant service होती तो फिर 10-1 eligible है फिर 10-1 eligible है उसको marginal limit applicable नहीं होता है for restaurant and restaurant services तो ऐसे situation में yes, Amar is providing restaurant service are eligible for composition under section 10-1 और उसको 150 lakhs का यहाँ पे benefit मिलेगा और 150 lakhs तक वो 1% on ready-made garment और restaurant service पे 5% का tax देगा तो उसको yes answer मेरा change हो जाएगा और उसको मिलेगा very good, very good आपका बिल्कुल सही answer आ रहा है बेटा उसके बाद में यहाँ पे third हम लेंगे C अब यह C क्या कहता है देखो अगर dot उसका turn-off 1.5 करोर से और C वो good supply करता है और वो service से supply नहीं कर रहा है और dot 1.5 CR है in preceding financial year तो current year में CL मिलेगा current year में CL मिलेगा उसको द्यांजे सुनिएगा और current year में जो CL मिलेगा यहाँ पे reason क्या है word hat does not exist 1.5 CR यह dot 1.5 CR है CL मिलेगा और उसके बाद में यहाँ पे यह जो बंदा है हम assume करेंगे कि यह special category of state में नहीं है अगर यह special category of state में नहीं है तो उसको CL मिलेगा लेकिन in current financial year अगर वो service प्रोवाइड करना चाहता है तो maximum marginal limit तक वो service प्रोवाइड कर सकता है तो चलिए यहाँ पे C भी हो गया हमारा तो देखो A complete किया B complete किया C complete किया यहाँ तक समझा किया यहाँ तक समझा होगा तो C type करो next अब बात करते है Mr. Amar has registered office in Maharashtra Mr. Amar has registered office in Maharashtra and Punjab and supplies the goods in neighboring state अगर वो supply कर रहा है neighboring state को मतलब यह कौन सा supply हो गया interstate supply अगर वो interstate supply करता है तो वो situation में उसे composition लेवी नहीं मिलेगी मतलब यह हुआ यहाँ पे कि section 10-2 की condition अगर आपको याद होगी तो वो अगर interstate outward supply करता है inward allowed है interstate outward supply करता है तो फिर यहाँ पे composition लेवी उसको नहीं मिलेगा तो D का answer अगर हम देखे तो यहाँ D का answer आपको क्या दीखेगा neighboring state interstate outward supply है composition scheme for interstate supply है उसको available नहीं होगा चलिए दोस्तों यहाँ तक हमने एक complete किया उसके बाद में E Mr. Akbar who is a brother of Mr. Amar is a manufacturer of building bricks in the state of Maharashtra अब देखो building bricks का manufacturer है he is a turnover of the year does not exceed 1.5 croze he want to take advice from Mr. Amar for eligibility of composition लेवी is he eligible अब बात Amar के नहीं है उसका एक friend उसका brother है Akbar Amar, Akbar, Anthony अब के सह यहाँ पे यहाँ उसका brother है Akbar जो building bricks बना रहा है manufacturer कर रहा है manufacturer है और वो राय चाहता है Amar की क्या उससे composition लेवी मिलेगा क्या under section 10-1 अगर आपको याद होगा तो 10-2 की एक condition है और वो condition है कि अगर अगर manufacturer notified goods का manufacturer होगा notified goods का manufacturer में अगर आपको याद आता है तो हमने आइस क्रीम पान मसाला edible ice उसके बाद में aerated water उसमें building bricks देखा था तो building bricks होगा तो वो situation में जहां तक देखा जाए वो notified goods है और notified goods है under section 10-2 E में और कि जो हमने restrictions देखे थे composition scheme में उसको composition scheme नहीं मिलेगी even though उसका turnover यहाँ पे 1.5 CR से कम है चल यह E वाला पार्ट भी हमारा complete हुआ उसके बाद में next F पार्ट Mr. Amar also decided to supply ready-made garments through Amazon issue can he do so अब देखो इस बार एक amendment हुई है और वो amendment अच्छे से पढ़के जाना अगर कोई composition dealer है और composition scheme ले रहा है composition scheme ले रहा है तो पुरानी provision यह थी कि वो goods as well as service issue के थूँ supply नहीं कर सकता जो issue tedious cut करेंगे under section 52 तो उनके थूँ जो है वो यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो supply नहीं कर सकता अब amendment हो गई है और amendment क्या कहती है amendment यह कहती है very important सुनना कि अब goods आप issue के थूँ supply कर सकते हो एन्हें एक composition dealer अगर supply of goods होगा तो वो issue के थूँ supply कर सकता है तो ऐसे case में ready-made garments है और वो issue के थूँ supply कर पा रहा है तो उसे composition scheme मिलेगा तो यहाँ पे F वाल इंपोर्टेंट फॉर एक्जाम Mr. Amos supplies of goods through issue restriction only applicable to service इसलिए he is eligible for composition scheme इसकर एक्जाम में adjustment आ सकती है और एक्जाम में अगर adjustment आई तो आप येस आप अच्छे से आप handle कर लेना ये समझा के पिटा E समझा होगा तो फटाफट E टाइप कीजिए का उसके बाद में हम लेते F Mr. Amos also decided sorry F हमने cover किया है तो F टाइप कीजिएगा उसके बाद में G Can Mr. Amos having registration in multiple state offer payment of tax under composition only in one state and not in other state ये भी important question जो हमारे institute का फिरेट कोशिशन है समझ लो उसके multiple state के registration है और वो एक state में CL लेना चाहता है और दूसरे state में CL नहीं लेना चाहता है तो can he do so बेटा वो ऐसा नहीं कर सकता अगर आपको proviso to section 10 to याद होगा तो वो ये कहता है कि composition scheme अगर मिलेगा तो सब को मिलेगा नहीं तो किसी को नहीं मिलेगा मतलब if any one of the branch is not eligible or not opting for composition levy then all other branches also not eligible for composition levy okay composition levy is applicable to all registered branches तो इसके case में वो नहीं ले सकता चली यह हमारा यहाँ पे H हो गया sorry G हो गया अब H देखते है can Mr. Amar who has opted to pay under composition scheme avail ITC on his inward supplies and collect tax on outward supplies क्या वो ITC ले सकता है क्या या अपने outward supply पे GST collect कर सकता है क्या नहीं one of the drawback of CL is that वो आपका section 10-1 का CL हो या 10-2A का CL हो drawback क्या है drawback बेटा यहाँ पे कि you cannot take the ITC as well as you cannot pass on the burden of tax to the customer इसले यह situation में जानतके आप ITC नहीं ले सकते और burden भी पस आन नहीं कर सकते next Mr. Amar availing composition under subsection 1 and 2 of section 10 मतलब वो 150 lakhs वाला composition ले रहा है in Maharashtra during a financial year crosses the turnover of 1.5 crores in the month of December December में उसने turn or cross किया will he allow to pay tax under composition scheme for reminder year अब उसने turn or cross कर दिया 150 lakhs का तो बाकी बचे वे time pyramid till 31st March composition scheme उसको मिलेगी कि नहीं उसका CL withdraw जाएगा जैसे उसका aggregate turn or 150 lakhs cross हो जाता है उसका CL यहाँ पे withdraw जाएगा और उसे normal scheme में tax देना पड़ेगा या फिर 10-2 की कोई भी condition मतलब उसने interstate outward supply कर दिया या उसने marginal limit से जादा service दे दि या फिर उसने non taxable supply कर दिया service issue supply कर दि notified goods का manufacture होगा और 10-1 केंटर में तो उसी दिन CL withdraw जाएगा और वो normal scheme में उसे tax pay करना पड़ेगा उसके बाद में J what are the penal consequences if Mr. Amar off for composition scheme and he is involved in violation of the condition okay what are the penal consequences if Mr. Amar off for composition scheme and he involved in violation of condition मतलब क्या समझ लो उसको composition scheme नहीं मिलती क्यों क्योंकि उसका aggregate टार और जो है यहा पे देड़ करोड के नीचे है यह 75 लाक्स के नीचे और 50 लाक्स के नीचे है और प्रिसरिंग financially है पर उसने ले लिया यह उसने कोई condition satisfy नहीं किया interstate आउटवर्ट supply होगा issue supply होगा यह water rate में भी तब इस यह ले रहा है तो penal consequence क्या है तो penal consequence यह है और कि उसको यहाँ पर penalty देनी पड़ेगी और sections penalty देनी पड़ेगी और section 72, 70 sorry 73, 74 का action होगा उसके बाद में are monthly return required to file by Mr. Amar opting to pay tax under composition scheme अगर बंदा composition scheme में तो क्या monthly return है no, no, no अगर आप CL में हो तो आपको yearly return है जहां सुनना return आपका yearly है return आपका yearly जाएगा तो CL में यह याद रखना कि return आपका GSTR 4 में जाता है और GSTR 4 में yearly return जाता है और quarterly statement जाता है CMP 08 में for payment payment आपको quarterly करना पड़ता है जिसका statement CMP 08 में जाता है और return आपका yearly जाता है वो GSTR 4 में जाता है ठीक है now उसके बाद में next of Mr. Amar at the time at any time of the year क्या CL हम कोई भी time में यहाँ पे ले सकते है क्या answer is no answer is no आपको CL लेना है तो आप जो है आपको financially start होने के पहले अगर आप registered है और financially start होने के पहले जो है आपको intimate करना पड़ता है before starting the financial year आपको intimate करना पड़ता है लेकिन अगर आप unregistered हो तो yes आप in between financially भी ले सकते हो at the time of registration registration करते वक आपको एक option मिलता है of all composition scheme तो जब तक आप threshold में हो unregistered हो ठीक है जब भी आप registration के लिए apply करोगे तो in between आप अपनी composition scheme ले सकते हो तो in this way यह question आपने यहाँ पे देखा regarding to composition ले भी बिटा इसमें मैंने कोशिश की सारे parameters यहाँ cover करने की now अब मैं आपको क्या कहोगा अब यहाँ कोई practical question आपने यह question कर लिया और आपको यह solve करते आ रहा है मतलब सारे important aspects हमने cover कर लिया अब additional practice आपको क्या करनी है तो additional practice आपको यह करनी है कि जो मेरे questionnaire में और कि यहाँ मैंने questionnaire में practical questions दी है तो एक या दो practical questions solve करके देखना specially कोई examination question होगा aggregate tenor पे या competition of GST पे for composition ले भी तो examination या RTP के questions होगे कोई numerical questions होगे तो वो एक दो questions solve करके देखना that's enough अगर यह master question या वो question आप करते हो तो आपके सारे parameter पे adjustment कवर हो जाएगी चली बेटा आपको समझ में आया समझ में आया तो जितने भी student connected है yes type कीजिएगा जितने भी student connected है yes type कीजिएगा then चलीए next chapter लेते बेटाम IGST में place of supply next chapter IGST में place of supply चलो आ जाईए इस question पर बिटा ये chapter आपको बहुत अच्छे से करके जाना है मैं पहले कह रहा हूँ क्योंकि ये chapter यहां पर आपके लिए first time introduce किया गया है आपको बहुत अच्छे से करके जाना है okay ये first time में June 24 examination से applicable करवाया है और इस बार आपको exam में question आने के पूरे पूरे chances है आप in addition to this master 30 questions RTP के भी questions देख लेना क्योंकि उसमें भी अच्छे questions specially याप MCQ questions है और descriptive questions में कुछ numerical questions है वो आप करके जाना RTP इस बार की बहुत अच्छी है प्लीज वो आपने करके जाना उसका वीडियो मैंने पहली का आपको description में मिल जाएगा all in one link आपको मिल जाएगी जिसमें सभी चीजे एक जगा दी हुई है ठीक है दोस्तों तो चलिए यहाँ पे आपको place of supply IGST Act में place of supply section 10 और section 12 यह दो section हमें यहाँ पे discuss करने हैं और यह detail में applicable करवा है मैं आपसे पुछना चाहोगा आपने place of supply chapter देखा मेरा मैंने youtube पे अपलोड किया हूँ था transition batch में regular batch का ही place of supply में अपलोड किया हूँ था आपने देखा है देखा होगा तो one type कीजिए गा देखा है या नहीं देखा है आपने बोली yes sir देखा है okay चलो तो हम अगर super 30 master questions यहाँ पे देख रहा है तो मैं यह expect करूगा कि आप यह chapter revise कर चुके हो या आप already okay इसका revision देख चुके हो yes or no चली very good very good चलो आजाते है यह question पे Mr. P registered in Maharashtra determine the place P कहा का है Maharashtra का है determine place of supply of the goods and nature of transaction आपको दो चीज़े fix करनी है place of supply और nature nature मतलब वो intra है या inter है या आपको nature भी fix करना है अब मैं आपको एक बात बता दू यहाँ पे देखो वो intrastate supply है या interstate supply है यह कैसे fix होता है तो यह होता है location of supplier and place of supply है अगर location of supplier place of supply है same state में है अगे जैसे महराष्ट्र और यह महराष्ट्र तो यह case में वो intra कहा जाएगा लेकिन अगर वो different state में है महराष्ट्र और गुजराद तो वो interstate कहा जाएगा तो आपको POS और LOS यह देखना है अब POS आपको जो fix करना है आपको common sense नहीं लगाना है आपको place of supply जो fix करना है वो section 10 अगर supply of goods होगा तो और supply of service होगी तो section 12 से आपको fix करना है और यह दो section आपको बहुत अच्छे से पढ़के जाना है मैंने इसको बहुत अच्छे से revise भी किया था आपने अगर revision देखा होगा मेरा तो यहाँ पे एक table बनाया था chart book में मैंने इसको revise करके भी दिया हुआ है तो चलिए दोस्तों जहां तक देखा जाए तो अब यह sections हम यहाँ पे देखता है तो intra-state और inter-state supply यह भी आपको fix करना है from the following transactions पहला first transaction लेते है Mr. P received an order from Mr. A limited of Jaipur for supply of certain goods which were to be delivered at Jaipur ठीक है अब Mr. P को एक order मिला P कहां का है महाराष्टर का और P received an order from Mr. A limited Jaipur for supply of certain goods which were delivered in Jaipur इसकी delivery Jaipur में दी जा रही है अब यहाँ assume कर लो Mr. A जो है वो registered है अगर आपके notes में होगा तो ठीक ने तो आप लिख लो कि वो registered है अब देखो law क्या कहता है goods में movement होगी movement में भी by supplier movement में भी by recipient या transporter अगर आपके goods में movement होगी तो section 10.1 A कहता है if supply involves the movement of goods और हमें goods का place of supply fix करना है तो वो case में जहाँ movement terminate होगी for delivery to recipient जहाँ movement terminate होगी for delivery to recipient वो place of supply माना जाएगा अब मेरी movement जो terminate होगी है वो जैपूर में terminate होगी है तो location of supplier Mr. P यह महराश्टर का है और movement terminate होगी है जैपूर में और जैपूर मतलब राजस्तान में तो मेरा place of supply राजस्तान fix होगा और राजस्तान fix होगा section 7-1 कहता है कि अगर two different state में होगा तो वो interstate supply माना जाएगा तो ऐसे case में जैपूर याने पहले तो आप लिखना place of supply मेरा कहाँ fix होगा नहीं यहां correction करला है मेटा moment of goods termate for delivery to recipient शूरत नहीं यहां पह जैपूर कर लेना यहां पह जैपूर कर लेना इसलेए इंटर स्टेट supply माना जाएगा जैपूर राजस्तान कर लेना यहां पह जैपूर राजस्तान कर लेना इसलेए इंटर स्टेट माना जाएगा ठीक है उसके बाद में next one हो गया हम second लेते हैं Mr. P enter into agreement to sell the goods to Mr. Mohan of Surat अब P कहां का है महाराश्टर का और agreement किस के साथ हो रहा है Surat में Mr. Mohan के साथ हो रहा है Surat कहां गुजराद आपको state दिये जाएगे एक्जाम में आपको state दिये जाएगे while goods were being packed in a Maharashtra go down of Mr. P and Mohan got the order from Mr. Suhan of Jaipur Suhan कहां का है Jaipur का है Rajasthan for the said goods Mohan agreed to supply said goods to Suhan and asked Mr. P to deliver the goods to Suhan at Jaipur अब देखो यह case study समझे लो Mr. P जो है और Mr. P जो है वो Maharashtra का है ठीक है उसको order आया Mr. Mohan से और Mohan यह कहां का है Surat Gujarat का है ठीक है अब आगे क्या हुआ आगे यह हुआ कि Rajasthan while goods were being packed in Maharashtra go down Mr. Mohan got Mohan कहा का था Surat का got us order from Suhan of Jaipur Jaipur से उसको order है Jaipur Rajasthan से order है और यहां पे Mohan ने P को कहा कि directly deliver कर दो मतलब यहां पे Mohan ने Mohan को order आई Suhan से और Suhan जो था वो Rajasthan का था जैपूर तो था और Suhan ने कहा Mr. P को कि directly आप Suhan को deliver कर दो तो यह जो है वो bill to और कि यह जो है bill to and shift to model में आता है और bill to shift to model में आता है तो यहां पे section 10-1 B लगता है और यह section 10-1 B क्या कहता है section 10-1 B कहता है कि यहां दो transaction हुआ है एक पहला transaction between Mr. P and Mr. Mohan हुआ है और दूसरा transaction between Mohan and Suhan हुआ है तो पहला जो transaction है इसका place of supply क्या होगा क्योंकि goods की movement तो राजस्तान गई पर billing तो इन दोनों के बिच में है किस के बिच में billing है Mr. P and Mr. Mohan के बिच में billing है तो ऐसे situation में जहां तक law क्या कहता है यह कहसमें law यह कहता है यहां पे कि जो अगर bill to shift to और किसी third person के direction पे I repeat किसी third person के direction मतलब इसका place of supply है गुजरात होगा यादाय की नियादाय आपको यह सूरत गुजरात होगा हाँ अब दूसरा invoice आपका यहां बनेगा और कि दूसरा invoice का place of supply है between one and so on इसका POS क्या होगा तो इसका POS बेटा क्या होगा जहांज सुनीगा इसका POS section 10-1-B 10-1-A से fix होगा और 10-1-A के साब से जा goods की moment terminate होई goods की moment कहा terminate होई तो इसका place of supply है राजस्तान fix होगा यह बहुत अच्छा question है यह समझ में आया क्या बेटा यह समझ में आया important है exam में इसके उपर okay case study आ सकती है तो यहाँ पे देखो मैंने दो place of supply है पहले तो 10-1-B fix होगा और 10-1-B में principal place of business of that third person वो लिया जाएगा इसमें दो transaction है P और Mohan तो इसमें place of supply है गुजरात fix होगा पहले invoice का दूसरा transaction Mohan और Sohan के बीच में है जिसका place of supply है जैपूर राजिस्तान fix किया जाएगा I repeat जिसका place of supply है जैपूर राजिस्तान fix किया जाएगा तो दोनों case में okay interstate है पहला भी interstate है महाराश्टे टुजरात और दूसरा भी LOS and POS अगर हम second भी ले तो second भी यहाँ पे interstate है बेटा Hello Hello आपको आवाज आ रही है clear सभी को आवाज आ रही है क्या clear Please बताओ Hello तो second case में भी यहाँ पे interstate लिया जाएगा Just a bit Hello तो second case में भी यहाँ interstate लिया जाएगा यहाँ पे तो इस तरह से यह बी वाला second वाला situation अगर समझाओगा सभी को तो two type करो फड़ा पड़ यह जो है अच्छा situation है एग्जाम में आ सकता है Now third वाला situation लिखता है Mr. P. Maharashtra Pune का है Has leased its machine cost 8 lakhs to ABC Private Limited Noida UP P. ने leased किया ता machine को UP में For production of goods on monthly rent 35,000 After 12 months ABC Private Limited requested Mr. P to sell the machine to it for Rs. 5,000,000 which is agreed to it by Mr. Kya P Okay अब देखो क्या हुआ Lease contract तो हो गया था लेकिन 12 months के बाद जब sale हुआ machine का machine का जब sale हुआ तो supply of goods हुआ वो तो supply of goods हुआ machine का sale हुआ तो सवाल क्या पूछा हुआ हुआ है कि जो sale हुआ उसका place of supply बताओ अब देखो section 10 1 C क्या कहता है आपके सामने book open करके रख देना विटा तो वो जो book open करके आपके सामने रहेगी तो आपका इसमें cover हो जाएगा तो आपको 10 1 C जो है वहाँ पे दिखेगा 10 1 C क्या कहता है 10 1 C ये कहता है कि अगर goods में moment नहीं है क्योंकि goods में moment पहली हो गए थी आज तो जब हम sale कर रहे है at the time of supply है और जब हम sale कर रहे है उस वक goods में moment नहीं है चलो कोई बात नहीं क्योंकि company तो नोईडा यूपी में है okay तो और वहाँ machine है okay तो machine नोईडा में है यूपी में है तो आपका place of supply यूपी माना जाएगा very good place of supply आपका यूपी माना जाएगा तो ऐसे case में अगर आप third देखते हो तो आपको 10 1 C लगेगा और 10 1 C में goods में मुवमें नहीं है okay तो नोईडा यूपी माना जाएगा location of supplier कहाँ पे महराष्टर, place of supply कहाँ पे नोईडा यूपी तो interstate supplier बोला जाएगा easy लग रहा है yes or no very good okay यहाँ पे आपका यह easy cover हो गया चली now fourth fourth देखो यहाँ पे क्या है Mr. P sold the goods to Mr. Vyn unregistered from Goa हाँ यह very very important इसके उपर question आ सकता है okay Mr. P sold the goods to Mr. Vyn unregistered from Goa and mention the state name Goa in the invoice okay अब देखो एक section 10 1 C A 10 1 हमारा C A C A ठीक है यह 10 1 C A नहाँ है okay याद करके जाना क्योंकि यह इस वार की amendment है और यह 10 1 C A क्या कहता है notwithstanding to anything contained in 10 1 A, B and C A, B, C को बाजू में रख देना अगर आपने supply unregistered को किया बोलो आपने अगर supply unregistered को किया तो वो situation में आपका place of supply 10 1 C A से fix होगा और यह 10 1 C A से आपका place of supply कैसे fix होगा तो मैं आपको बता दाओ 10 1 C A कहता है अगर आपने unregistered बन्दे को सेल किया और उसका address आपके record में है address में जा state का नाम रहा तो भी चलेगा यह state का नाम गवा आपके record में है तो place of supply location of recipient लाना जाएगा मतलब गवा माना जाएगा अगर उसका address हमारे रिकॉर्ड में नहीं है तो location of supplier माना जाएगा आपको यह याद आ आ रहा है क्या 10 1 C A याद आ रहा है क्या याद आ रहा है तो yes को तो ऐसे situation में 4 situation बड़ी important है आपके एक्जाम के लिए एक्जाम में आने के पुरे पुरे chances है तो 10 1 C A क्या कहता है 10 1 C A कहता है कि अगर address only state भी address होगा तो भी चलेगा तो आपका place of supply location of unregistered person नहीं होगा तो location of supply तो पहले case में गवा अगर उसका address नहीं है तो फिर महाराष्ट्रा आपका माना जाएगा तो गवा अगर माना गया तो interstate होगा गवा अगर माना गया तो interstate होगा गवा अगर माना गया तो interstate होगा लिख लो वहाँ पे और अगर महाराष्ट्रा माना गया क्योंकि location of supplier तो फिर वो interstate हो जाएगा वो interstate हो जाएगा चलिए भाई यह भी हमने कवर कर लिया, बोलो बोलो, यह सर मजा आ गया, MZ, MZ मजा आ गया, सर, लोगी है, चलिए, तो यह यहां पर फॉर्ट हो गया, फिर ते हम ले लिए अलफा रिफाइनरी, अम्डाबाद गुझराद, गुज़ ऑकोंटक्क्त टो मिस्टर पी, to supply machine which is required to be assembled in a power plant in a refinery अगर कोई goods आप ऐसा supply कर रहे हो जो assembled होगा भाई साफ जो goods ऐसा supply कर रहे हो जो assembled होगा, okay so in that situation अगर assembled होता है तो वो case में यहां पर वो case में जहां assembled किया जाएगा, I repeat जहां assembled किया जाएगा वो आपका place of माना जाएगा, as per 10-1-D तो कहां assembled होगा, okay कहां assembled होगा, okay कच district of Gujarat तो उसका place of supply है, कहा माना जाएगा, कच district of Gujarat location of supplier, Maharashtra place of supply है, कच district of Gujarat तो वो interstate माना जाएगा और next and last Mr. P Pune board Pune Jodhpur train at Pune, Mr. P sell the goods taken on board by him in the train at Mount Abo during the journey अब देखो, यहाँ पे अगर on board कोई good sale हुआ on board मतलब कोई journey में good sale होता है, okay जैसे आप train से travel करते हो, तो कोई sale करने वाला आता है, train में sale करने वाला है, okay अपना अलिक तरीके का tone लेता है, okay, आपने कभी दिखा train में sale करने वाले, okay अगर आप अगर आप में ट्रावल करते हैं, तो वहाँ से लोड़ होता है, उसका प्लेस आप सप्ला है, कैसे विक्स होगा, तो यहाँ पे, okay अपने महाराष्टर फिक्स होगा, और यह इंट्रास्टेट ट्रांजिक्शन माना जाएगा, यह इंट्रास्टेट ट्रांजिक्शन माना जाएगा, चलो बाई साफ, okay तो यह अमने good सरे रिलेटेट सारे परामेटर ले ले लिए, यह एक master question कर लो, section 10 is over, section 10 is over, okay इसके beyond और कुछ रही आएगा, बस इतना कर लो, that's, that's all, यह समझा की नहीं समझा, okay, समझा होगा, तो, okay, कहिए, yes sir, समझ में आ गया, तो यहां मारा section 10 खतम हो जाता है, अब आप next question पर आजाओ, आ गया यह question पर, आ, यह भी अच्छा खासा master question है, अब देखो, जब भी आप place of supply के question स्वाल करोगे, सबसे पहली step लेना, identify कि वो supply of goods है, या वो supply of service है, okay, सबसे पहली identify करना, कि वो supply of goods है, या supply of services है, yes or no, बोलिए, yes sir, okay, चलो, अब यहां पर, वो देखो, क्या कहते है, determine the place of supply in following cases, independently, ठीक है, place of supply in following cases, independently, धान देना, goods है, या service है, और accordingly place of supply है, फिक्स करेंगे, ठीक है, आपके सामने, अगर मेरा chart book आपके पास होगा, तो वो chart book refer कीजिएगा, ठीक है, अरे ठाके तो नहीं, enjoy, enjoy कर रहे हो न, या recollect हो रहा है न, आपको, done, चलो, देखो, determine place of supply in following, independently, मतलब, सभी cases अलग-अलग है, और उसमें आपको place of supply fix करना है, 1, Mr. A, a CA in Gurugraha, भाई, CA है, Haryana, registered in Haryana, and provide consultancy services to his client Mr. C, who is a resident of New Delhi, but is not registered under GST, the address of C is available in the records of Mr. A, मैं आपको यह कहूँगा, कि मेरी चार्ट बुक, या फिर मैंने प्रोवाइड किए नोट सामने रखना, यह section 12 के लिए सामने रखना, आपको sudden recollect नहीं होगा, sudden recollect नहीं होगा, और section 12 में मेरी जो चार्ट बुक है, exam के एक घंटे पहले पढ़के जाना, यह गर्मा गर्म आपको याद रहे section 12, 10 तो याद रहे जाएगा, 10 में बड़ी बात नहीं है, पर section 12 जो है, आपको एकदम गर्मा गर्म याद रहना चाहिए, ठेक है, तो दूसरा, what will do your answer, if address of C is not available in the records of Mr. A, सबसे पहले तो अगर आप देखते हो, तो consultancy service है, अगर consultancy service है, तो पहला decision, यह supply of service है, तो पहला decision यहाँ पे section 12 अप्लाए होगा, 10 अप्लाए नहीं होगा, दूसरा decision, अब section 12 में बहुत सारे parameters हैं, अगे, अलग अलग parameters हैं, section 12 2 से लेके, तो section 12 14 तक, अलग अलग किसे से में place of supply fix होता है, 12 2 general rule क्या कहता है, okay general rule यह कहता है, step कैसी follow करना, general rule यह कहता है, कि अगर आपकी service, sub section 3 से लेके, तो sub section 14 तक नहीं आती है, 3 से लेके 14 तक कहीं पे covered नहीं है, तो फिर आपका place of supply general rule से fix होगा, और इसे लिए, आपको यहाँ पे, गर्मा गरम याद रखना परता है, okay, बिल्कुल recently ऐसा याद आना चाहिए आपको, अब क्या याद कि, आपको at least title तो भी पता चाहिए, titles तो भी पता चाहिए, कि 13 से लेके, 12 3 से लेके, तो 14 तक कौन कौन, से सर्विसे से, जैसे, अगर आपका सामने मेरा चार्ट है, तो, इम्वाबल प्रॉपर्टी रिलेटेट सर्विसेस, रेस्टोर्न कैटरिंग, या पर्सनल ग्रॉमिंग रिलेटेट सर्विसेस, हाँ, थोड़ा यहाँ पे आपको लेन करना पड़ेगा, थोड़ा यह वाला पार्ट, फ्रिक्वेंटली रिविजन में लेना पड़ेगा, ठीक है, ट्रेनिंग पर्फॉर्मन सर्विसेस, और्गनाईजिशन ऑप इवेंट, उसके बाद में, यहाँ पे अड्मिशन टॉएन इवेंट, ट्रांसपोर्ट सर्विस, पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस, इंशुरेंस सर्विस, उसके बाद में, टेली कॉमिनिकेशन सर्विस, ऑन बोर्ड सर्विस, यहाँ पे बैंकिंग, फैनेशल, स्टॉक ब्रोकिंग, एड़टाजमेंट सर्विस, इंसिदेंस सर्विस इस तरह से अलग-अलग सर्विस है CA सर्विस जो है अगर आपको दिखा जा रहा है तो बाकी किसे में नहीं आता है अगर बाकी किसे में नहीं आता है तो इसको 12-2 का जनरल रूल लगेगा और 12-2 का जनरल रूल क्या कहता है दोस्तो, 12-2 का जनरल रूल यह कहता है, द्यान दिजिएगा, ओके यह कहता है, यहाँ पर कि, अगर आपने ट्रांजिक्शन B2B कियोगे और B2C कियोगे, B2B और B2C, अब मैं आपको यह कहता हूँ, कि मैंने अपने चार्ट में, आपके पास चार्ट बूक होगी, तो मैंने इसे अपने चार्ट में दिया है, कि 6 ऐसी सर्विसेस है, जो पुरे इसमें B2B और B2C में डिवाइड होती है, 6 ऐसी सर्विसेस है, जो B2B और B2C में डिवाइड होती है, कौन सी 6 सर्विसेस B2B, B2C में डिवाइड होती है, मेरा रिवीजन जबूर देख लेना, प्लेस अच्छ से revise कर देगा, तो एक है हमारी general rule, उसके बाद में training and performance, उसके बाद में organization of event, उसके बाद में transportation of goods, उसके बाद में passenger transport service और insurance service, ऐसे 6 यह service है जो B2B में divide होते हैं, अगर service B2B को दिया गया, सुनो, अगर service B2B को दिया गया, तो यहाँ पे बहुत simple है, location of such register person, उसका क्या location register person का, वो आपका place of supply ले लिया जाएगा, हाँ B2C को दिया गया, तो यह जो 6 services B2B, B2C में आती है, okay, okay, तो यह 6 services में अलग-अलग place of supply है, okay, पर आपको याद रखने में आसानी होगी, कि टोटल इसमें 6 ऐसे category है, okay, जो B2B और B2C में divide होती है, okay, जो मैंने मेरे चार्ट मे बहुत अच्छे से arrange करके दिया है, okay, तो वो आपने revision जरूर देख लेना, okay, fast में देख लेना बहुत मज़ाएगा आपको, और कैसे याद रखना है, वो भी मज़ाएगा, RR revision में place of supply है, यह आपने जरूर देख लेना है, so दोस्तो B2C अगर आपका होगा, तो वो case में अल registered person को दिया, और recipient का address आपके record में है, तो location of recipient, अगर उसका address आपके record में नहीं, तो location of supply है, यह आपका place of supply लिया जाएगा, ऐसे case में, okay, मेरा client जो है, मेरा client C जो है, और C जो है, new Delhi का है, but not registered in GST, new Delhi का है, not registered in GST, address of C is available in the records of Mr. A, okay, तो पहले तो यह B2C transaction है, B2C transaction है, 12-2 के हिसाब से आपका place of supply है क्या होगा, तो आपका place of supply है, यहाँ पे 12-2 के हिसाब से क्या होगा, बोलिए दोस्तो, yes, location of, देख के बताओ, देख के बताओ, okay, क्योंकि इसको frequent revision चेहिए, तो देख के बताओ, तो आपको 12-2 के हिसाब से unregistered को दिया, तो location of such registered person, म what will be your answer, if address of Mr. C is not available in the records of Mr. A, अगर address नहीं है, okay, तो फिर location of supply है, यानि हर्याना ही उसका place of supply है, माना जाएगा, यह first situation समझा क्या बेटा, समझा होगा, तो yes, one type करो, तो यह New Delhi और दूसरा, Guru Gram, हर्याना ही, उसका place of supply है, माना जाएगा, चलो, यहाँ मारा first case complete है, now second case, Mr. Damesh Chartered Accountant, travel to Mumbai for business and stay in hotel there, okay, hotel में रुका होगा, तो आपको वो जो hotel का है, उसका place of supply fix करना है, okay, वो गया और hotel में रुका, तो service क्या है, service hotel service दिया गया, उसका place of supply fix करना है, अगर आपको section 12.3 याद होगा, अगर service आपकी in relation to immeable property है, जो directly in relation to immeable property मतलब क्या, construction, erection, installation, interior decorator, या leasing, renting वगएरे भी होगा, okay, या hotel rooms आप रहने के लिए दे रहे हो, या conference hall वगएरे आप दे रहे हो, for marriage order function, या ancilli services होगी, तो वो situation में place of supply है, जहाँ immeable property होगी, okay, तो यहाँ पे, अगर आप section 12.3 लगाते हो, तो immeable property related होगी, जो directly related services है, या lodging accommodation services है, तो ज यहाँ immeable property होगी, वो लिया जाएगा, और अगर आपकी immeable property इंडिया के बाहर है, तो location of recipient लिया जाएगा, यह important point है, अगर इंडिया में immeable property होगी, तो location of that immeable property लिया जाएगा, और अगर आपकी immeable property इंडिया के बाहर है, तो location of recipient लिया जाएगा, तो भाई साब होटल बिल कहां का देगा, तो होटल वाला ओके यहां पे, होटल कहां पे है, तो होटल मुंबई में हैं, तो place of supply मुंबई महाराष्ट्र माना जाएगा, place of supply मुंबई महाराष्ट्र माना जाएगा, हो गया क्या आपका, yes, तो यह second number हमने कवर किया, now third, place of supply in relation to immobile property, situated in India, is located, is location of immobile property, suppose, road constructed from Delhi to Mumbai, covering a multiple state, what will be the place of supply for construction service, हा, अगर आपने यहां पे, road construction service दिया, in relation to immobile property, पर multiple state में दिया, okay, तो एक rule है, इस तरे रिलेटर, okay, यह थोड़ा आच्छे से पढ़के जाना, क्यूंकि पूरे place of supply में है, अगर सबसे हाड़ है, तो यह है, एक rule है, इस से रिलेटर, rule है, कि अगर आप multiple location पे service दे रहे हो, तो आपको state-wise by forget करना पड़ेगा, पहला तो answer आएगा, आपको state-wise place of supply fix करना पड़ेगा, दूसरा, अगर आपकी accommodation service नहीं है, क्योंकि accommodation service रही, hotel में, तो night के base पर आपका place of supply divide होगा, लेकिन accommodation service नहीं है, तो area के base पर आपका place of supply divide होगा, तो आपने जो road construct किया, तो जितना area का road construction जो state में होगा, respective आपको उसका place of supply fix करना पड़ेगा, तो आपको area-wise fix करना पड़ेगा, तो देखो, यहाँ पर three का answer, three का answer अगर यह कहता है, कि आपको value of service separately collect and determine in contract agreement entered into, वो each state wise आपको fix करना पड़ेगा, और आपका अगर contract नहीं है, तो आपको reasonable basis पर rule follow करना पड़ेगा, और direct rule for, rule 4 के साब से, okay, absence of contract agreement supply recipient, the proportionate value of service supply different state where immobile property is located is compared on the basis of area, area of immobile property base आपको calculate करना पड़ेगा, कितना area उस proportion में आपको state wise divide करना पड़ेगा, यह third समझ में आया है क्या पड़ेगा, अगर third वाला समझ में आया है तो, okay, three type करो फटा फटा पड़ेगा, book आपके सामने रखो, specially for section 12, क्योंकि यह भूल जाते हो, recollection नहीं होता है, okay, हम तो, यहाँ पे आपको भूलना नहीं है, then, उसके बाद में fourth, Mr. A. a businessman from Pune, dines in restaurant at Mumbai, while on business trip, dine मतलब restaurant में गया, तो restaurant service का आपको place of supply fix करना है, तो restaurant service का place of supply, जैसे section 12, 4, देखो section 12, 4 क्या कहता है, section 12, 4 कहता है, अगर आपकी service restaurant, catering, personal grooming, fitness, beauty treatment, health services होगे, including plastic surgery, तो यह जो 12, 4 है, okay, इसका place of supply, place of performance लिया जाएगा, जा perform किया जा रहा है, वो लिया जाएगा, अब अगर आपने मेरा chart revision किया होगा, तो मैंने chart को, कि यह सारे को कैसे याद रखना, मैंने बताया था, छे ऐसी services है, जो आपको learn करनी पड़ेगी, B2B और B2C में classify होता है, और बाकी services के लिए B2B, B2C नहीं होता है, simple place of supply होता है, simple place of supply होता है, तो यह जो restaurant service है, यह B2B, B2C में divide नहीं होता है, यह simple एक line का place of supply है, जहां आप service perform करोगे, तो service आप कहाँ perform कर रहे हो, कहाँ आपका restaurant है, मुंबई, तो मुंबई उसका place of supply माना जाएगा, तो देखो फोथ का place of supply, फोथ का place of supply है, यहां पर जो है, जहां service actually perform होगा, तो मुंबई महाराश्टर उसका place of supply माना जाएगा, चलो, यहां महारा हो गया फोथ, अब फिप्त लेता है, Mr. Suresh, unregistered person in Noida, sign up with the excellent linguistic New Delhi, for training of English speaking at New Delhi, अब training service होगी, तो training service जो आती है, अगे, यह इसके लिए specific यहां पे 12.5 है section, इसलिए 12.2 में नहीं जाएगा, training service के लिए specific 12.5 है, और यह training service 12.5, B2B, B2C में डिवाइड होता है, अगर आपने registered person को दिया, तो location of such registered person लिया जाएगा, और unregistered को अगर आपने दिया, तो जहां आपने service दिया place of performance, तो आपका place of performance, तो excellent linguistic New Delhi जो है, अगे, यह supplier of service है, recipient count है Mr. Suresh है, और Mr. Suresh unregistered person है, अगर Mr. Suresh unregistered person है, यहां पर द्यांस से देखिएगा, यह, Mr. Suresh अगर unregistered person है, तो यहां पर उसका place of supply है, place of supply है, यहां, ओके, B2B में classified होगा, B2C में classified होगा, ओके, तो जहां service perform होई, तो training का हुआ बेटा, training New Delhi Center पे हुआ, performance New Delhi Center पे हुआ, तो वो उसका place of performance लिया जाएगा, यहांने fifth case में, आपका जो है, अगे, New Delhi place of supply fix होगा, section 12.5 से, अगे, तो properly law अगर याद है, तो वो लिखो, और उसके बाद में, उसका place of supply fix करो, तो यहां तफ जा रहा है, यह बेटा, section 12 तफ ही जाता है, मैं आपको इतना ही कहोगा, कि section 12 frequent revision में लो, और specially एक बार तो भी मेरा chart revision देख लेना, आरा rapid revision में, okay, देख लेना, place of supply, तो उसके base पर, जो chart book में मैंने table दिया है, उसको exam तक कम से कम तीन बार, और exam की एक, एक गंडे पहले भी पढ़की जाना, okay, तो यह आपको याद आएगा, उसके बाद में, next, Mr. A. resident of Ghaziyabad, उत्तर प्रदेश, buys a ticket for circus organized at Guru Gram, हर्याना, by circus company, Basinio Delhi, अब देखो, A है, और circus का ticket लिया है, आपको place of supply क्या fix करना है, कौन service दे रहा है, circus वाला service दे रहा है, किसको दे रहा है, Mr. A को दे रहा है, ticket किस ने लि, Mr. A ने ticket ली, तो circus वाला ticket दे रहा है, और A को दे रहा है, और यह सारी independent cases है, एक में से कोई connected नहीं है, तो ये case में आपको place of supply fix करना है, अब यह case में place of supply आपका क्या होगा क्या service circus event है हाँ event है और उसमें ticket हो रहा है मतलब admission है admission to event है अगर वो admission to event होगा तो यहाँ पर अब सुनो organization of event b2b, b2c में जाता है admission of event के लिए b2b, b2c वाला criteria ही नहीं है simple place of supply उसका क्या है तो उसका place of supply अगर में आपको बताओ तो place of supply जो है बटा यहाँ पर, okay, क्या लिया जाएगा जहाँ event हो रहा है okay, तो कहाँ हो रहा है, हर्याना में हो रहा है where the event is held, तो हर्याना में हो रहा है तो इसका place of supply, अगर हम 6 देखे तो इसका place of supply, where event actually held, और पार्क और असर प्लेसेश इस लोकेट है तो event गुरुगराम हर्याना में हो रहा है तो place of supply, गुरुगराम हर्याना कहा जाएगा चलिए भाई साब, यह भी हमारा हो गया 6 नंबर अब 7 नंबर प्याते है Now, Grand Gala Events, a event management company at Kolkata, event management company at Kolkata organized two award functions for Narayan dwellers of Chennai, okay, registered in Chennai, Tamil Nadu at New Delhi and Singapore, पहली बात तो यह देखो, कि यह organization of event company है Kolkata की है, अब Kolkata की यह organization of event company है तो Kolkata की यह event company है, अब यह Kolkata की जो event company है organization of event, यहाँ पे देखो, organization of event services दे रहे है किसको दे रही है, यहाँ पे Narayan dwellers चन्नही रजिस्टर बन्दा है उसको दे रहे है, चन्नही का, Tamil Nadu का रजिस्टर बन्दा है, okay, ठीक है event Delhi और Singapur में हो रहा है, I repeat, event Delhi और Singapur में हो रहा है लेकिन, okay, जहाँ तक देखा जाए, तो यहाँ पे रजिस्टर को दिया जा रहा है अब organization of event B2B और B2C में डिवाइड होता है organization of event होगा, okay, और यह B2B होगा organization of event होगा, और यह अगर B2B होगा, तो यहाँ पे location of such registered person, location of registered person लिया जाएगा okay, वो event कई पे भी हो, okay, वो event इन्या मह हो हो, इन्या के बाहर हो उससे हमें देना देना नहीं, okay, location of registered person आपका place of supply लिया जाएगा, यह समझा या नहीं समझा, हाँ, समझा सर, okay, तो हमारा बंदा registered है, तो वो event कई पे हो, हाँ, अगर यह transaction B2C होता, तो फिर जहाँ event होगा, जहाँ event होगा वो, और event अगर इंडिया के बाहर होगा, तो location of recipient, वो लिया जाएगा, तो यह transaction B2B है, तो आपका चन्ने तामिल नाडू, यह place of supply fix किया जाएगा, चन्ने तामिल नाडू, यह place of supply fix किया जाएगा, तो ऐसे case में, अगर मैं 7th number देखता हूँ, तो 7th में registered person को दिया, तो location of registered person, अगर यह not registered person को दिया जाता है, तो जहाँ event होगा, और अगर event इंडिया के बाहर होता है, तो location of recipient लिया जाता है, तो ऐसे case में, यह register person को दिया, इसने तामिल नाडू, उसका place of supply, fix किया जाएगा, भाहिव साव आई की नहीं आई बात समझ में, बोलो sir यह आ गया, यह अच्छा question है, 7th number हमारा हो गया, अब आजाएगे 8th number पे, Mr. Aatma Ram a manager in a bank, is transfer from Bareli Uttar Pradesh to Bhopal, Aatma Ram a manager from Bareli Uttar Pradesh to Bhopal, Madhya Pradesh transferred from Bareli Uttar Pradesh to Bhopal, Aatma Ram family is a station in Kanpur, Uttar Pradesh, He hired a Gokul carrier, Gokul carrier of Lakhno Uttar Pradesh, registered in Uttar Pradesh to transport his household goods from Kanpur to Bhopal, Haan, तो अब यह service जो है यह transport, पहले तो step number one, यह problem goods का है यह service का है, Okay, तो problem service का है, उसने क्या लिया है, service लिए, कौंसी service लिए, transport service लिए, Place of supply के जब भी question आएंगे, पहले carefully case study पढ़ना, इसमें देखना की क्या issue क्या है, हमें goods देखना है, यह service देखना है, goods होगा, तो section 10 follow करो, service होगा, तो section 12 follow करो, 12 में service क्या है, okay, case study carefully पढ़ना, service लिए, transport service, और यह transport service का place of supply हमें fix करना है, transport service का place of supply है, कैसे fix होगा, तो transportation of goods होगा, okay, क्योंकि हम household goods shift कर रहा है, और आपका अगर transportation of goods होगा, तो उसमें जो place of supply fix किया जाएगा, दोस्तों, वो आपका place of supply है, यहाँ पे जो fix होगा, वो place of supply है, ध्यान से देखिए, जहां goods का, जहां से goods load हुआ, okay, place where goods handed over for transportation, place where goods handed over for transportation, तो यहाँ पे, okay, जहाँ destination वो नहीं, कहां से goods hand over किया for transportation, तो वो कानपूर, कानपूर से hand over किया for transportation, ठीक है, तो ऐसे case में, उसका place of supply है, जहां तक है, कानपूर माना जाएगा, देखों यहाँ पे, हाँ, यह एट नमबर हमने complete किया, उसके बाद में, next, Mr. Amar, registered person in New Delhi, traveled from Mumbai to Bangalore in air jet flight, ठीक है, Mr. Amar has brought ticket for journey from air jet, air jet office registered in New Delhi, अब यह service क्या है, जो ticket करी दी हो service क्या है, passenger transport service है, और यह service कौन दे रहा है, यह service air jet company दे रही है, हाँ, air jet company दे रही है, just a minute बेटा, just a minute, हाँ, तो वापस आते हैं हमारे discussion पर, तो यह services कौन दे रही है, तो यह services air jet flight दे रहा है, passenger transport service, अब passenger transport service होता है, तो अगर आप carefully देखते हो, तो यह B2B, B2C में divide होता है, B2B क्या कहता है, B2B यहाँ पर, द्यान सुनिएगा, B2B transaction अगर होगा, तो location of such register person, तो यह Mr. X जो है, Mr. X traveling from Delhi to Mumbai, sorry, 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 यह नहीं, पहला रही है, Mr. Amar, register person in New Delhi है, अब Mr. Amar, अगर register person in New Delhi है, और air jet flight ने register person को service दिया होगा, तो ऐसे situation में, वो जो register person है, उसका ही location, place of supply माना जाएगा, तो आपका New Delhi यह place of supply माना जाएगा, देखो 9th number, 9th number अगर आप देखते हो, तो 9th number में, आप location of such register person, तो आपका New Delhi यह place of supply माना जाएगा, लेकिन अगर आप unregistered को देते हैं, तो जहां से passenger embark होगा for continuous journey, मतलब जहां से passenger बैठेगा for continuous journey, वो लिया जाएगा, पर हमने register को दिया, register को दिया, और register बंदे का location कहा है, New Delhi का, तो वो लिया जाएगा, चलो, 9th number होगा, अब 10 ले लेते हैं, Mr. X is traveling from Delhi to Mumbai, in a air jet flight, in a air jet flight, he desire to watch an English movie during the journey by embarking necessary payment, अब ध्यान से सुनिएगा, okay, यहां पर मैं आपको बता दू, section number, subsection number याद नहीं भी रहे तो भी चलेगा, लेकिन place of supply आप थोड़ा properly fix करना, okay, marks आपके cut नहीं होने चाहिए, और मैं कहता हूँ, इस बार, इस चाप्टर पे, 100% शोरे की question आएगा, और वो पांच माह का question आएगा, इसलिए यह चाप्टर चोड़ना मत, okay, इसमें section 12 थोड़ा difficult जाता है, बार बार frequent revision करना, लेकिन यहां पे आपको section 12 अच्छे से कर लेना है, is it clear, yes or no, बोलो जोर से yes sir, तो यहां पे अब जखो यह service क्या है, ढूंटे है, Mr. X traveling from Delhi to Mumbai, air jet flight, he desire to watch English movie in the flight, और वो English movie ले रहा है, तो service यह passenger transport नहीं है, उसमें movie English movie watch करना चाहता है, और वो movie buy करना चाहता है, तो ऐसे case में, जो उसको flight के अंदर service देगे, जिसको हम कहते है, on board services, I repeat, जिसको हम क्या कहते है, बेटा, on board services, तो दिखो, okay, on board goods supply होता है, और on board services supply होती है, अगर आप on board goods supply करते हो, तो section 10 के साब से, आधान से सुनिए, on board goods supply करते हो, तो section 10 के साब से, जहां से, वो goods जो supply किया, on board बेचा गया, वो goods जहां से लोड हुआ, ओके वो उसका place of supply माना जाता है, section 10, 10, 10, 10, 1 के साब से, और अगर service provide होती है, on board, तो उसका place of supply कहां से fix होगा, तो उसका place of supply, यहां पे, वो flight का first schedule point of departure, जहां से पहली बार flight आज दिन बर में उड़ी थी, okay, in this journey, वो उसका place of supply लिगा जाएगा, तो वो flight Delhi to Mumbai थी, तो Delhi to Mumbai थी, तो उसका place of supply, Delhi माना जाएगा, यह 10 समझ में आया होगा, तो 10 टाइप करो, प्लीज, तो बेटा, उसका place of supply, Delhi माना जाएगा, जहां से उसका, और कि first schedule point of departure था, और कि of that conveyance, वो उसका place of supply माना जाएगा, तो ऐसे case में उसका place of supply है, कहा माना जाएगा, Delhi माना जाएगा, चलो, यह आमारा 10 नमबर भी हो गया, अब आते है, 11 नमबर पह, Mr. X, a registered in Guati, has availed landline services from BSNL, landline services लिया from BSNL, the telephone is installed in the residential premises, Kolkata, and billing address is office of Mr. X in Guati, अब देखो, अगर टेलिफोनिक service आप देख रहे हो, उसमें बहुत सारे parameter है, एक आपके यह लाइन इंस्टाल किया गया, DTH, telephone, lease line इंस्टाल किया गया, post paid, prepaid, okay, हमने अलग-अलग place of supply देखे थे, अगर आप carefully देखते हो, तो यह जो है, यहाँ पे line इंस्टाल किया गया ह है, अगर line इंस्टाल किया गया होगा, तो उसका place of supply है, जो location पे line इंस्टाल हुआ, landline इंस्टाल हुआ, वो लिया जाएगा, तो ऐसे situation में, okay, कौल कता में, okay, landline इंस्टाल है, billing address होगा कोई भी, आपका place of supply है जहाँ line इंस्टाल हुए, तो आपका installation कौल करता हुआ, तो इ का place of supply लिया जाएगा चलो ये भी हमारा cover हो गया उसके बाद में next 12 number टेलिकोमीनिया इंस्टल इंटरनेट लिस circuit between नागपूर जबलपूर office of reliance limited for consolidated amount of 10 lakhs as per the contract made by both parties the starting point of the circuit is नागपूर and in in जबलपूर तो ठीक है न जब आपका combined contract होता है telecommunication services में तो वो case में each respective state में आपको place of supply fix करना पड़ता है I repeat each respective state में आपको place of supply fix करना पड़ता है done तो ऐसे case में बेटा आपके दो state में नागपूर और महराश्टर और जबलपूर मतलब MP तो दो state में आपके place of supply यहाँ पर fix होगे यह समझ में आया कि नहीं आया यह तो ऐसे situation में जहां तक दिखा जाए तो नागपूर और जबलपूर आपका place of supply fix होगा तो नागपूर नागपूर और जबलपूर तो ऐसे case में महराश्टर और आपका MP में fix होगा next यह 12 हो गया अब 13 a person from Mumbai goes to Kullu Manali and take some services from ICICI Bank in Manali अगर banking service आपकी होगी तो उसका place of supply कैसे fix होता है अगर recipient का record हमारे account में है हमारे recipient का details हमारे record में है तो location of recipient नहीं तो location of supplier तो ऐसे situation में 13th number अगर आप देखते हो तो 13th number में देखो section 12 कहता है location of recipient service in the records of the supplier अगर उसका हमारे पास detail record नहीं है तो कौन सा लिया जाएगा location of supplier लिया जाएगा तो यहाँ पे वो बंदे का details हमारे record में नहीं है अगर आप carefully case study पढ़ते हो तो उस बंदे का details हमारे record में नहीं है तो location of supplier मतलब bank जहां की है कहां की है विटा कुलू मनानी की और कि हिमाचल प्रदेश की है तो वो उसका place of supply लिया जाएगा चलो यह 13th number हमने complete किया उसके बाद में 14 पर आजाओ Mr. A a CEO of XYZ Limited Mumbai company registered in master buys insurance cover for the inventory store in companies factory located in Mumbai from excellent insurer चन्ने registered in the Tamil Nadu case को carefully पढ़ो सबसे पहले तो यह insurance coverage लिया मतलब supply of service है supply of service है मतलब section 12 से जाएगे अच्छा who is the supplier excellent insurer is the supplier और के यह supplier of service है service किसने लिया Mr. A CEO ने यहाँ पर service लिया अगर आपकी insurance service है बेटा तो यह B2B B2C में आती है अगर service B2B और B2C में रजिस्टर परसन को दिया तो location of such register person लिया जाएगा और अगर यह यहाँ पर unregister person को दिया तो location of recipient in the records of insurance company वो लिया जाएगा तो हमारे case में Mr. A CEO of XYZ Limited Mumbai company registered in महाराश्रा तो company के लिए service लिया जो registered है तो यहाँ पर जहाँ तक दिखा जाए यह B2B है तो उसका place of supply है अगर रजिस्टर परसन को नहीं दिया तो location of recipient दिया जाएगा given case में आपने रजिस्टर परसन को दिया इसलिए Mumbai महाराश्टर उसका place of supply है और के यहाँ पर लिया जाएगा दन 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 चलिए यह हमने यहाँ पर cover किया उसके बाद में 15th number how to determine place of supply if advertisement service is supplied to central government, state government, local body okay for the state or duty अब ध्याँ से देखिएगा एक last section है अगर आपने government को I repeat अगर आपने government को यहाँ पर advertisement service दी तो for each state आपका place of supply fix होगा तो 15th number अगर आप दिखते हो तो 15th में आपका each state wise place of supply fix होगा और आपको contract में divided होगा तो ठीक ने तो as per rule 3 वो आपको divide करना पढ़ेगा okay तो in this way okay हमने यहाँ पर section 12 के different place of supply लिये थोड़ा इसको याद करने में दिक्कत जाती है मैं मानता हूँ लेकिन दोस्तों okay इस बार question आने के पूरे chances है easy question आएगा okay अब हमने इतने सारे parameter master question में लिये ऐसे master question exam में नहीं पूछेंगे यह तो बस object यह था कि इस master question में आपके सारे important aspects कवर हो जाए वो मैंने cover कर लिये दोस्तों okay इसमें से कोई simple question आएगा okay यह master question और आपका मेरा chart का जो table है वो आपने बार बार पढ़के जाना exam के गहंटे पहले भी पढ़के जाना है चलिए मजा आया आपको जितने भी student connected है मजा आया होगा तो MZMZ type करो yes or no in this way we have completed our topic and that is place of supply चलिए अब आजाओ आप question chapter number 8 payment of tax TDS TCS और specially मैं अभी cover करूगा TDS TCS अभी मैं जो cover करूगा वो cover करूगा TDS and TCS पेमेंट of tax यह मैंने already lecture 01 में cover कर चुका हूँ then तो चलो अब आते है TDS TCS पे और भाई साब यह question बिल्कुल करके जाना आपने बिल्कुल करके जाना okay बहुत अच्छा question है TDS TCS का मैंने बनाय हुआ है और एक्जाम में इसमें सही आएगे दो questions हम लेने वाले और एक्जाम में इसमें इसमें ही आने के पुरे पुरे chances है इसलिए आपको यह दो question करके ही जाना है okay अब यह नया chapter है yes or no बोलिए yes sir आजाओ TDS TCS provision okay बुक सामने रखो या चार्ट सामने रखो चलो TDS TCS का बुक सामने रखो या चार्ट सामने रखो तो आपको revision करने में आसानी होगी done yes or no चलो आजाओ यह question पे from the following information of independent cases सारी cases अलग अलग है your expert advice with appropriate reasoning is sought on applicability of TDS TCS provision of the CGST Act भाई आपको case को देखके बताना है कि TDS cut होगा या TCS cut होगा section 51 और section 52 में ठीक है चलो थोड़ा आपको याद दिला TDS की provision कहा होती है इंडिया का कोई भी person अगर government को government department को local authority को government agencies को government authorities को government established societies को या PSU को या दार्यापको या जो government से related है इनको goods या service provide करता है और उसकी value यहाँ पे 2,50,000 से जादा है क्या रखना हमने क्या देखा था जिसकी value 2,50,000 से जादा है अगर value 2,50,000 से जादा है तो वो case में government department authority या local authority या government agencies या PSU आपका TDS कट करेगी और आपका जो TDS यहाँ कट होगा वो 1% CGST और 1% SGST कट किया जाएगा ठीक है लेकिन अगर आपका supply exam supply है तो उसका TDS कट नहीं होगा non taxable होगा तो नहीं होगा RCM में TDS deduct नहीं होगा आप unregister person होगे तो TDS deduct नहीं होगा ऐसे कुछ parameters मैंने दिये है चलिए TCS अगर आप ऐसे issue के थूँ supply कर रहे हो जो issue 95 का issue नहीं है जिसमें आपका goods बेचने के बाद collection issue के थूँ होता है मतलब Amazon Flipkart सुनिए Amazon Flipkart जिसके थूँ आप बेचते हो और पैसा पहले Amazon के पास आता है फिर आपको remit होता है और ऐसे issue के थूँ बेचते हो तो वह आपका TCS cut करेगा 1% जिसमें CGST 0.5% और SGST 0.5% रहेगा TDS TCS की provision दोस्तों नहीं सुनिएगा TDS TCS की provision जो है यहाँ पे IGST के case में भी applicable होगी subject to TDS में एक exception है यहाँ तक याद आया कुछ आपको Yes हाँ पर ख्याल रहे TCS काटने के लिए issue के through remittance होना चाहिए वह आपका agent नहीं होना चाहिए उसके through remittance होना चाहिए I hope तब यहने consideration उसके through होना चाहिए तो TCS कट होगा अब step by step यह case studies देख लेते हैं मेसर्स super builders और register supplier in Tamil Nadu was awarded works contract works contract यह supply of service है by government of Tamil Nadu amounting to 4,30,000 of this value of exam supply was 1,00,000 इसमें value of exam supply आपका 1,00,000 है आप goods दो यह service दो और government को दे हैं रहो और आपकी contract में taxable value 2,50,000 के उपर होगा तो government यह तामिल नादू government आपका TDS cut करेगी taxable value निकालते होग exempt value को deduct करने के बाद तो 4,30,000 minus 1,00,000 यह कितना बचाए आपका taxable value 3,30,000 यह 2,50,000 से जादा है तो क्या यहाँ पे TDS cut होगा हाँ TDS cut होगा और 1% का 2% यह यह 1 plus 1 ऐसा TDS काटा जाएगा और दोनों तामिल नादू के हैं तो आपको सिर्व इतना पताना है कि TDS TCS applicable होगा है नहीं होगा तो first case में यह section 51 और कि आपकी value of supply और वो value of supply है taxable goods okay taxable goods का value of supply आपका 2,50,000 के उप़र का TDS cut होगा तो यहाँ पे CGST और SGST cut होगा तो यहाँ पे इंट्रस्टेट supply क्योंकि दोनों तामिल नादू के हैं यहाँ तो दोनों यह case में आपका जो TDS 1% each यहने 430-1,00,000 3,300,000 3,300 का TDS cut किया जाएगा समझा क्या 1 समझाओगा तो 1 type करो चलो 1 हो गया अब second लेते testy caterers register supplier of Kerala testy caterers कहां का है Kerala का है provided catering service in Kochi Kerala to the government of Andhra Pradesh for its annual training camp held for its staff value of the said service was क्या 4,50,000 अब देखो catering यह service है और वो service provide कर ला है कोची Kerala महीं लेकिन government है Andhra Pradesh की government है तो service लेने वाला तो पहले तो यहां पे देखो who is the supplier of service supplier कौन है तो अगर आप supplier देखते हो तो testy caterers Kerala का है service catering service है catering service का POS place of performance पे बेस पे होता है POS याद करो catering service का POS place of performance के बेस पे होता है तो catering service कहां provide की गी कोची Kerala में तो उसका place of supply place of supply भी कोची Kerala ही रहेगा ठीक है उसके बाद में location of recipient location of recipient कहां का है तो वह अंदरप्रदेश का है अंदरप्रदेश government है तो अब एक प्रोवीजो याद करो जो मैंने आपको पढ़ाई थी अगर supplier और place of supply एक ही स्टेट में है और recipient अदर स्टेट में है अदर स्टेट में है तो ऐसे case में यहां पे tedious नहीं Кट होता है यहां पे yourmn tds कट नहीं होता है ख्याल र избह एक ही यह लाँ करके जाना याद नहीं होगा तो लाँ करके जाना 您 है लोकेशन अब supplies ओ अफ़ एक स्टेट में है स्टेट में है और recipient अदर स्टेट में है तो आपका tedious cut नहीं होता है, tedious cut cut होता है, जब supplier, supplier एक state में है और POS और LOR other state में है, तो फिर वो situation में IGST का, no doubt, यहाँ पे IGST का tedious 2% cut होगा, यहाँ फिर supplier, place of supply और recipient, same state में है, same state में है, तो यहाँ CGST और SGST का tedious cut होगा, लेकिन supplier और place of supply है, वो case में होगा, तो वहाँ पे बिटा, यहाँ के state का, अंत्रपाद state का, वहाँ के CGST और SGST का tedious cut नहीं हो सकता है, क्योंकि यह intra है, और वहाँ का, यह state में cut नहीं हो सकता है, यह point समझा क्या, नहीं तो रट्टा मारो, रट्टा मारो, अगर supplier और place of supply है, same state में है, और recipient other state में है, तो TGS कस नहीं होता है, यह proviso है, देखो, as per proviso, tax shall not be deducted, if location of supply and place of supply in a state or duty, which is different from the state or duty of registration of recipient, तो यह case में, इवन दो value, दो लाग पचास अजार के उपर है, यहाँ पे TGS deduct नहीं होगा, यह case learn करके जाना है, case learn करके जाना है, यह समझा क्या, okay, समझाओगा तो two type करो, चलो फटा पट, उसके बाद में three, a central government department located in UP is registered with the commercial tax department UP state for deducting GST, for deducting GST, it enter into a contract with PSU, PSU, registered under GST in the state of Delhi, for supplying the goods of rupees three lakh fifty thousand, okay, PSU argues that no tax is deductible on the supply by central government department, as is located outside the state of UP, and therefore not liable to tax under CGST or GST as it local levy, and IGST tax deduction is not applicable if it is located in another state, other than the state in which department is registered, अब दे को केरफली यह समझना, central government department located in UP, registered with the commercial tax department UP state for deducting GST, it enter into a contract with public sector undertaking PSU, registered under GST in the state of Delhi, for supplying goods valued rupees three lakh fifty thousand, PSU argues that, okay, PSU के साथ contract किया है, उसने, argues that no tax is deducted on this supply by government as located outside the state UP, इसमें tax deducted नहीं होगा, अब देखो, यहाँ पर third case समझना, यहाँ पर, कि अगर आपकी value, आप goods supply कर रहे हो, और value आपकी, 2,50,000, तर TDS deduct करना पड़ता है, but however, tax not be deducted at source when supply of goods or service has taken place between one specified person to another specified person, अब देखो, 6 specified person है, यह भी बहुत अच्छा case है, और कि यह भी exam में आ सकता है, और कि यहाँ पर specified person कोन है, government department, उसके बाद में local loyalty, government agency, authority of the government, society और PSU, अगर यह लोग एक में supply करते हो, तो exemption है, I repeat, यह लोग अगर एक में supply करते हैं, तो exemption है, इसलिए अगर एक department, एक notified person, दुसरे notified person को supply कर रहा है, याने यहाँ पर PSU अगर government department को supply कर रहा है, तो वो case में यहाँ पर tax deduct नहीं होता है, यह second एक case है, जो learn करके जाना है, तो वो case में यहाँ पर TDS deduct करने की कोई भी जरुआत नहीं है, ओके, यह समझा क्या, अगर 3 समझाओगा, तो take करो, सारे important aspects मैंने cover कर लिए, सच कहो ना, यह master questions कर लिए है, और आपको समझ गए ना, तो इसके beyond, मुझे लगता है, rarely ऐसी कोई adjustment होगी, जो आपको हैगी, ठीक है, done, एक notified person, अगर दुसरे notified person को supply करता है, तो वो exempt है, उसमें TDS नहीं करता है, चलो, fourth number पे आजाओ, Ramlal Enterprises, registered in Delhi, is engaged in the supply of interior decoration service to Andhra Pradesh located in Delhi, sorry, to Andhra Bhavan located in service, Ramlal Enterprises है, और वो interior decoration service दे रहा है, किसको interior decoration service दे रहा है, एक Andhra Bhavan है, located in Delhi, service contract is entered with the government of Andhra Pradesh, registered only in Andhra Pradesh, the total contract value is 50,50,000, and payment of SIM is due in October 20XX, now, अब थोड़ा ये carefully समझ लो, Ramlal Enterprises, Delhi का है, समझ लो ये Delhi है, Ramlal Enterprises, Delhi का है, और देली में एक आंद्रभवन है, आंद्रभवन है, देली में, देली में तो सब स्टेट के एक एक भवन है, जिसमें आंद्रभवन है, और ये Andhra Pradesh, ये Delhi है, और आंद्रपरदेश है, तो इसका interior decorator service लिया गया, किसका भवन का, जो देली में है, और ये service किस ने लिया, तो ये service आंद्रपरदेश government ने लिया, यानि इसका bill आंद्रपरदेश government पर है, तो अब सबसे पहले, यहाँ पर, location of, अब आप कहोगे कि भई, ये बंदे ने service government को दिया, तो TDS कटना चीए, बिल्कूल कटना चीए, और आप कहोगे, अब आप कहोगे, सर, IGST का 2% कटना चीए, बिल्कूल कटना चीए, पर एक प्रोवीजो है, और वो प्रोवीजो में बार बार पड़ा रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि उस प्रोवीजो पे question पुछा जा सकता है, क्या प्रोवीजो है, अगर location of supplier, who is the supplier, जो interior decorator service दे रहा है, location of supplier, और उसका place of supplier, same state में fix होता है, और recipient other state में होगा, तो वो case में TDS deduct नहीं होगा, जहां तक मैं अगर यहां देखूँ, तो यहां interior decorator service है, section 12-3 के इसाब से, अगर interior decorator immuable property से related दिया जा रहा है, of IGST Act, तो उसका place of supplier, जहां immuable property होगी, वो उसका place of supplier लिया जाएगा, तो immuable property देली में है, इसलिए place of supplier देली में होगा, तो अब यहां पे प्रोवीजो लग जाती है, और प्रोवीजो यह कहती है, of section 51, कि अगर location of supplier, और place of supplier, same state में, come on यार, जहां से सुनो, location of supplier, और place of supplier, same state में है, और recipient अकर other state में है, तो यह case में TDS deduct नहीं होगा, फिर वो goods हो यह service हो, तो भाई साब, पहले case में तो TDS deduct नहीं होगा, यह समझा क्या, समझा क्या, तो फटा-फट four type करो, okay, यह हमारा cover होगा, दूसरा, you are required to determine the amount of tax, if we need to be deducted in our, in case assuming rate of GST is 9%, TDS deduct ही नहीं होगा, तो composition scheme, और वो कोई भी scheme में registered हो, अगर वो composition scheme में भी होगा, तो भी LOS और POS same state में TDS deduct नहीं होगा, तो देखो, यहाँ पे fourth number, fourth number में आपका 2% TDS deduct होता है, अगर यहाँ पे 2,50,000 के उपर हो, उसके बाद में proviso कहती है, कि अगर location of supplier, और place of supplier, yes बेटा, जितने भी student connected है, type करो, location of supplier and place of supplier same state में होगा, और recipient ऐसे other state में होगा, तो TDS deduct नहीं होगा, section 12,3 के इसाप से, अगर आप interior decorator service, immobile property से related दे रहे हो, तो उसका place of supplier, location of immobile property माना जाता है, इसलिए हमारे case में place of supplier पहले फिक्स होगा, step number one, जो Delhi माना जाएगा, I repeat, जो Delhi माना जाएगा, उसके बाद में, location of supplier or place of supplier, same state में है, recipient अधर state में है, इसलिए no tax, और अगर वो composition dealer, scheme में भी होगा, तो भी unchanged रहेगा, उसमें कोई भी change नहीं होगा, चलिए भाई, एक बहुत अच्छा question, मैं सारी, जुरूरी कि इतना ही difficult आएगा, सारी adjustments मैं cover कर रहा हूँ, so that question कैसा भी है, you are ready, question कैसा भी है, you are ready, ठीक है, चलिए, next fit number लेते हैं, top fashions, a designer, dealer and registered in the state of West Bengal, effective supply through quick deal, a ECO, ECO के थ्रूँ supply हुआ, okay, quick deal, ECO के थ्रूँ supply हुआ, net value of taxable interest rate supply, effected for the month of October is 150,000, पहली बात तो मैं कह दूँ कि, जब बात TCS की आएगी, तो वहाँ कोई 2,50,000 वाली ऐसी कोई limit नहीं है, TCS के case में, 2,50,000 वाली कोई ऐसी limit नहीं है, I hope you understood, yes or no, तो ऐसे case में, अगर आप issue के थ्रूँ supply कर रहे हो, जिसका remittance issue के थ्रूँ होगा, तो issue आपका 1% का TCS कट करेगा, okay, मतलब 0.5% CGST, 0.5% SGST on the net value, तो ऐसे case में, अगर आप देखते हो, तो section 52 issue के थ्रूँ supply है, तो net value जो है, यहाँ 250 का criteria applicable नहीं होता है, तो net value का 0.5, 0.5% TCS deduct होगा, तो 1,50,000 का 750, 750, यह TCS deduct किया जाएगा, yes or no, बोलिए yes sir, उसके बाद में next, ABC limited, who is a dealer of royal brand sales, watches through a slip card, electronic commerce operator, what would be your answer if ABC limited sale watches own, own through own website, अगर ABC limited slip card के थ्रूँ बेच रहा है, तो उसका TCS cut होगा, slip card deduct करेगा, और अगर वो, उसका कोई issue नहीं है, उसकी खुद के website से बेच रहा है, तो फिर उसमें TCS cut नहीं होगा, वो तो direct sale है, हाँ, वो किसी और के थ्रूँ बेच रहा होगा, issue के थ्रूँ बेच रहा होगा, तो ही TCS deduct होगा, तो यहाँ पर six number पे देखो, okay, an electronic commerce operator not being an agent is required to collect TCS, that is 1% and net value made through it by other supplier, where consideration for the supplies to be collected by issue, तो यहाँ पे flip card, या slip card जो है, वो TCS cut करेगा, और अगर खुद के website से बेच रहा होगा, तो TCS collect नहीं होगा, very important, खुद के website से बेच रहा होगा, तो TCS collect नहीं होगा, उसके बाद में आजाओ 7th number, there is no onus of filing any monthly or annual statement by issue, examine the technical veracity of the statement by explaining the relevant provision, यह भी एक theoretical question है, देखो, the statement is invalid, electronic statement, monthly basis पे 40 years देना पड़ता है, और वो next month के 10 तरिक तक देना पड़ता है, okay, issue also required to file annual statement before 31st December, following the end of financial year, however, operator shall not allow to furnish statement after expiry of 3 years, मतलब annual statement भी उसको देना है, अगले साल के 31st December तक, लेकिन अगर वो नहीं दे पाया, तो उसको 3 साल तक देना पड़ेगा, उसके बाद वो देना ही पाएगा, जिसका extension कुछ cases में मिल सकता है, तो एक theory question है, वो भी मैंने cover कर लिया, तो in this way, यह हमने TDS और TCS की कुछ important aspects और points कवार कर लिया है, okay, इसका revision video भी मैंने डाला हुआ है, अगर आप से possible हो, तो यह revision video भी आपने देख लेना है, yes or no, done, चलो, now, next आजाओ question number 14 पे, question number 14 पे, यह question बेटा अच्छा है क्योंकि इसमें कुछ amendments, issue से related cover हुई है, और वो amendments के सारे aspects मेंने लिया है, तो यह question प्लीज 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 अच्छे से पढ़के जाना, even solve करके देखना, ठीक है, चलो, आजाओ यहाँ पे, यह क्या कहता है, देखो, bindusara commences the business of supplying taxable goods locally within the state of Rajasthan in April, bindusara है, business start क्या for supplying taxable goods locally within the state of Rajasthan in April, he is not yet registered under GST, अभी तक वो GST में registered नही है, as his aggregate turn or riches 8 lakhs by the end of the month of June Bindu Sara start exploring the option to sell the goods supplied by him within the Rajasthan on popular electronics platform he was to store by listing the goods on the shared platform he approaches you to advise on the following issue in this regard by पहले problem के समझलो Bindu Sara एक बंदा है जो goods का सप्लाय कर रहा है अभी तक उसने registration नहीं लिया है क्योंकि उसका 10 और 20 lakh cross नहीं हुआ है उसका 10 और अभी तक 8 lakh से cross हुआ है लेकिन अब वो अपना business issue के थू करना चाहता है तो उसने एक electronic commerce operator देखा वस्तू store जो issue platform है और वो अपना goods issue platform के थू बेशना चाहता है issue platform के थू बेशना चाहता है देखिए इससे related मैंने amendments पढ़ाई थी हो सकता है आप भूल गया होगे क्योंकि procedure से related है भूल भी गया होगे तो भी एक बार ये question अच्छे से पढ़ लो अभी वापस में आपको सब सब याद दिला देता हू आपको समझना थोड़ा आसान होगा are you ready yes or no बोलिए yes sir यह विना बात तो चलो आपको वो याद दिला दू जो भी amendments समने देखिती है चलो पहला बिन्दु सरा विचेस तो continue his business without registering under GST since it will enhance the compliance burden of GST law can he supply the goods through E. Vastu Store without obtaining GST registration you are required to advise him अभ देखो registration chapter है और registration chapter में दो section है section 22 or section 24 okay section 22 or section 24 यह registration chapter में दो sections है section 24 कहता है compulsory registration आपको याद होगा तो compulsory registration और कुछ लोगों को irrespective of threshold उनको compulsory registration लेना ही पड़ेगा उनके पास दूसरा कोई option नहीं होगा उनको compulsory registration लेना ही पड़ेगा then अब देखो इसमें compulsory registration में एक situation ऐसी है कि अगर कोई भी supplier whatever उसका turn-or कोई भी supplier अगर issue के थूँ supply कर रहा है अपने customer को तो इस supplier को compulsory registration है compulsory registration है उसका turn-or कुछ भी हो उसका turn-or कुछ भी हो इस supplier को compulsory registration है और registration लेना ही पड़ेगा ठीक है लेकिन लेकिन इसमें दो exceptions है इसके कुछ exceptions है अब exceptions हैने क्या अब जो exceptions में पड़ाने वाला हूँ अगर वो supplier issue के थूँ supply करते है जो यहाँ पे TCS collect करेंगे वो supplier अगर issue के थूँ supply करेंगे जो TCS collect करते है तो ऐसे situation में ध्याँ सुनना उनको compulsory registration लेने के जरुवत नहीं है ओके वो eligible for threshold है eligible for threshold है और आपका जो भी threshold होगा 10 लाग, 20 लाग या 40 लाग जो भी आपका threshold है उसके लिए वो eligible है तो दो exception है पहला supplier of service अगर आप service के supplier हो तो आप issue के थूँ जो आपका TCS कट करता है उसके तो उसके तो supply कर सकते हो supplier of service हो आपको compulsory registration करने की जरूरत नहीं है आपको basic threshold 20 लाग का मिल जाएगा supplier of service है और वो किसमें आपका TCS भी नहीं कटेगा क्यों कि आप unregistered हो और दुसरा अभी एक amended उने add किया और वो है supply of goods कोई goods का supplier है जैसे बिंदुसरा unregistered है 8 लाग का turn हो रहे है supplier of goods है पहले ये goods का exception नहीं था goods का exception अभी add किया गया और अगर आप goods के supplier हो तो आप भी SEO के थूँ supply कर रहे हो आपको compulsory registration लेने की जरूरत नहीं है लेकिन इसके ओपर उन्होंने बहुत सारे restriction डाले service वालों पे नहीं डाले goods वालों पे बहुत सारे restrictions डाले है और वो restrictions आपको रट्टा मार के जाना है उसके ओपर सवाल आ सकता है और वो restrictions आपको रट्टा मार के जाना है कौन से restrictions आपको रट्टा मार के जाना है यह अच्छे से पढ़के जारना है तो देखो आपका advice क्या रहे है yes, बिंदुसरा can supply the goods through EVASU store without obtaining GST registration section 24, sub clause याद रहे तो ठीक otherwise छोड़े न अगर कोई भी supplier है और goods का supply करता है through issue जो TCS काटता है, तो उसको mandated registration है लेकिन उसके exceptions है by notification उसके exception यह है, कि अगर कोई person goods का supply करता है service तो ही, पर कोई goods का supply करता है और वो issue के through supply करता है तो exempted from obtaining registration उसको compulsory registration नहीं है, basic threshold में लेगा subject to, उसको यह सारी conditions के पूरी करनी पड़ेगी और यह सारी conditions आपको रट्टा मारनी पड़ेगी, यह सारी conditions रट्टा मारनी पड़ेगी, कौन सी? search person shall not make a interstate supply of goods जो बिंदू सरा है वो ठीक है, registration नहीं लिया, तभी चलेगा उसका TCS भी नहीं कटेगा, issue के through दे रहा है, तभी चलेगा, लेकिन उसको यह अपना जो supply है, उसका खुद का जो supply है, वो interstate कही नहीं करना चाहिए, दूसरा search person shall not make a supply of goods through issue more than one state, मतलब क्या, issue के through भी जो supply कर रहा है, वो भी intra ही होना चाहिए, interstate नहीं होना चाहिए, मतलब उसका खुद का supply और issue के through किया हुआ supply भी intra ही होना चाहिए, तिसरा search person shall require to have a PAN, उसके पास PAN होना चाहिए search person shall before making supply of goods through issue on common portal, उसने अपना PAN, address of the business state देना चाहिए, और कि which shall be subject to validation of common portal यह सारी details common portal पे देनी चाहिए उसके बाद में search person have been granted enrollment number on common portal, common portal से उसको enrollment number लेना चाहिए, उसको ये क्योंकि उसका registration नहीं है registration नहीं है तो उसको enrollment number लेना पड़ेगा on common portal on successful validation of PAN उसके बाद में search person shall not be granted more than one enrollment number यह person को state का एक enrollment number मिलेगा no supply of goods shall be made by such person through issue unless such have been granted enrollment number, जब तक उसको enrollment number नहीं आता है, तब तक issue के तुर supply नहीं हो सकता, and where such person subsequently granted registration, जैसे उसका threshold cross हो जाएगा, 20 lakh खतम हो जाएगा, उसको registration मिल जाएगा, उसके बाद में enrollment number, उसके registration आजने के बाद enrollment number automatically ineffective हो जाएगा, अगर वो सारी conditions fulfill करता है तो वो यहाँ पे issue के थूरू supply कर सकता है यह समझा क्या बिटा, ए समझा क्या ए समझा होगा, तो फटाफट A type करो ए समझा होगा, तो फटाफट A type करो B, discuss the GST implication in case of bindusara supplies the goods through electronic commerce platform, जहां तक हम बात करेंगे evas to store ठीक है GST implication in case of bindusara supplies the goods through issue अब यह bindusara जो issue के थूरू बेचता है, तो issue evas to store की क्या जिम में दारी है bindusara is not required to obtain registration under GST, bindusara to GST में registration नहीं लेगा there shall be no GST implication on the supplies made by three through issue उसका कोई TCS cut नहीं होगा कोई भी GST implication उसके पर नहीं आएंगे, क्योंकि वो unregistered उसका TCS cut नहीं हो सकता, कोई भी GST implication उसके पर नहीं आएंगे, next however, issue evas to store is required to submit details of supplies made through it by unregistered person having enrollment number in GSTR 8, लेकिन ये issue की जिम्मेदारी होगी मतलब Amazon की जिम्मेदारी होगी अगर Amazon की तुर्षप्लाई कर रहे होगे evas to store की जिम्मेदारी होगी कि जो भी ऐसे unregistered person का supply है, उनके through और intra हुआ, इंटर नहीं intra हुआ, तो उसकी details उनको एक form में देनी पड़ेगी और वो form होगा GSTR 8, उसके बाद में further no tax at source shall be detected, TCS भी कट नहीं होगा next, evas to source shall allow the supply of goods through it by बिंदु सरा, only enrollment number has been allotted, ख्याल रहे है ये issue की भी जिम्मेदारी होगी जब तक, जब तक supplier उसको enrollment number नहीं देता है, unregistered supply तब तक वो अपने portal से उस बंदे को धंदा नहीं करने देगा, okay और not allow the interest rate supply okay, तो अगर issue की angle से देखा जाए, तो इतनी सारी conditions उसको यहाँ पे fulfill करने पड़ेगी, now see can बिंदु सरा offer composition scheme under section 10 in future if we become liable to register and crossing the threshold limit of registration under 22, if we are scanning make interest rate supply of goods and continue to be a composition scheme, अब देखो अब यहाँ पे समझ लेगा, कि composition अगर वो issue के थूँ थूँ supply कर रहा है, तो क्या composition scheme ले सकता है क्या, composition levy में भी एक amendment हुई है, अगर आपको 10-2 के restriction याद होगे, तो 10-2 के restriction में एक restriction यह है, कि composition scheme अगर आपको continue करनी होगी, तो आप issue के थूँ supply नहीं कर सकते, जो TCS कट करते है Now, next point, उसमें एक amendment होई है, कि supply of goods allow किया है, हमने देखा, supply of goods अब allow कर दिया है, अब यह restriction service के वे पर है, इसलिए यह question, वो aspect को भी cover कर लेता है, यह question यहाँ पर मैं बता दू, कि yes, bindu sara, even though composition scheme में जाता है, registered होके, तभी वो issue के through supply कर सकता है, और वो composition scheme ले सकता है, लेकिन अगर वो interest rate supply कर दे, तो उसको composition scheme नहीं मिलेगी यह C वाला point समझा कि आपको, C वाला point समझा होगा, तो फटा पर C type करो, उसके अब यह बात तो पक्की होगई, कि अगर bindu sara ने registration future में ले लिया, क्योंकि उसका turn or cross हो गया, और उसके बाद में वो composition scheme में आ गया, composition scheme में आने के बाद भी, उसको composition scheme off कर लिया, तो वो issue के through जो है, बे सकता है, अब restriction उसको लागू नहीं है, वो issue के through बे सकता है, हाँ लेकिन इस case में, issue उसका TCS कट करेगा, हाँ इस case में TCS कट करेगा, what is the difference between first example and this example, first example में वो unregistered है, और वो issue के through supply कर सकता है, वहाँ TCS जो है, वहाँ TCS नहीं कट हो सकता है, क्योंकि वो unregistered है, पर composition scheme में tax liability आती है, तो composition scheme में tax liability आती है, तो now Evasu store उसका TCS कट करेगी, और उसकी details GSTR 8 में देगी, उसकी details GSTR 8 में देगी, next, what is the maximum time limit to furnish the statement for an issue, okay, maximum time limit to furnish the statement for an issue, तो वो time limit जो उसको GSTR 8 में देना है, okay, वो GSTR 8 में, यहाँ पर monthly देना पड़ेगा, on the 10th of next month, और maximum 3 years, okay, तो यह point समझे क्या आपको बेटा, okay, यह question, जितने भी amendments होए है, जब supply app issue के थूँ करते हो, उस सारे मैंने कवर कर ली, अगर यह theoretical के base पर कोई amendment आती है, तो marks मत छोड़ना भाई साप, समझा क्या, तो in this way, we have completed discussion on TDS and TCS, okay, TDS and TCS का discussion, अबने हैं, complete किया, मज़ा होगा, तो फटा फट MZ MZ type करो, सारे aspects मैंने कवर कर ली, यह सच में करें, super 30 master questions, जो मैं आपको दे रहा हो, okay, तो यह इतना कर लो, अच्छे से, chart और यह, और question, फिर ओर time मिलता है, तो question रहके, RTP questions और examination questions, जिसमें आपका अच्छे स्री विजन भी हो रहा है, चलो, done, है energy आप में, yes or no, चलिए, next chapter लेते हैं, exemption, next chapter लेते हैं, exemptions, then, चलो, आजाओ बेटा, question number 10 पे, अब देखो, यह कैसा chapter है, कि, कुछ, मतला, मैक्रो लेवल पर याद रहता है, मैक्रो लेवल पर छोटे-चोटे points, कभी-कभी छूट जाता है, और, वो याद नहीं आपाते है, और, जहां तक बात करें तो, तो, मैं बस इतना ही कहोगा, दोस्तो, यहां पे, कि यह जो chapter है, आपको, एकादा कोई बूल गया, तो डरना मत, यह chapter में, बूलने के chances रहते हैं, कोई टाइम पे याद नहीं आया है, आपको, exemption, exemption था या नहीं था, नहीं याद आ रहा है, तो डर होगा, जहां तक देखा जाए, जितना याद आता यह chapter में, उतना आप याद करके जाओ, और मैं आपको कोगा, कि हो सके, तो questionnaires, यह chapter के अच्छे से बढ़के जाना, जैसे IITC chapter हुआ, यह chapter हुआ, questionnaires के question पर लेना, बाकि तो master questions मैंने cover कर लिये, तो अब थोड़ी proper planning कर लेना, कि कौन से chapter, फड़ा बन master question से कर लो, कौन से chapter questionnaire से कर लो, तो ऐसे अगर proper planning करोगे, तो 100% GST का आप syllabus करके जाओगे, चलिए, अब यहाँ पर, आजाओ, यह question पर, Mr. P, a register supplier of Rajasthan, has received following amount in respect of various activities, undertaken during the month of April, 20XX, अब जब भी ऐसा कुछ टेबल में दिया हो, तो table के उपर का content, और table के नीचे का content, पहले पढ़ लेना, क्या करना है, यह देख लेना, ठीक है, अब जखो, नीचे का content का है, all transactions, अब वो are intrastate transactions, all amount are exclusive of GST, you are required to compute gross value of taxable supply, on which GST is payable, by Mr. P, for the month of April, आपको gross value निकालना है, and give the necessary explanation, for the treatment of various items, अब ऐसे case में, आपको treatment बताना है, और taxable value निकालना है, तो particulars, amount and remark, अगर आप remark side में ले लो, तो वो भी आपका कौर हो जाएगा, पहला, commission received as a recovery agent, from the non-banking financial company, अब मैं आपको यह बता दू, हमें taxable value, और taxable value Mr. P की निकालना है, सबसे पहले तो, अगर recovery agent है, और recovery agent service NBFC को दिया, और reverse charge में, इसके वज़े से, यह taxable value निकालना है, अब यह click होना चाहिए, कि भई यह तो reverse charge में आता है, और recovery agent service provided to banks or NBFC, तो इसका tax Mr. P नहीं देगा, इसका tax reverse charge में कौन देगा, banking company देगा, अगर reverse charge में banking company देगा, इसका tax, तो दोस्तों, यह remark में आएगा, taxable by NBFC अंडर क्या reverse charge, second, actionable claim received from normal business data, अब actionable claim अगर आपको याद होगा, तो धान से सुनियेगा, यह भी बड़ा अच्छा adjustment है, actionable claim goods है, लेकिन schedule 3 कहता है, सारे actionable claim, supply नहीं बोले जाएगे, except specified actionable claim, अब specified actionable claim मतलब, lottery, betting, gambling, casino, horse racing, ठीक है, और online money gaming, यह actionable claim पे ही GST आएगा, इसके अलावा, बाकी कोई भी actionable claim होगा, तो वो supplier नहीं माना जाएगा, और उसके पर GST नहीं आएगा, अगर मैं यह statement read करू, तो यह मुझे यह बता रहा है, कि यह actionable claim जो है, यह specified actionable claim में covered नहीं होता है, अगर specified actionable claim में covered नहीं होता है, तो यह actionable claim पे GST नहीं आएगा, only specified actionable claim पे आएगा, तो यहाँ पे नहीं आएगा, no tax is payable, actionable claim other than specified actionable claim, are covered under schedule 3, and they are not treated as supply, very good, चलो भाई, इसके भी माक पक्योंगे, इसके माक पक्योंगे, next, amount restricted from ABC Limited, for performance of classical dance, in one program, okay, अब देखो, classical dance है, और ABC Limited को पैसा मिला, sorry, amount restricted from ABC, और वो Mr. P को मिला, registered supplier of Rajasthan है, और उसको पैसा मिला, और ABC से मिला, और classical dance के लिए मिला, तो एक exemption है, exemption यह है, कि अगर किसी artist को, यहाँ पे किसी से भी पैसा मिले, और folk या classical dance, music, performance होगा, और amount एक लाग पचास थाजार से, नीचे होगी, या dot 150,000 होगी, okay, तो वो case में, per performance, 150 तक उसको exemption मिलेगा, बट अगर amount 150 से ज्यादा होगी, तो total amount पे GST आएगा, याद आ रहा है आपको, तो ऐसे case में, यहाँ पे 150 से जादा है, इसलिए total आपकी taxable value, 174,500, मानी जाएगी, because it exceeds 1,50,000, very good, यह भी आमार होगया, चलो भाई साब, यह भी कातम होगया, उसके बाद में next, business asset, old computer, given to a friend, free of cost, the market value of all computer, was 51,000, no ITC had been availed, on such computer, when it is used for the business, अब देखिये, आपने अगर computer, business के, अपने friend को, free of cost दिये, मतलब supply of goods, without consideration, तो schedule 1 का, para 1 कहता है, permanent transfer of business asset, on which ITC is taken, तो supply बुला जाएगा, सबसे पहले तो free दिये, इसलिए 7-1-1 का supply नहीं है, उसके बाद में, second, यह जो है, free दिये, तो क्या, यह schedule 1 का supply रहेगा, क्या, तो schedule 1 में, अगर ITC लिया होगा, तो ही supply बुला जाएगा, उन्होंने clear का है, कि इसका कोई भी ITC नहीं लिया गया, अगर ITC नहीं लिया गया, तो यह supply नहीं माना जाएगा, तो fourth number अगर देखे, तो supply नहीं माना जाएगा, no supply क्योंकि, without consideration है, और ITC भी नहीं लिया गया, भाई साब, देखो, मैंने कैसा मास्टर कोईशन बनाया, कहीं एक्जम्शन, कहीं पर रिवर्स चार्ज, कहीं पर शेडूल 3, और यह ऐसा मास्टर कोईशन है, कि मजा आएगा आपको, तो यहन्य दिमाग इदर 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 दड़ाना पड़ेगा, इसके बाद में, कहीं पर शेड़ू, गऑगा एक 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 exemption है renting of residential dwelling to unregistered person to unregistered person to unregistered person तो वो case में exemption है पर अगर आपने registered person को rent पे दिया जैसे Mr.P ने यहाँ पे registered person को rent पे दिया तो उस पे tax आएगा पर इसका एक exception भी है अगर वो registered person business के लिए यूज नहीं करता है अपने personal capacity में use करता है तो वो case में exemption मिलेगा अब यहाँ पे जो rent पे दिया गया one month rent from a registered individual को दिया गया for renting residential dwelling for use of residence के लिए गया अब यह उसने business के लिए लिया या personal capacity में लिया as of okay other than proprietor capacity में लिया personal purpose के लिया पता नहीं तो इसके लिए आप remark में assumption के base पर ही solve कर पाऊगे तो आपने मैंने इसमें exemption लिया और exemption में लिया है कि tax payable by register individual person under हाँ sorry मैंने exemption नहीं दिया मैंने इसका किया कि इसको river charge लग जाएगा मतलब वो personal पहले तो आप ये भी note दे देना कि ये personal capacity में नहीं है इसलिए exemption नहीं मिलेगा और इसका tax river charge में आएगा अगर आपको RCM याद होगा तो ये case में RCM applicable होगा और tax river charge में आएगा now next amount received for warehousing of jaggery अब देखो warehousing of jaggery agriculture sector में jaggery का warehousing यहाँ पे exempt नहीं है sorry exempt नहीं है taxable है ये कहीं पे भी exemption में नहीं आता है fruits और vegetables serials और pulses होगे तो वो exemption है jaggery का warehousing taxable होगा उसके बाद में commission received as a business faciliter for service provided to the urban branch of national bank with respect to saving bank again यह river charge में आता है यह river charge में आता है तो इसका tax Mr. P. नहीं देगा और कि इसका tax जो है river charge में banking company देगी क्योंकि और as a business facilitator है तो 7th number में नहीं राएगा और कि यहाँ पे हाँ एक बात और बता दो अगर यह service रुरल अरिया में होती ही तो exempt है अर्बन एरिया में तो taxable है और यह case में river charge है और कि यह बात समझ लोगा हाँ अगर यह service रुरल अरिया में होती ही तो exempt अर्बन एरिया में होती है तो taxable और यह river charge में है ऐसला है यहाँ पे tax इसके इसमें नहीं आएगा उसके बाद में next amount received for service by way of labor contract for repairing single residential unit otherwise than as a part of residential complex अब देखो अगर pure labor service contract एक construction sector है जैसा यह मैंने आपका exemption लिया है जो other exemptions होते हैं जो आपको पढ़ना है उसमें मैंने लिया हुआ है अगर construction service single residential unit में original contract होगे original construction, addiction, installation contract होगे तो उसको exemption दिया गया है यह जो repairing contract है जो original में नहीं आता है जो original में नहीं आता है तो इसको exemption नहीं मिलेगा अब देखो यहाँ थोगा डर लग सकता है यहाँ यह नहीं यादा है exemption में सोच के चलो एक दो adjustment ऐसी आएगी कि time पे याद नहीं आएगा तुक्का मारना पड़ेगा time पे याद नहीं आएगा सोच के चलो exemption में तो ठीक है न भाई 50 में से अगर एकादी मार्ग का ऐसा आगया दो मार्ग का ऐसा आगया तो ठीक है 48 में से 40 क्यों नहीं ऐसा प्लान करके चलो तो यह case में यह 10,000 जो है यह taxable होगा और 10,000 पे GST आएगा क्योंकि original work जो construction का उसको एक्जम्शन है repairing work को एक्जम्शन नहीं है उसके बाद में amount received for acting as a brand ambassador for corporate client तो इसमें क्या इसमें सिदा सिदा taxable है उसको यहाँ कोई ऐसा exemption नहीं है तो यह भी taxable रहेगा 75,000 ऑके brand ambassador service कोई एक्जम्शन नहीं है amount received for service provided to Indian Olympic Association as a team manager of national team अब देखो अगर आप ने यहाँ पे recognized sport body को service देया as a team player umpire यादा रहे आपको as a team player umpire या team manager तो वो case में team manager होगा तो भी उसको exemption दिया गया है ओके नौ next interest income on credit card वैसे तो interest on loan advances or deposit exempt है अब देखो यह ऐसा आगया तो मास आपकी थोड़ी जाएगी यह तो आपको पता है यह तो हमने बहुत अच्छे से किया है तो credit card का interest का है बेटा taxable है तो यह credit card का interest taxable होगा service to foreign diplomatic mission देखो service provided by foreign diplomatic mission exempt है service provided to foreign diplomatic mission taxable है तो यह 28,000 पे tax आएगा यह 28,000 पे tax आएगा interest पे भी आएगा उसके बाद में next funeral service funeral service तो supply ही funeral services यह गलती होगी पेटा यहापे यह mistake होगी यह काट दे ना यह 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 नेल कर दे ना funeral service यह नेल कर दे ना ठीक है तो funeral service supply शायद total एक बार चीक कर लो वो supply ही नहीं है funeral service पे goods आता ही नहीं है sorry funeral service पे GST आता ही नहीं है उसके बाद में amount charge for service provided to recognize sport body as a selector of national team selector को exemption नहीं है player को है, empire को है, team manager को है पर selector को यहाँ पे कोई exemption नहीं वो taxable होगा चलो यह तो service दिया कुछ service लिया paid to an unregistered GTA for various consignment of transportation of goods by road each individual consignment in a single carriage was less than 1450 what you read में भी अगर हमने unregistered GTA से service लिए तो और हम registered है तो river charge में हम पे tax आएगा इसको river charge में हम पे tax आएगा क्योंकि supplier unregister है और GTA service अगर register person लेता है तो river charge में उसके उपर tax आएगा तो यह 1500 पर भी river RCM में tax आएगा तो एक बाद total देखलो पेटा क्या आती है आपकी total देख़ए एक बाद क्या आती है यह nil करके total सही आती है की नहीं आती है बताओ मेरेको नील करके total सही आती है की नहीं आती है बताओ taxable value की 1,074,500 प्लस 50,000 प्लस 10,000 प्लस 75,000 प्लस 40,000 प्लस 28,000 प्लस 50,000 400,000 प्लस 15,100 442 यह total correction कर ले ना 442,600 आये आपका यह total correction कर ले ना दन चलिए यस दन बेटा चलो एक और question मैंने यहाँ पे cover किया है और यह question जो है बेटा यहाँ पे यह आपके लिए homework है exemption का यह भी यह दो question करके जो most of the exemption आपके cover हो जाएगे तो यह question जो रहेगा यहाँ पे आपके लिए यह question homework रहेगा आप यह question खुड try करो यह दो question जो है आप अच्छे से करके जो और मैं कहता हूँ कि most of the exemption इसमें cover हो जाएगे ठीक है चलिए तो इस तरह से हमने यहाँ पे यह chapter exemption complete किया चलिए बेटा तो next यहाँ पे जो है चप्टर स्टार्ट करते है ईवे बल question number 25 चलिए यहाँ पे इवे बिल से related क्या important aspects है वो यहाँ cover कर लेते हैं अगर आपका इवे बिल questionnaire से नहीं हो पा रहा है आपने स्विभ यहाँ पे regular chart देखा है तो chart और इतना at least इतना तो भी करके चले जाना तो chart देख लेना जो मैंने chart book में दिया और इतना करके चलना चले जाना that's enough देखो यहाँ पे Mr. Yes a manufacturer and supplier of plastic goods is registered under GST in the state of Maharashtra. Yes जो है okay plastic goods का manufacturer registered है Maharashtra Mr. Yes sold plastic goods to retail seller in Punjab Punjab में sale किया value 43,000 excluding GST levyable 18% now it want to send a consignment of such plastic goods in a retail seller in Punjab. पहला question you are required to examine and advise Mr. Yes whether evable is mandatory required to be generated in respect of such movement of goods under GST law. अब मैं आपको बता दू अगर आपकी consignment value goods की 50,000 से जादा होगी including GST and evable का जब calculation कर रहे हो तो आपको GST भी add करना पड़ेगा. तो including GST अगर आपकी consignment value 50,000 से जादा होगी तो evable आपको बनाना पड़ेगा. अधर्वाइस evable optional है. तो समझे लो 43,000 आपका जो value है अगर प्लस उसमें हम 18% अगर GST आड़ कर दे तो 50,000 से जादा है तो 50,000 से जादा है अगर 50,000 से जादा है तो आपको evable बनाना पड़ेगा. अगर तो देखो अगर आप answer देखते हो तो consignment value carefully देखना और हो सके तो इसके wordings लिखके भी देखना अगर time मिलता है तो mandratally required to generate evable if he causes the movement of goods and consignment value exceeding क्या 50,000 in relation to supply जिसमें आपको as per section 15 value लेनी पड़ेगी उसमें GST भी आड़ करना पड़ेगा पर exempt value exclude होगा तो consignment value 50,000 740 है तो आपको evable mandratally required to generated आपको generate करना पड़ेगा second now what would be your answer if Mr. Yes made an interstate supply of taxable goods valued 47,500 and exam goods 2000 rate of GST for taxable supply 6% rate of IGST जो दिया गया और वो 6% दिया गया अब 6% ऐसा rate नहीं है पर problem में दिया है तो ले ले रहा okay IGST का rate 6% दिया हुआ है तो law यह कहता है कि जब आप evable के लिए consignment value निकालोगे तो आप exam supply को consider नहीं करोगे okay मतलब okay आपकी value 47,500 okay तो 47,500 okay 2000 एड नहीं होगा okay तो plus into 6% plus equals to तो यह 50,000 okay 350 आती है excluding exempt value तो आपको क्या evable बनाना पड़ेगा yes evable बनाना पड़ेगा क्योंकि 50,000 से जादा है चलो यह हमारा first हो गया now easy था इतना तो भी at least पढ़के चले जाना now second mister yes sold goods GST applicable 18% to retailer in Maharashtra of value 40,000 excluding GST as per the agreement of sale goods are to be delivered at the premises of kya retailer now see yes sold the goods to retail in Maharashtra value 40,000 excluding GST agreement of sale के साफ से delivery जो है retailer तो गया पड़ेगा transportation cost 7,000 has been charged separately to deliver the same to the supplier in the Maharashtra in the above scenario determine the value determine whether evable is required to be issued आपको valuation जो करना है वो section 15 के हिसाब से करना है और section 15 अगर याद होगा तो 15-1, 15-2 and 15-3 15-1 आपकी transaction value मतलब 40,000 आपकी transaction value यहाँ पे दी गई है लेकिन 15-2 में कोई भी incidental expenses and 15-2 A अगर याद होगा 15-2 B और 15-2 C, D and E 15-2 C में कहा गया है कि कोई भी incidental charges होगे तो वो value में add होगे तो यह जो transportation cost 7,000 है यह 7,000 आपके incidental charges है और यह अगर incidental charges है तो यह value में add होगे plus GST भी add होगा मतलब अगर हम यह आपे ले तो 47,000 okay into 18% plus equals to 55,000 आपकी value 55,000 460 आती है और आपकी value अगर 55,000 460 आ ले आती है 50,000 से ज़्यादा है आपको evable बनना पड़ेगा तो value आपकी जो आ रही है 55,000 460 है mandatory आपको evable बनना पड़ेगा चलो यह भी हमारा complete होगया और कि यहाँ पे now third देखो Mr. Yes has caused moment of goods of consignment valuing exceeding 50,000 in relation to supply and the generated evable however after generation of evable he found a mistake in evable and want to edit it you are required to advise evable edit नहीं होता है cancel होता है और आपको अगर cancel करना है तो वो 24 hours after generation within 24 hours आपको cancel करना पड़ता है तब तक आपका कोई inspection नहीं हुआ हो तो ऐसे case में 24 hours में आपका evable cancel कर सकते हो edit नहीं होता है तो answer देखोगे तो यह दिया है कि 24 hours में आप cancel कर सकते हो edit नहीं होगा हां तब तक आपका कोई इंस्पेक्शन वगरे नहीं हुआ हो उसके बाद में next चली हमने third देख लिया उसके बाद में fourth assume that the sales order is given case is 1,20,000 inclusive of GST inclusive of GST while checking the stock it is found that order worth Rs. 55,000 can be fulfilled from company's Pune store and remaining goods 65,000 can be sent from its Nashik store एक हमे customer से order रही 1,20,000 की हमारे stock की situation देखके हमारे Pune store में जो stock ता वहां से हम 55,000 की order complete कर सकते हैं और अमारे नाशिक store में ता तो 65,000 का order complete कर सकते हैं both the stores are instructed to issue separate invoices दोनों stores separate invoices issue कर रहे हैं okay for goods sent to retail seller in Gujarat okay goods are transported in a single convince goods एक ही convince में जा रहा है पर दो अलग-अलग जगा से माल उटा रहा है दो अलग-अलग invoice बन रहे हैं okay दो अलग-अलग invoice तो सवाल यह है कि यहां पर जो है आपका एक ही convince में जाने के वज़े से single evoices बनेगा या evoices wise होता है तो भाई साब यहां पर अगर आप देखोगे तो evoices जो बनता है अगर value exists 50,000 होगी जिसमें GST add कर के होगा तो evoices बनाना पड़ेगा और evoices बनाना पड़ेगा और evoices multiple invoices cannot be club to generate one evoable however after generating evoable a consolidated evoable can be preferred for transportation welfare पहले तो आपको 2 separate evoable बनाने पड़ेगे और convince में आप consolidate बना सकते हो लेकिन आपको 2 invoice के 2 separate evoable बनाने पड़ेगे यह last वाली line नहीं भी समझी तो छोड़ देना बस आप इतना समझना कि आपको 2 separate evoable बनाने पड़ेगे चलो भाई what is the time limit to accept reject the evoable for the supplier or recipient as the case may be okay time limit आपकी 72 hours है 72 hours में आप accept या reject कर सकते हो evoable को अगर आपको लगता है कि आपके नाम का proper evoable नहीं है तो आप 72 hours में reject कर सकते हो यह बलको लेकिन धान रहा है okay अगर तब तक delivery नहीं गई होगी अगर तो 72 hours या delivery of the goods whichever is earlier आप उसको यहाप accept or reject कर सक चलो 5th number भी हो गया अगर आप 6th number पे आते हो Mr. Yes wishes to transport the goods by road between two cities situated in distance of 368 km, calculate validity period of evoable under section rule 138 10 of CGST rule for transport of said cargo if it is over dimensional cargo या otherwise अब दिको over dimensional cargo होगा तो 20 km का पर आपको एक दिन मिलता है okay एक दिन मिलता है या part there off होगा तो एक दिन मिलता है और other than over dimensional cargo होगा तो 200 km के लिए एक दिन मिलता है तो ऐसे case में आपका 368 km है 368 km मतलब अगर मैं 360 divided by 20 कर दू तो आपको 18 और 8 days का आपको एक extra बेलेगा part का भी extra मिलेगा मतलब over dimensional cargo होगा तो 90 days आपको मिल जाएगा और otherwise otherwise का मतलब अगर non over dimensional cargo होगे तो 200 पर एक दिन मिलता है तो 368 okay पार्ड भी होगा तो आपको एक दिन मिल जाएगा यानि आपको 2 days ही मिलेगे okay for evable की validity के लिए I hope आपको समझ में आया होगा चलो यह 6th number हुआ उसके बाद में 7th number Mr. Yesh has also transported alcoholic liquor for human consumption consignment value is 1,50,000 from Maharashtra to Punjab it has not generated evable for the same you are required to examine the correctness of action कुछ ऐसी consignment है जहाँ evable से exemption मिलता है जैसे okay non taxable supply हुए currency हुआ yes okay ऐसे कुछ supply है जहाँ evable बनाने की जरुवत नहीं है जिसमें exam supply भी है non taxable supply भी है schedule 3 के supply भी है तो यह non taxable supply है तो यह evable बनाने की जरुवत नहीं है उसके बाद में if goods are transferred by principle to job work there is no need to issue evable comment on the validity of above statement with reference to GST law अगर आपने evable की provision पड़ी होगी तो आप अगर job worker को भेशते हो और job worker को intra भेशते हो job worker को अगर intra जा रहा है तो value 50,000 से ज़्यादा होगी तो evable बनाना पड़ेगा लेकिन दो ऐसी cases है जहाँ evable mandatory है irrespective of value interest rate supply to job worker I repeat क्या खाविन है interest rate supply to job worker अगर job worker को interest rate जा रहा होगा तो mandatory evable है और एक handicap goods जिसमें आप registered नहीं हो तो वह mandatory evable है तो job worker की case में आपका answer है से आएगा कि interest rate होगा तो value 50,000 के उपर होगी तो evable बनाना पड़ेगा और अगर interest rate होगा तो mandatory evable बनाना पड़ेगा चलो यह 8th number भी हो गया 9th number Mr. Nandakishor registered under GST in Patiyala Regular return file supplies goods in bulk to Mr. Yesh for selling in consumer Mr. Yesh paying tax in regular scheme in Maharashtra and has not filed GSTR 3B for last 2 months Mr. Nandakishor want to generate evable for the goods amounting to 5 lakhs to be supplied to Mr. Yesh also Mr. Narayan from Jammu approach Mr. Yesh for purchase of goods amounting to 75,000 Mr. Yesh want to generate evable in respect of outward supply of goods to Mr. Narayan examine with reference to provision of GST law whether Nandakishor and Mr. Yesh can generate the evable अब दिखो यहां पे क्या है Nandakishor Yesh को भेजना चाहता है और Yesh Narayan को भेजना चाहता है अब दिखो कुछ cases में आपका evable block किया जाता है I repeat अगर आप return नहीं file कर रहे हो और return आपने file नहीं किया continuous for a period of 2 months आपने return नहीं file किया GSTR 1 नहीं file किया तो आपका evable block कर दिया जाता है पर evable यहां पर stop किया जाएगा लेकिन यह evable किसका stop होगा उसके outward supply का stop होगा अगर Nandakishor इसके नाम का evable बनाना चाहता है अगर inward का बन सकता है जो evable block किया गया है वो outward का block किया है तो ऐसे case वे यह जो sale कर रहा है किसको sale कर रहा है आपके नारायन को उसका वो evable नहीं मना सकता है क्योंकि वो return नहीं दे रहा है लेकिन उसके नाम का अगर कोई supplier evable बनाता है तो वो allowed है तो आप अगर यह पढ़ते हो तो अगर आप यहां पर यह जाटाप्सपे. च्रूपस्पेश नापिस वोच्पर यह जो जाबा नहीं होच्प्ता यह जोच्पिजन उसकी बाम का झाटवब लिपाट नहीं मना बनाताप्सप्ता अगर इकर संप्ता हीं मना ट्रूच्प्ता और ट्रांस्पोर्टर, इन अदर वर्स एवेबिल जनरेशन फैसिलिटी इस ब्लाक अनली फोर आउट्वर्ट सप्लाइब गोड्स और रजिस्ट्राइब नॉट्वर्ट सप्लाइब इन शॉर्ट यह जो पहले चार पॉइंट है वह नहीं भी लिके तो भी चलता है यह वाल के नाम का हाँ इवेबिल यश नहीं जनरेट कर पाएगा फार नारायन के लिए ओके तो यह इवेबिल के important questions हमने यहाँ पे देखे ओके तो इतना तो भी at least आपने इवेबिल पढ़के जाना है डन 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 चलो चलो नेक्ट चाप्टर लेते हैं accounts and records question number 24 चल यह दोस्तों accounts and records में again I repeat where a chart और यह question देख लेना most of the important points आपके cover हो जाएगे यह chapter पर exam question आ सकता है क्योंकि newly inserted chapter है तो यहाँ पे चलो mix and match is a chain of stores dealing in readyment governments through five showrooms in Pune it has single GST in for all its showroom in Pune and principal place of business at camp Pune ठीके सारे जितने भी showroom है Pune के अंदर एक ही GST ने उसका ही it has approach you regarding the following पहला advice mix and match about accounts and other records to be maintained under section 35 1 section 35 1 के साब से आपको true and correct accounts maintain करना पड़ता है at principal place of business जो आपने mention किया production and manufacture of goods के records inward outward supply के records stock of the goods ITC available output tax payable and paid and other prescribed particulars ये आपको learn करके जाना है ठीक है true and correct ये records maintain करने पड़ेंगा at principal place of business ये electronic form में maintain करने पड़ेंगा with digital signature और more than one place of business होगा तो additional place of business पर भी उनको records maintain करने पड़ेंगा ये एकदम theoretical chapter पर आगिया तो लिखके छाप देना भाई साब और ये master question मैं आपको देना हो इतना अच्छे से पड़के चला जाना तो ऐसे कि इतने records उसको maintain करने पड़ेंगा second he opted for composition if it opted for compositions की mean current financial illness discuss the record which are not to be maintained by supplier opting for composition levy enumerated under 56 important आ सकता है अगर वो composition levy के लिए opt कर रहा है तो कौन से ऐसे records है जो उसको maintain करने की जरुवत नहीं होगी तो दो record उसको maintain करने की जरुवत नहीं होगी not required to maintain अगर वो composition scheme के लिए opt कर रहा है stock of the goods account of stock in respect of goods received and supplied and such account shall contain of particulars of opening balance received supply of goods lost to learn destroyed return of dispose of by gift free sample etc कोई भी stock record उसको maintain करने करना परते है क्योंकि normally आपको stock record maintain करने परते है लेकिन अगर आप composition scheme में हो तो आपको stock record maintain करने की जरुवत नहीं है और दूसरा details of tax क्योंकि ना आप ITC लेते हो ना आप burden pass on करते हो इसले जहां तक है tax की details का आपको records maintain करने की कोई भी जरुवत नहीं ह नहीं है तो यह दो records आपको maintain करने की जरुवत नहीं है important day exam में आ सकता है now next mix and match want to know whether entries can be erase in register what shall be the treatment of SIM अगर आप record register बना रहे तो आप erase नहीं कर सकते हो score out कर सकते हो erase मतलब ऐसा हो गया समझ लो आपने 31,250 लिखा है तो ऐसा नहीं कर सकते है आप यहां पर erase नहीं इसको alright मतलब यहां पर इसको normally ऐसा cross करो 31,250 score करो और जो नया amount है वो लिखो तो आपके books of account में आप erase नहीं कर सकते हो लेकिन incorrect entry होगी तो shall be scored out under attention attestation and then correct entry shall be recorded attestation मतलब जहां आपने mistake की वहां sign करो और के वहां sign करो और फिर नया जो भी amount लिखना है वो आप लिख सकते हो चलो यह भी हमारा हो गया 1,2,3 next mix and match is planning to start manufacturing unit to manufacture garments on its own in the next financial year consequent is there any specific set of record to be maintained by it yes manufacturer को जो normal record से यह तो maintain करने पड़ेंगे in addition to that उसको special instruction है अगर आप manufacturer हो तो उसको manufacture goods के monthly production accounts maintain करने पड़ेंगे जिसमें raw material और services used in the manufacturer और waste और buy product होगा तो उसके monthly basis पे account उसको maintain करने पड़ेंगे तो यह special requirement है manufacturer के case में चलो fourth हो गया उसके बाद में next pip mix and match is also providing customer support service to address their customer grievances is there any specific set of details to be maintained by supplier of service yes supplier of service होगा तो यह तो normal records है in addition to that normal records अगर आप chart आपके सामने होगा तो in addition to normal records supplier of service होगा तो goods used in the provision of service input services utilized और service supplied इसके भी records उसको separately mention करने पड़ेंगे और maintain करने पड़ेंगे चलिए fifth हो गया six number देख लेते for the construction of one of its showroom mix and match avail a service of works contractor ABC limited is there any specific records to be maintained by works contractor service if yes chart में देखा हो तो आपको देखेगा works contract के लिए भी okay each works contract wise उसका name and address of the person who is on the behalf of works contract is executed description value and quantity of goods and services received by execution of works contract description and value of quantity of goods or service utilized in the execution of works contract details of payment received for each works contract and name and address of the supplier for the works contract इसका each works contract wise उसको separate record maintain करना पड़ेगा कि कितना input used किया कितना supply कितना input services उसका इसका इसको maintain करना पड़ेगा next the transporter of mix match is not registered under GST whether such registered transporter is required to maintain any records under GST act 2017 also explained if any other unregistered person are required to maintain records under GST देखो transporter अब chart देख रहे होगे तो second part देखो transporter और warehouse keeper होगा तो उनको इवंदो registered नहीं है पर records maintain करने पड़ेगे और unregistered transporter होगा तो उसको unique enrollment number लेना पड़ेगा I repeat the word क्या unique enrollment number लेना पड़ेगा on common portal and maintain the records of transported, delivered, goods stored in transit each consigner and consigner wise और warehouse keeper होगा तो उसको भी record maintain करना पड़ेगा चलिए यह last वाला question यह exam में आ सकता है ascertain the period for which books of account और other records need to be maintained आपको GST में आपके records समाल के रखने पड़ेगे 72 months तक from the due date of furnishing annual return for the year pertaining to such accounts and records मतलब क्या एक साल हो गया records फाड़ के फिक दिया ऐसा नहीं आपको जो annual return की due date थी भाई साब annual return की due date क्या थी 31st December तो 31st December जो annual return की due date थी वहाँ से 72 months तक आपको record समाल के रखने पड़ेगे 31st December से 72 months अगर इव रजिस्टर परसन पाटली इन appeal और revision अगर उसकी case appeal और revision में होगी before appellate authority, revizional authority, tribunal or court or whatever it may be in simple word simple word में अगर उसकी case appeal और revision में होगी तो उसको accounts and records जो maintain करने पड़ेंगे 1 year after disposal of appeal और period of above 72 months whichever is later मतलब क्या कि हो सकते appeal में हो गया 72 months हो गया तो उसके बाद में भी जब तक appeal का decision नहीं आता है वहाँ से 1 year तक जिस दिन decision आएगा वहाँ से 1 year तक records maintain करने पड़ेंगे या appeal का decision पहले आगया तो 72 months तक आपको record maintain करने पड़ेंगे whichever is later तो यह जो है इतना तो भी आपने करके जाना in the chapter accounts and records done इतना कर लिया that's enough इतना ही कर लो very good चलो बेटा तो यह था regarding to जाद अगम देखते है के accounts and records चलियो दूस्तो तो इस तरह से हमने यहाँ पे complete किया हमारा GSD के सारे chapters के super 30 questions अगर कोई रह गया आपने कर ले ना कोई रहा नहीं मेरी साब से okay lecture 1 और lecture 02 मिलाके हमने सारे chapters का super 30 complete कर दिया है अरे yes sir no bhai साब बोलो yes sir okay यह ओई ना बाग चलो अब okay chapter है आपका computation of GSD okay जो मैंने questionnaire में भी आखरी में लिया और उसके तीन questions मैंने यहाँ पे भी लिया यह तीनो questions जो competition of GSD आप देखो मैंने इतने सारे chapters आपके करवा है यह questions जो है read करना carefully अब यह आपके लिए homework यह questions आपने carefully read करना है read करके solve करके देखना है और इसको आदी घंटे time देना है यह writing practice में वो तीनो questions step by step solve करके देखो क्योंकि यह question आपको पहला compulsory question इस type के आएगे जो 10 marks सक्के आ सकते है उसको read करो समझो और वो तीनो questions आपको solve करके देखना है मैं वो revise नहीं कर रहोगा वो आप करोगे इतना तो आप मैं साले chapter करवा दी है अब वो जो है आपको करना है competition of GST भाई साब इतना कर लो और इस बार 40 पार और tax में 80 पार उसके नीचे आपको सोचना भी नहीं है दोस्तो तो चलिए दोस्तो वैसे आपने पढ़ाई कैसे करना चाहिए priority आपके कैसे होगी यह तो मैंने lecture 1 में आपको बता दिया आपको तो मोटिवेट भी कर दिया लेकिन मैं इतना ही कहोगा कि अब आपको डरना नहीं है अब आपको लड़ना है और इस बार 40 पार उसके नीचे आपको सोचना जी नहीं है प्रामिस करो कि आप जो है GST का पेपर पूरे confidence के साथ अच्छे से लिखोगे करो प्रामिस मुझे और comment में लिखना promise और इस बार 40 पार हम लेके जाएंगे आपकी comment जरूर देना ओके बाई साब comment जरूर दो मुझे समझ में आएगा मेरी best wishes आपको जरूर मिलेगी और पसंद आया होगा आपको super 30 part 1 और part 2 तो like जरूर कीजिएगा और दोस्तों मैं exam तक आपकी साथ हू डरो मत okay तो और मेरे stay tuned with my youtube channel अब social media पे ज्यादा connection मतले है न पर कभी कभी देख लेना कोई important video आया तो मेरे okay वी smart academic की youtube channel पे आ सकता है okay दूसरा जोइटा अभी इस video के description में मैंने all in one link दी हुई है all in one link दी हुई का मतलब ये है कि वो link में आपको जो है सब कुछ सारा सारा मैंने RTP RR revision उसके बाद में okay yes RR revision मगर ये lecture 1 super 30 का lecture 1 amendment सारा discuss किया हुआ है तो वो link भी आपने access कर लेना है okay उसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो all the best ये exam आपकी होगी पुरे manifestation के साथ 40 का thank you so much to all of you भ dall हुआ है 30 का झाल झाल